प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार तो देखो हजारों साल बाद हुआ, उससे पहले गुप्ता साम्राज्य में ना लोग ताड़ के पत्तों पर लिखा करते थे और इस प्रकार से लिखा करते थे कि पूरे की पूरी जो रामायण है ना आप जेब में रख के घूम सकते हो। राजा हर्षवर्धन के बारे में एक बात प्रचलित थी कि दिन में वो कविताएं सुनते हैं और रात को काम पे फोकस करते हैं, राज्य का विस्तार करते हैं, ठीक यूपीएससी एस्पायरेंट्स की तरह। जानते हो एक चीज, 9000 साल पहले भी हमारे पूर्वज दांतों में जब दर्द होता था ना तो ड्रिलिंग टेक्निक का इस्तेमाल किया करते थे दांतों के दर्द को ठीक करने के लिए। बुद्धिज्म में ना एक बहुत सीक्रेट वेपन था, लाफ्टर थेरेपी, जो आज के समय में हम हंसते हैं ना हा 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 हा, उस समय देखो जो बौद्ध भिक्षु थे ना वो इंसान के अहंकार को तोड़ने के लिए, यानी मानवीय अहंकार को तोड़ने के लिए और आत्मज्ञान के लिए दो चीजों का इस्तेमाल करते थे, एक पहेलियां और दूसरा लाफ्टर थेरेपी। ये बहुत ज्यादा उपयोगी टूल्स थे उनके लिए। Jainism में देखो नॉन वायलेंस के कंसेप्ट को ना इतना ज्यादा एक्सट्रीम पे ले जाया गया, इवन सांस लेने पर भी क्वेश्चंस खड़े किए गए कि इससे भी कुछ जीवों को नुकसान हो सकता है। सम्राट अशोक ने देखो बहुत सारे इंस्क्रिप्शन तो इस्टेब्लिश करवाए ही, जिस पर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है, लेकिन उन्होंने देखो इवन पेड़ों की खालों पर भी बुद्धिज्म के मैसेज लिखवाए। दोस्तों स्वागत है आपका इस कंप्लीट और कॉम्प्रिहेंसिव कहानी में। ये जो वीडियो है आपके लिए देखो Ancient History को बहुत ज्यादा आसान बना देगा। भारत वर्ल्ड के ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन में से एक है। इनफैक्ट हमारा भारत हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, Jainism जैसे महान रिलीजन्स का बर्थ प्लेस है। और सिर्फ यही नहीं, भारत में देखो जो भी आया भारत ने सबको अपना लिया। और इसके रीजंस भी कई थे, जिसमें सबसे प्रमुख है कल्चरल मिक्सअप, जैसे कि बुद्धिस्ट आर्ट का ग्रीक कल्चर से इन्फ्लुएंस्ड होना, जिसे आज हम गंधारा स्टाइल बुलाते हैं, या फिर मौर्यन आर्ट का पर्शियन कल्चर से इन्फ्लुएंस होना, जो कि हेलेनिस्टिक फॉर्म से इन्फ्लुएंस था। देखो ये सारे जो लगातार मिक्सअप होते गए ना, इससे भारत वर्ल्ड का मोस्ट डाइवर्स कंट्री बन गया। चलिए अब हम देखते हैं कि इस महान सिविलाइजेशन की शुरुआत आखिरकार कहां से होती है। इंडियन हिस्ट्री को हम सामान्यतः तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले Ancient History, दूसरे नंबर पे मेडिवल हिस्ट्री और तीसरे नंबर पे मॉडर्न हिस्ट्री। और आज हम Ancient History को आपके सामने रखेंगे। Ancient History की शुरुआत होती है प्री हिस्टोरिक टाइम से।
जिसे देखो ब्रॉडली तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सबसे पहले स्टोन एज, दूसरे नंबर पे ब्रॉन्ज एज और तीसरे नंबर पे आयरन एज। सबसे पहला जो स्टोन एज है वो भी फर्दर देखो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले पेलियोलिथिक एज, दूसरे नंबर पे मिजोलिथिक एज और तीसरे नंबर पे नियोलिथिक एज। इन तीनों स्टेजेस पे हमने स्टोन टूल्स को अलग-अलग शेप्स और साइजेस में यूज किया है। और देखो टूल्स का शेप, साइज और यूजेस में डिफरेंस ने ही एक मेजर डिफरेंशिएशन क्रिएट किया है इन तीनों एजेस में। जैसे कि देखो अगर सबसे पहले हम Palaeolithic Period की बात करें तो ये डेवलप हुआ आइस एज के प्लीस्टोसीन पीरियड में, जो कि 5 लाख बीसी से लेके 10,000 बीसी तक था। Palaeolithic Period को भी डिवाइड किया गया है, सबसे पहले अपर पेलियोलिथिक, दूसरे नंबर पे मिडिल पेलियोलिथिक और तीसरे नंबर पे लोअर Palaeolithic Period में। और ये जो डिफरेंशिएशन है ना, दो चीजों पर बेस्ड है, स्टोन टूल्स का इस्तेमाल और इसके बाद क्लाइमेट में बदलाव, जैसे धीरे-धीरे गर्मी बढ़ती गई। जैसे कि देखो अगर हम लोअर Palaeolithic Period की बात करें ना, तो आइस एज का मैक्सिमम पार्ट इसी पीरियड से कोइंसाइड करता है। इस एज की स्टोन टूल की बात करें तो पेलियोलिथिक पीपल को अभी देखो स्टोन का इस्तेमाल करना आया ही था, मतलब उसे बेसिक्स पता लगे थे कि किस प्रकार से स्टोन यानी पत्थर का इस्तेमाल किया जा सकता है। ये एक स्टोन से दूसरे स्टोन को तोड़ते और जैसे तैसे करके स्टोन को ना थोड़ा सा शार्प बनाते घिस के, जिसे हम बोलते हैं चॉपर या क्लेवर। जैसे जैसे टाइम बीता ये स्टोन टूल्स को लकड़ी या स्टोन हैमर की मदद से अपने हथेली के बराबर शेप करने लगे, जिसे बोला गया हैंड एक्स। लोअर पेलियोलिथिक के प्रोमिनेंट एविडेंस हमें मिलते हैं कई सारे लोकेशंस पे, जैसे देखो सोन वैली जो आज के समय पाकिस्तान में है, बेलन वैली जो कि आज के समय उत्तर प्रदेश में है, डिडवाना फेमस जगह है जो आज के समय राजस्थान में है, भीमबेटका काफी फेमस केव साइट है जो कि आज के समय मध्य प्रदेश में है। तो इन सभी साइट्स पर हमें लोअर पेलियोलिथिक एज के एविडेंस मिले हैं। बोरी साइट को देखो अर्लीस्ट लोअर पेलियोलिथिक साइट भी माना गया है, यानी इंसानों ने यहीं पर सबसे पहले स्टोन टूल्स यूज करना सीखा और धीरे-धीरे स्टोन टूल्स एडवांस होते गए। इसके बाद देखो लोअर पेलियोलिथिक डिस्कस करने के बाद अब बारी आती है मिडिल पेलियोलिथिक एज की। यहां मेनली फ्लेक्स, ब्लेड्स या स्क्रैपर्स का यूज किया जाता था। फ्लेक टूल्स इस टाइम पीरियड का एक इंपॉर्टेंट फीचर था। इनको या तो मेटामॉर्फिक रॉक्स या फिर इग्नियस रॉक्स की मदद से बनाया जाता था। इन टूल्स को बनाने के लिए एक यूनिक टेक्निक का यूज होता था जिसे बोलते हैं लेवलोइस। इस टेक्निक में एक बड़े से पत्थर को छोटे से पत्थर से पिन पॉइंटेड मारा जाता था, जिसकी वजह से एक बहुत ही तीखा यानी शार्पेंड पार्ट टूट कर निकल जाता था और इस टूटे हुए पार्ट को शार्प बना दिया जाता था जैसे कि देखो ब्लेड्स या स्क्रैपर्स। मिडिल पेलियोलिथिक साइट्स की बात करें तो ये मेनली नर्मदा और तुंगभद्रा रिवर वैलीज के आसपास डेवलप हुआ। Famous Indian archaeologist H D Sankalia ने नेवासा साइट जो कि महाराष्ट्र में है, मिडिल पेलियोलिथिक का पहला आर्टिफैक्ट यानी कलाकृति खोज निकाली यहीं से। इसके बाद आसपास के एरियाज में और भी साइट्स डिस्कवर हुए, जैसे कि कर्नाटक और महाराष्ट्र की मालाप्रभा और घटप्रभा रिवर बेसिन और लूनी रिवर बेसिन में स्थित बुद्धा पुष्कर लेक। आइस एज के खत्म होते होते ना अपर Palaeolithic Period की शुरुआत हुई। जैसे ही क्लाइमेट कंडीशंस थोड़ी सी गर्म हुई, सिविलाइजेशन देखो धीरे धीरे एक्सपेंड करने लगी। अपर पेलियोलिथिक साइट के स्टोन टूल्स साइज में ना थोड़े बड़े हो गए, इंसान थोड़ा और एडवांस हो चुका था। अब इंसान स्टोन्स को थोड़ा और क्रिएटिव बनाने लगा। जैसे देखो स्टोन्स को नीडल शेप में लाया गया, फिर थोड़े टेढ़े मेढ़े स्टोन्स को फिशिंग गियर की तरह यूज किया। सिर्फ इतना ही नहीं, मध्य प्रदेश के भोपाल और महाराष्ट्र के जलगांव डिस्ट्रिक्ट से आर्कियोलॉजिस्ट को मिले ऑस्ट्रिच के अंडे से बना मोती, यानी पेलियोलिथिक पीपल अब थोड़े फैशनेबल भी हो रहे थे। इनफैक्ट देखो इसी टाइम फायर की भी डिस्कवरी हो गई और ये हमें पता चलता है आंध्र प्रदेश के कुरनूल डिस्ट्रिक्ट से, क्योंकि वहां पे एस पार्टिकल्स मिले हैं। चलिए अब अपर पेलियोलिथिक एज की कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स को भी हम देख लेते हैं। नागार्जुन कोंडा जो कि आंध्र प्रदेश में है, नेवासा और धवलपुरी जो कि देखो महाराष्ट्र में है, बेलन वैली जो कि उत्तर प्रदेश में है और नर्मदा वैली में स्थित मेहता खेड़ी साइट। इनफैक्ट इन साइट्स की डिस्कवरी आज भी देखो चल रही है, रुकी नहीं है। जैसे कि 2021 में हरियाणा में आर्कियोलॉजिस्ट द्वारा इस पेंटिंग को डिस्कवर किया गया। नेक्स्ट आता है देखो मीजोलिथिक या मिडिल स्टोन एज, जिसमें 9000 से लेके 4000 बीसी तक का पीरियड कवर होता है। जो मीजोलिथिक पीरियड है ना, इसको हम एक तरफ पेलियोलिथिक और दूसरी तरफ नियोलिथिक पीरियड, दोनों के बीच का ना इसको हम लिंकिंग पिन बोलते हैं। भारत में अगर बात करें तो मीजोलिथिक आर्कियोलॉजिकल मटेरियल की खोज सबसे पहले जॉन इवांस ने की थी। देखो Mesolithic Period के जो स्टोन टूल्स थे ना, वो साइज में थोड़े छोटे हो गए थे, इसलिए उन्हें बोला गया माइक्रोलिथ्स। माइक्रोलिथ का मतलब होता है छोटे पत्थरों से बने औजार। Mesolithic Period में ना टूल्स के इनोवेशन में बो एंड एरो का भी एडिशन हुआ, और जब देखो बो एंड एरो का एडिशन हो गया ना, तो ना जानवरों का शिकार करना आसान हो गया। अब इंसान बड़े बड़े एनिमल्स को भी इजिली मार सकता था, और ये हमें देखने को मिला यहाँ पे मिली पेंटिंग्स में भी। जो Mesolithic Period था ना, उस टाइम की पेंटिंग का मुख्य विषय हुआ करता था ग्रुप हंटिंग, मतलब ग्रुप में शिकार किया जाता था। 2023 में आंध्र प्रदेश के गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में मिली इस पेंटिंग से पता चला है कि Mesolithic Period के लोगों को ना टीलिंग यानी हल चलाने का भी ज्ञान था। इस पीरियड के ज्यादातर सेटलमेंट हमें गंगा रिवर बेसिन में मिलते हैं, और इसका मेन रीजन बताया गया इंक्रीज्ड रेनफॉल, क्योंकि देखो बारिश इंक्रीज हुई ना तो प्लांट्स और एनिमल्स दोनों की जनसंख्या काफी बढ़ गई और हंटिंग के पर्पज से रिवर बेसिन हमेशा से जबरदस्त साइट होती है, क्योंकि नदी के किनारे एनिमल्स पानी पीने आते हैं और शिकारियों का शिकार बन जाते हैं। इसी वजह से जो मीजोलिथिक साइट्स है ना, वो रिवर बेसिन में काफी मिली हैं। देखो आज की तरह किसी भी और टाइम पीरियड में ना स्थायी भोजन एक बहुत बड़ा रीजन होता है कि लोग सेटल्ड लाइफ जीने लगते हैं। स्थायी भोजन का मतलब है कि एक ही जगह आपको लगातार खाना मिल रहा है, खाने की अवेलेबिलिटी है। तो देखो एक ही जगह पे आपको लगातार खाना मिलेगा तो जाहिर तौर पे आप वहां रुककर फिर अपना जीवन व्यतीत करने लगोगे और यही हुआ Mesolithic Period में। एडवांस स्टोन टूल्स जैसे धनुष और तीर आ गए तो इससे पॉसिबल हुआ कि किसी भी छोटे या बड़े जानवर को मारना और इसके साथ थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर से भी जो प्रोडक्शन होता उसके सहारे इंसान एक ही जगह पे रहकर अपना काम चला सकता था और इसीलिए Mesolithic Period में अब सेटल्ड लाइफ इंसान जीने लगा। अब देखो इसके बाद हम देख लेते हैं Mesolithic Period की कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स को। नॉर्थ ईस्ट में इंडिया को अगर हम छोड़ दें तो मीजोलिथिक साइट्स हमें पूरे भारत में देखने को मिलती हैं। जैसे कि देखो सराय नाहर राय से जो कि गोमती नगर के किनारे उत्तर प्रदेश में है, लंगनाज जो कि गुजरात में है, आदमगढ़ और भीमबेटका जो कि मध्य प्रदेश में है और Mesolithic Period की सबसे इंपॉर्टेंट साइट बागोर जो कि कोठारी नदी के किनारे राजस्थान में है। बागोर देखो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां हमें पूरी की पूरी माइक्रोलिथ इंडस्ट्री मिली है, यानी छोटे छोटे पत्थरों से बने औजार, इनकी इंडस्ट्री हमें यहां पर मिली। और एनिमल डोमेस्टिकेशन के पहले एविडेंस भी हमें बागोर राजस्थान और आदमगढ़ एमपी से मिले हैं। एनिमल डोमेस्टिकेशन मतलब पशुओं को पालतू बनाना। इसके बाद आया नियोलिथिक या फिर New Stone Age जो चला 7000 से लेके 1000 बीसी तक। भारत में नियोलिथिक आर्कियोलॉजिकल मटेरियल को पहली बार 1842 में रीडिस्कवर किया गया डॉक्टर प्रिमरोज ने। यहां पे पाए गए स्टोन टूल्स की बात अगर करें, वो देखो ज्यादा पॉलिश्ड मतलब ज्यादा चिकने थे, कंपैरेटिवली शार्प और खतरनाक भी थे। Indian archaeologist H D Sankalia का यह कहना है कि ये पॉलिश्ड शार्पनेस पत्थर को किसी ऑयली सरफेस से रगड़ने से आती थी। और सिर्फ यही नहीं, नियोलिथिक पीपल को ना यह भी पता था कि किसी भी शार्प ऑब्जेक्ट को हथियार की तरह कैसे इस्तेमाल करना है। और इस बात का एविडेंस हमें मिलता है बिहार के चिरांद गांव से। यहां से हमें मिले नियोलिथिक पीरियड के पहले बोन टूल्स जो कि एंटलर शेप के थे। नियोलिथिक लोगों को ना एंशिएंट टाइम की पहली फार्मिंग कम्युनिटी भी कंसीडर किया जाता है और इसका रीजन है यहां पर मिलने वाली ढेरों तरह के फूड क्रॉप्स, जैसे कि देखो रागी, राइस, बार्ले यानी कि जो, वीट, ये सारे फूड क्रॉप्स के जो एविडेंस है ना इस पीरियड से मिलते हैं। इनफैक्ट ना क्रॉप्स की तादाद इतनी बढ़ गई थी कि दिक्कत आ गई स्टोर कहां पे किया जाए उनको। इसके लिए देखो उनको स्टोर करने के लिए ना मिट्टी के बर्तन यानी पोटरी की डिस्कवरी भी हो गई। इस पीरियड में पोटरी को यानी मिट्टी के बर्तनों को ना तीन तरह से क्लासिफाई किया गया। सबसे पहले ग्रे वेयर, दूसरे नंबर पे ब्लैक बर्निश्ड वेयर और तीसरे नंबर पे matte impressed ware. Neolithic time तक हम फूड गैदरर से फूड प्रोड्यूसिंग इकोनॉमी बन चुके थे।
मतलब पहले शिकार करते थे, अब हमारा ज्यादा फोकस हो गया एग्रीकल्चर पर। और इंसान ना इस पीरियड में केव से बाहर निकलकर मिट्टी के घरों में रहने लगा। इसके बाद अब हम बात करेंगे चालकोलिथिक या मेटल एज की, जिसका टाइम पीरियड 3500 बीसी से लेके 1000 बीसी तक माना गया है। चालकोलिथिक या स्टोन कॉपर एज को भारत का पहला मेटल एज कंसीडर किया जाता है। इनफैक्ट देखो, हड़प्पा कल्चर को चालकोलिथिक कल्चर का ही पार्ट माना जाता है। वैसे देखो, इस पीरियड में स्टोन और कॉपर का यूजेस तो दिखता ही है, लेकिन कुछ साइट्स जैसे पयमपल्ली पे ब्रोंज का यूजेस भी देखा जा सकता है। इतिहासकारों ने ना चालकोलिथिक कल्चर को ज्योग्राफिकल लोकेशन के हिसाब से डिवाइड किया है। जैसे कि सबसे पहले आता है आहाड़ कल्चर, जिसको हम बानस कल्चर भी बोलते हैं। ये बानस कल्चर नाम आता है राजस्थान में बहने वाली बानस नदी से। आहड़ कल्चर की कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स इस प्रकार से हैं, बालाथल, गिलुंड, ओजियाना। ये देखो आज के समय में राजस्थान के मेवाड़ रीजन में मिलती हैं। इसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट कल्चर Chalcolithic Period का कायथा कल्चर। ये देखो मध्य प्रदेश में डेवलप हुआ कायथा कल्चर, जिसका नाम पड़ा उज्जैन में मिले कायथा साइट के आधार पर। हर कल्चर की तरह यहाँ पर भी हमें खेती और पशुपालन के अवशेष मिले, पर यहाँ की इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ हमें मिलता है हॉर्स रिमेन्स, यानी घोड़े के अवशेष। देखो अभी ये बताना मुश्किल है कि ये हॉर्स यानी घोड़ा आया कहाँ से था, बट इस डिस्कवरी ने ना रिसर्च के लिए बहुत सारे दरवाजे खोल दिए। ऐसा माना जाता है कि इस कल्चर का अंत हुआ अर्थक्वेक यानी भूकंप से। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तीसरे इंपॉर्टेंट कल्चर की तरफ, जो कि है मालवा कल्चर। ये डेवलप हुआ मालवा रीजन में, जो कवर करता है सेंट्रल इंडिया को। यहाँ के साइट्स का एक इंपॉर्टेंट फीचर ये था कि ये नदी किनारे ही डेवलप हुई, जैसे कि यहाँ की पहली आइडेंटिफाइड साइट महेश्वर या लार्जेस्ट साइट नवदाटोली, दोनों देखो नर्मदा के किनारे ही पाए जाते हैं। इसके अलावा नगदा जो मिलता है चंबल नदी के किनारे और ईरान जो बीना नदी के किनारे स्थित है। और आखिर में अब हम बात करेंगे फोर्थ इंपॉर्टेंट कल्चर की, जो है जोरवे कल्चर। ये कल्चर डेवलप हुआ महाराष्ट्र रीजन में। इसकी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं दैमाबाद, जो हमें गोदावरी वैली में मिलता है, नवदाटोली जो है नर्मदा वैली के पास, भीमा वैली में मिला इनामगांव, और इसके बाद प्रकाश जो हमें मिला है तापी वैली में। जोरवे कल्चर का इंपॉर्टेंट फीचर था कि यहाँ घर अलग-अलग साइज के थे, जिससे पता चलता है कि असमानता यानी इनइक्वालिटी की एंट्री हो चुकी थी इस कल्चर में। जैसे कि दैमाबाद में मिले कुछ घर काफी बड़े-बड़े थे और उसमें उनका अपना बनाया हुआ अलग से देवस्थल यानी टेम्पल भी था। लेकिन देखो यहाँ ज्यादातर घर छोटे और अनऑर्गेनाइज्ड ढंग से बनाए गए थे। इनफैक्ट यहाँ के ग्रेव यानी कब्र का साइज का डिफरेंस से ये अंदाजा लगाया गया था कि यहाँ क्लास डिफरेंस भी थे। दैमाबाद में पाए गए ब्रोंज गुड्स बहुत हद तक हड़प्पन कल्चर से ही प्रभावित थे। इसके बाद जोरवे कल्चर के नॉर्थ में डेवलप हुआ ओकर कलर्ड पोट्री कल्चर। इस कल्चर का नाम पड़ा यहाँ पर मिलने वाली ओकर यानी गेरुआ कलर की पोट्री से। यहाँ पे मिले आर्टिफैक्ट यानी कलाकृति हड़प्पन सिविलाइजेशन से मिलने वाली कलाकृतियों से बहुत सिमिलर थी। अगर हम ओकर कलर्ड पोट्री कल्चर की बात करें तो ये हमें मिलती हैं उत्तर प्रदेश के बिसोली और राजपुर परसू एरियाज में।
Chalcolithic Period के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स को देखें तो यहाँ के ज्यादातर घर मड यानी मिट्टी के बने हुए थे, पर कुछ साइट्स जैसे गिलूंड में पकी हुई ईंटों का इस्तेमाल भी देखा गया। यहाँ का रहन सहन रूरल ही था और मोस्टली लोग खेती या पशुपालन पे ही डिपेंडेंट थे। वैसे देखा जाए तो कॉपर की डिस्कवरी हो गई थी, पर चालकोलिथिक लोगों को मेटल प्लो बनाना अभी भी सीखना बाकी था। मेटल प्लो मतलब मेटल से बना हल जो काम आता खेत जोतने के। वो खेती के लिए अभी भी लकड़ी से बना हुआ हल यानी प्लो इस्तेमाल करते थे। शायद इसलिए एग्रीकल्चर प्रोडक्शन अभी भी कम ही था। असमानता यानी इनइक्वालिटी का कीड़ा चालकोलिथिक लोगों में आ चुका था। जैसे यहाँ पर मिले कुछ ग्रेव्स यानी कब्र में कॉपर के आर्टिफैक्ट्स यानी कलाकृतियां ज्यादा थे, उनका साइज भी बड़ा था। ऐसे ही कुछ घर 20 हेक्टेयर में फैले हुए थे, वहीं कुछ का एरिया सिर्फ 5 हेक्टेयर का था। यानी इनइक्वालिटीज आ चुकी थी कब्र के मामले में भी, घर के साइज के मामले में भी। चालकोलिथिक को ऑलमोस्ट साइमल्टेनियसली रिप्लेस किया ब्रोंज एज यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन ने। अब हम बात करेंगे Harappan Civilization की, यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की, जिसका टाइम पीरियड देखो 3300 बीसी से लेके 1300 बीसी तक माना गया है। इंडस वैली सिविलाइजेशन को साउथ एशिया का पहला अर्बन सिविलाइजेशन माना जाता है। इंडस वैली सिविलाइजेशन के साथ शुरू हुए मेसोपोटामियन, इजिप्शियन और चाइनीज सिविलाइजेशन को क्रेडल्स ऑफ सिविलाइजेशन भी बोला गया है। 1921 में फर्स्ट टाइम दयाराम साहनी ने इसकी खोज की और इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन नाम दिया जॉन मार्शल ने। वैसे देखो ये सिविलाइजेशन शुरू कहां से हुई ये बता पाना आज भी मुश्किल है। और 2022 में हरियाणा की राखीगढ़ी साइट में एक स्टडी के बाद ये निष्कर्ष निकाला गया कि Harappan Civilization इंडिपेंडेंट थी, मतलब यहाँ के जो लोग थे वो देसी थे, ऐसा नहीं कि बाहर से आए लोगों ने ये सिविलाइजेशन बसाई थी। चलिए अब हम देखते हैं भारत के पहले अर्बन सिविलाइजेशन के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स। इस सिविलाइजेशन की सबसे अच्छी बात यह थी कि लोग बहुत ही ज्यादा संगठित तरह से यहां रहते थे। जैसे यहां की टाउन प्लानिंग, जैसे देखो आप इस इमेज को देखो, आपको एक प्रॉपर स्ट्रीट पैटर्न देखने को मिलेगा। जैसे कि देखो दो सड़कें जो है ना आपस में 90 डिग्री एंगल पे काटती हैं। देखो आज आप इंडिया की बड़ी बड़ी सिटीज देखोगे ना, दिल्ली, मुंबई, वहां पे भी कई कई जगह पे ना इतना अच्छा सीवरेज सिस्टम, ड्रेनेज सिस्टम आपको नहीं मिलेगा जितना अच्छा ड्रेनेज सिस्टम Harappan Civilization में था। वहां हर घर से गंदा पानी निकलता, एक बड़े नाले में वो गंदा पानी जाता और उस गंदे नाले की साफ सफाई का भी पूरा ध्यान रखा जाता था। उस नाले को ढका गया था बड़ी बड़ी सिलियों से जो पत्थर की होती थी, और समय समय पर वो पत्थर की सिलियां हटा के नाले की सफाई भी होती थी। Harappan Civilization की सिटीज की बात करें ना, दो पार्ट्स में बटी हुई थी। एक तो देखो अपर पार्ट, दूसरा लोअर पार्ट। अपर पार्ट था वो थोड़ी ऊंची उठी हुई जगह पे होता था और लोअर पार्ट में आम लोगों के घर होते थे। सुरक्षा के लिए शहर के चारों तरफ एक मजबूत दीवार हुआ करती थी। अगर देखो यहाँ के आर्किटेक्चर को देखें ना, तो ये सिविलाइजेशन दुनिया की बाकी सिविलाइजेशन से काफी अलग थी। जैसे कि Harappan Civilization में बने हुए घर पकी हुई ईंटों से बने थे, और देखो समकक्ष जो दूसरी सिविलाइजेशन थी ना, जैसे मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, अभी भी वहां पे घर बनाने के लिए ना कच्ची ईंटों का इस्तेमाल होता था। और बात सिर्फ वास्तुकला की नहीं है, Harappan Civilization ज्यादा एडवांस थी इवन सोसाइटी के मामले में भी, जहां मेसोपोटामियन या फिर इजिप्ट में राजा और रानी अपने बड़े बड़े महल बनाया करते थे, लेकिन Harappan Civilization में या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन में लोकतंत्र का बोलबाला था। और यह साबित होता है कि यहाँ पे ना आपको बड़े बड़े आर्किटेक्चर नहीं देखने को मिलेंगे, बहुत बड़े बड़े महल आपको नहीं देखने को मिलेंगे। तो ये एक एविडेंस है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन रिलेटिवली ज्यादा डेमोक्रेटिक थी। और दूसरी तरफ देखो इजिप्ट में आप पिरामिड का एग्जांपल लीजिए, वहां पे ऐसे आरोप लगते हैं कि उन पिरामिड्स को बनवाया गया था स्लेव्स का यूज करके, मतलब बंधुआ मजदूरी करवा के वो बड़े बड़े पिरामिड्स बनवाए गए थे। इसके अलावा देखो इंडस सिविलाइजेशन के लोग ना फैशन भी भरपूर करते थे। यहाँ पे आपको चूड़ियों के एविडेंस मिले हैं, इयररिंग्स, लिपस्टिक, ये सारी चीजें मिली हैं। बहुत फैशनेबल थे इंडस सिविलाइजेशन के लोग। इसके बाद अगर यहाँ के लोगों की हम धार्मिक सोच की बात करें तो वो देखो प्राकृतिक सुंदरता से ज्यादा प्रेरित थे, मतलब नेचर वर्शिप में वो विश्वास करते थे। जैसे कि देखो मोहनजोदाड़ो में पीपल ट्री की मोहर यानी सील मिली है, ये प्रूव करती है कि पेड़ की पूजा की जाती थी। इंडस सिविलाइजेशन में हमें मंदिर का कोई एविडेंस नहीं मिला है, पर हाँ मोहनजोदाड़ो में मिली पशुपति सील या मिट्टी की मदर गोडेस की जो मूर्त है, इससे यह पता लग गया कि यहाँ पे मेल गॉड या फीमेल गोडेस दोनों की ही पूजा की जाती थी। इंडस सिविलाइजेशन में हमें बहुत सारे जानवर के होने के एविडेंस मिले हैं, जैसे देखो डॉग, गोट, कैमल और भी बहुत सारे जानवर। लेकिन देखो एक हैरानी की बात, यहाँ पर ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एनिमल काउ का कोई भी एविडेंस हमें नहीं मिला है। और इसके बाद इकोनॉमिकली भी इंडस सिविलाइजेशन काफी मजबूत थी और इवन सेंट्रल एशिया तक फैला हुआ था। हड़प्पन सील्स हमें मिलती हैं मेसोपोटामिया और इजिप्ट से। इसके बाद देखो इंडस सिविलाइजेशन के इंपॉर्टेंट पोर्ट साइट्स की हम बात करें तो सबसे पहले आता है लोथल। भोगवा रिवर पे स्थित ये पोर्ट इस तरह डिजाइन किया गया था कि फ्लड आने पर भी इस पोर्ट साइट पर कोई खास असर होता नहीं था। इसकी बाउंड्री वाल्स 21 मीटर तक चौड़ी बनाई गई थी और शिप्स को खड़ा करने के लिए यहाँ पे डॉकयार्ड्स भी थे। लोथल में मिले मिट्टी की बोट्स और आइवरी स्केल। आइवरी स्केल मतलब हाथी के दांत का इस्तेमाल किया जाता था स्केलिंग पर्पजेज के लिए। तो ये जो चीजें यहाँ पर मिली है ना, इससे इस साइट की जो इंपॉर्टेंस है वो और भी ज्यादा बढ़ जाती है। लोथल पोर्ट से कॉटन ट्रेड इतना ज्यादा था कि आज हम इसे मैनचेस्टर ऑफ इंडस सिविलाइजेशन भी कहते हैं। मैनचेस्टर यूनाइटेड किंगडम में स्थित एक बहुत बड़ी पोर्ट सिटी है और यहां से बहुत ट्रेड होता है, इसीलिए कंपैरिजन किया जाता है मैनचेस्टर और लोथल के बीच में। लोथल के बाद इंडस सिविलाइजेशन की नेक्स्ट इंपॉर्टेंट साइट है धोलावीरा। कादिर बेट द्वीप पर मिले इस साइट को 2021 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया गया था। यह वर्ल्ड की दूसरी और भारत की पहली इंडस साइट है जिसे यूनेस्को साइट का दर्जा मिला। पहली यूनेस्को साइट पाकिस्तान में स्थित मोहनजोदाड़ो थी। यहाँ पर मिले वाटर हार्वेस्टिंग की साइट्स और डैम रिजर्वर की साइट्स। और देखो ये जो साइट्स थी ना, डैम रिजर्वर या फिर वाटर हार्वेस्टिंग की साइट्स, इनको बहुत ही ज्यादा स्ट्रक्चरल वे में और बहुत ही मजबूती के साथ इन्हें बनाया गया था। कुछ कुछ स्ट्रक्चर जो है ना आज भी ज्यों के त्यों वहां पे वैसे ही बने हुए हैं। धोलावीरा की टाउन प्लानिंग बहुत जबरदस्त थी। तीन पार्ट्स में टाउन को डिवाइड किया जाता, अपर पार्ट, मिडिल पार्ट और लोअर पार्ट। और टाउन के चारों ओर एक बहुत ही मजबूत और दृढ़ दीवार हुआ करती थी टाउन को सुरक्षित रखने के लिए। और देखो यहाँ पर ज्यादातर साइट्स पे मिट्टी के ब्रिक्स का इस्तेमाल होता था। धोलावीरा में हमें सैंडस्टोन के भी सबूत मिले हैं, यानी यहाँ पे सैंडस्टोन का इस्तेमाल होता था। इस साइट की इंपॉर्टेंस को देखते हुए भारत सरकार ने इसे आइकॉनिक टूरिस्ट साइट का दर्जा दिया। अब हम डिस्कस करते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन की कुछ और इंपॉर्टेंट साइट्स या फिर डिस्कवरीज। अगर देखो आप ये सोच रहे हो ना कि इंडस वैली सिविलाइजेशन को हड़प्पन सिविलाइजेशन क्यों बोला गया, दरअसल देखो बात यह है 1921 में पाकिस्तान में रावी नदी के किनारे मिली हड़प्पन साइट ही पहली डिस्कवर्ड साइट थी इंडस वैली सिविलाइजेशन की, इसलिए कई बार नाम जो है वो इंटरचेंज करके इस्तेमाल कर लिया जाता है। अगर देखो हम स्पेसिफिकली हड़प्पा साइट की बात करें, यहाँ पे हमें क्या क्या मिलता है। लाल पत्थर से बना हुआ आदमी का धड़ यानी रेड स्टोन टोर्सो है, अनाज के भंडार, बहुत बड़े बड़े भंडार, पत्थर से बने हुए लिंगम या योनि। देखो लिंगम और योनि का यहाँ पर मिलना यह दर्शाता है कि हड़प्पन फालिक वर्शिप में भी विश्वास रखते थे। हड़प्पा साइट के बाद अब हम बात करेंगे इंडस नदी के किनारे मिली एक और इंपॉर्टेंट साइट मोहनजोदाड़ो। इस पे तो मूवी भी बनी है ऋतिक रोशन की, आपने देखी ही होगी। 1922 में मोहनजोदाड़ो की खोज की आर डी बनर्जी ने। आर्कियोलॉजी के पॉइंट से मोहनजोदाड़ो का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है क्योंकि यहाँ पर हमें मिलती हैं ढेरों डिस्कवरीज, जैसे कि देखो ग्रेट बाथ, नहाने के लिए एक बहुत बड़ी जगह है, ग्रेट ग्रैनरी, तांबा यानी ब्रोंज से बनी हुई डांसिंग गर्ल, ब्रोंज से बना हुआ बुल, पशुपति सील और एक दाढ़ी वाले प्रीस्ट स्टैच्यू। मोहनजोदाड़ो को 1980 में इंडस सिविलाइजेशन की पहली यूनेस्को साइट का दर्जा मिला। मोहनजोदाड़ो के साउथ में हमें मिलती है गनेरी वाला साइट। चोलिस्तान डेजर्ट में मिली इस साइट को अभी ज्यादा तराशा नहीं गया है, पर राखीगढ़ी, मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा के बाद गनेरी वाला देखो चौथी बड़ी साइट है। इस साइट पे खोज के बाद हमें बहुत कुछ मिलने वाला है। इंडस सिविलाइजेशन की सबसे बड़ी जो साइट है ना वो है हकरा नदी के किनारे मिली राखीगढ़ी साइट, जो देखो आज के समय में हरियाणा में स्थित है। यहाँ से हमें पता चलता है हड़प्पन सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो देखो डॉग पालते थे। यहाँ हमें मिले कॉपर और गोल्ड की ज्वेलरी और इसके साथ साथ मिट्टी में दफन इंसान के कुछ डीएनए पार्टिकल्स भी यहाँ से मिलते हैं। इन डीएनए पार्टिकल्स की स्टडी के बाद ही ये अंदाजा लगाया गया कि इंडस सिविलाइजेशन के लोग थे वो यहीं के मूल निवासी थे, यानी ये सिविलाइजेशन पूरी तरह से इंडिपेंडेंट थी। इस साइट की इंपॉर्टेंस को देखते हुए भारत सरकार ने इसे भी आइकॉनिक साइट का दर्जा दिया है। 2015 में हरियाणा से हमने खोज निकाला इंडस सिविलाइजेशन की ओल्डेस्ट साइट भिराना। इससे पहले देखो मोहनजोदाड़ो को ओल्डेस्ट साइट का दर्जा मिला हुआ था। हरियाणा के देखो एक और इंपॉर्टेंट साइट की बात करें ना, सरस्वती नदी के किनारे डेवलप हुई बनवाली साइट या फिर बालू, जहां पहली बार गार्लिक यानी लहसुन के अवशेष भी पाए गए हैं। नेक्स्ट आता है पाकिस्तान के इंडस नदी के किनारे डेवलप हुई चनहुदड़ो साइट, जिसे देखो लंकाशायर ऑफ इंडस सिविलाइजेशन भी बोला जाता है। दरअसल यहाँ पे हमें काफी तरह की फैक्ट्रीज मिली हैं, जैसे बीड फैक्ट्री, चूड़ियों की फैक्ट्री या फिर कॉटन टेक्सटाइल की फैक्ट्री। इसी के साथ यहाँ पर हमें ना इवन लिपस्टिक के भी एविडेंस मिले हैं। बैंगल फैक्ट्री की देखो एक और बहुत इंपॉर्टेंट साइट है कालीबंगा, जैसे कि देखो नाम से ही जाहिर है, यानी काले रंग की चूड़ियां। बालाथल और कालीबंगा दोनों ही साइट्स राजस्थान में हैं। यहां से हमें फायर अल्टर और कैमल्स की हड्डी भी मिली है। फायर अल्टर का यहाँ पे मिलना यह दर्शाता है कि हड़प्पा सिविलाइजेशन के जो लोग थे वो एनिमल्स की सेक्रीफाइस में बिलीव करते थे। इसके बाद पंजाब की सतलुज नदी के किनारे खोजी गई एक और इंडस साइट रोपड़। इस साइट की अगर देखो बात करें, खास बात यह थी कि यहाँ पर ना जो कब्रें मिली हैं उसमें इंसान और कुत्तों को दोनों को एक साथ दफनाया गया था। देखो एग्जैक्ट वजह तो बता पाना मुश्किल है, लेकिन शायद दोनों के बीच में बहुत प्रेम हुआ करता होगा, तभी दोनों को एक साथ दफनाया जाता था। लेकिन देखो एक खास बात, दोनों की डेथ एक ही समय पर कैसे हो सकती थी? तो कहीं ये सती वाली चीज तो नहीं है। गुजरात में मिले तुर्कोताड़ा साइट पे हमें मिलते हैं घोड़े की हड्डियों यानी हॉर्स बोन्स के सबूत। गुजरात में ना हॉर्स बोन का मिलना एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी थ्योरी को सोल्व करता है। हालांकि कंट्रोवर्सी अभी भी चल रही है। दरअसल देखो कंट्रोवर्सी ये है, कुछ एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि हॉर्स को यानी घोड़े को इंडिया में पहली बार आर्यंस लेके आए थे वैदिक एज में, यानी 1500 बीसी के बाद में। पर देखो इस बात को चैलेंज किया गया सुरकोताड़ा साइट ने। यहाँ पे क्योंकि हॉर्स के सबूत मिले हैं तो ये साबित होता है कि इवन हड़प्पन टाइम्स में भी घोड़े थे। और देखो इस आर्गुमेंट को मजबूती प्रोवाइड की उत्तर प्रदेश में 2019 में मिली एक और इंपॉर्टेंट साइट ने जिसका नाम है सिनोली साइट। सिनोली साइट से क्या डिस्कवर किया गया? देखो रथ के सबूत मिले हैं सिनोली साइट से। अब रथ तो तभी चलेगा ना जब घोड़े रथ को चलाएंगे, तो रथ के सबूत मिले हैं, इसका मतलब घोड़े भी होंगे। इस विवाद को लेकर अभी बहुत कुछ मिलना बाकी है। सिनोली साइट के राज पूरी तरह से अभी देखो खुलने बाकी हैं और जैसे जैसे राज खुलेंगे ये डिबेट सेटल डाउन होगी। इसके बाद देखो एरिया वाइज हम कुछ और साइट्स भी देख लेते हैं, जैसे कि पाकिस्तान में स्थित इंडस सिविलाइजेशन की western most site Sutkagen Dor, Kot Bala, Mehrgarh, Kot Diji या फिर अमरी। कश्मीर में मिली इंडस सिविलाइजेशन की नॉर्दर्न मोस्ट साइट मांड, और वहीं उत्तर प्रदेश में यमुना किनारे मिलता है ईस्टर्न मोस्ट साइट आलमगीरपुर या फिर हुलास। गुजरात में मिलती है देसलपुर, पबुनाथ, रंगपुर और शिकारपुर। और इंडस वैली सिविलाइजेशन की साउदर्न मोस्ट साइट है दैमाबाद, जो हमें मिलती है परपरा नदी के किनारे महाराष्ट्र में। और लास्ट में देखो हम बात करें कि ये इतनी जबरदस्त सिविलाइजेशन खत्म कैसे हो गई। देखो ये तो अभी तय नहीं हो पाया है, अभी भी डिबेट का हिस्सा है, डिबेट सेटल डाउन नहीं हुई है। कुछ हिस्टोरियन जैसे मैके या फिर एस आर राव का मानना है कि क्लाइमेट रीजंस की वजह से इस सिविलाइजेशन का अंत हो गया। इसके अलावा कुछ दूसरे इतिहासकार हैं जैसे देखो व्हीलर या फिर गोर्डन, इनका ये मानना है कि आर्यंस जब यहां पर आए ना तो उन्होंने हड़प्पन्स के ऊपर अटैक कर दिया और धीरे-धीरे इस अटैक की वजह से ये सिविलाइजेशन पूरी तरह से समाप्त हो गई। पक्के तौर पे देखो बता पाना मुश्किल है, पर 2023 में उत्तराखंड में हुए रॉक स्टडी के बाद से यह पता चला है कि सिविलाइजेशन के अंत का एक मुख्य कारण हो सकता है लंबे वक्त तक यहां पे ड्रोट का आना, यानी कि सूखे का आना। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे आयरन एज की। आयरन एज की शुरुआत Harappan Civilization के दौरान ही हो गई थी। 2022 में तमिलनाडु के कृष्णागिरी डिस्ट्रिक्ट में मिला मैलादुम्पराई साइट, जिसने हमारे आयरन एज को और पीछे धकेल दिया। यहाँ पे हुई खुदाई से पता चला कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आयरन एज शुरू हुआ 2172 बीसी में, यानी कि करीब करीब 4200 साल पहले। और यही टाइम पीरियड ब्रॉन्ज और कॉपर एज का भी था। देखो आयरन एज को ना आयरन एज इसलिए बोला जाता है क्योंकि इस टाइम तक इंसान आयरन यानी लोहे के बने हुए टूल्स को इस्तेमाल करने लगा था। भारत में आयरन एज का पहला एविडेंस उत्तर प्रदेश के अतरंजी खेड़ा से मिलता है। आयरन एज के मिलते ही दुनिया भर में एक क्रांति सी आ गई थी। क्यों? क्योंकि इसकी वजह यह था, फिर तो देखो लोहे से बना हल इंसान इस्तेमाल करने लगा और इसे इस्तेमाल किया जाने लगा जुताई के लिए, मतलब खेत जोतना आसान हो गया था। इस वजह से देखो फसलों की पैदावार भी बढ़ गई थी। फसलों की पैदावार तो देखो एक तरफ, दूसरी तरफ इंसान लोहे से बने हथियारों का इस्तेमाल करने लगा और लोहे से बने हथियार तो आपको पता है ज्यादा धारदार होते हैं। आयरन से बने टूल्स हमें मिले उत्तर प्रदेश में स्थित हस्तिनापुर से, आलमगीरपुर से और कौशाम्बी से। इसके अलावा साउथ इंडिया में देखें तो कर्नाटक में है हल्लूर साइट और मस्की साइट। इसके अलावा नागार्जुन कोंडा जो कि आंध्र प्रदेश में है और तमिलनाडु का अदियाचा नल्लूर। आयरन एज के साथ ही आया वैदिक सिविलाइजेशन। वैदिक शब्द आता है वेद वर्ड से, जिसका मतलब है नॉलेज। देखो ऐसा माना जाता है कि आर्यंस ने वैदिक कल्चर की शुरुआत की थी, बट क्वेश्चन उठता है कि ये आर्यंस आए कहां से थे। इस सवाल का जवाब देखो एक नहीं है, कई सारे हैं। दरअसल कुछ इतिहासकार ऐसे हैं जैसे मैक्स मूलर, इनका मानना है कि आर्यंस सेंट्रल एशिया से आए थे। वहीं देखो बाल गंगाधर तिलक जी का यह कहना है कि आर्यंस साइबेरिया या आर्कटिक रीजन से आए थे। देखो ये कहीं से भी आए हों, पर एक बात तो तय है कि आर्यंस का रहन सहन ना नोमैडिक था, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमने वाला था। जहां देखो एक तरफ Harappan Civilization को कुछ मिनट्स पहले हमने जाना, वो एक अर्बन सिविलाइजेशन थी। आर्यंस पॉपुलेशन रूरल थी। आर्यंस का मेंशन हमें इराक में मिले कसाइट इंस्क्रिप्शन से भी मिला है। सीरिया के मितनी इंस्क्रिप्शंस में भी आर्यंस शब्द का उल्लेख है। वैदिक सिविलाइजेशन को देखो वैसे दो भागों में बांटा गया है, ऋग्वैदिक या अर्ली वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड। ज्योग्राफिकली देखो ऋग्वेद के जो लोग थे ना वो इंडस और उसकी छह ट्रिब्यूटरीज के आसपास ही रहते थे, जिन्हें बोला जाता है सप्त सिंधु। पर जैसे ही आयरन का इस्तेमाल बढ़ गया, जंगल काटना और ज्यादा आसान हो गया, इससे देखो ह्यूमन सेटलमेंट ना बढ़ती गई। लेटर वैदिक पीरियड आते आते इंसान भारत के पूर्वी छोर यानी ईस्टर्न इंडिया को भी छू चुका था। आइए अब इन दोनों पीरियड्स को हम डिटेल से देखते हैं, अर्ली वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड। पहले आता है ऋग्वेद यानी कि अर्ली वैदिक पीरियड, जिसका टाइम पीरियड है 1500 बीसी से 1000 बीसी तक। इस टाइम पीरियड की डिटेल्स हमें ऋग्वेद के 10 मंडल से मिलती हैं। ऋग्वैदिक टाइम में राजा का बेटा ही राजा बनता था। इनमें थे कुछ ट्राइबल किंगडम्स जैसे भारत, मत्स्य, यदुज और पुरुज, जो काफी स्ट्रॉन्ग राज्य थे और इनके ट्राइबल चीफ को बोलते थे राजन। ऋग्वेद की हाइम्स यानी भजन में हमें एक कहानी सुनने को मिलती है जो कि देखो 10 राजाओं के बीच एक लड़ाई से संबंधित है, जिसे बोलते हैं 10 राजन या फिर बैटल ऑफ 10 किंग्स। ये बैटल हुआ परुष्णी नदी के किनारे। परुष्णी जिसे आज के समय में हम रावी बोलते हैं, इस नदी के किनारे ये बैटल हुआ था और इस परुष्णी नदी के पानी के लिए ही हुआ था। इस 10 राजन बैटल में भारत ट्राइब अपने चीफ सुदास के साथ अकेले ही 10 अलग ट्राइबल ग्रुप्स को हरा देती हैं। भारत ट्राइब के जीत के बाद इस जगह को भारतवर्ष बोला गया। इसके बाद अगर समाज की बात करें, ऋग्वेद का समाज 3 पार्ट्स में बटा हुआ था, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। ब्राह्मण पढ़ाते थे, क्षत्रिय के पास शक्ति और शौर्य था, युद्ध लड़ते थे, और वैश्य जो व्यापार करते थे। ये जो डिवीजन था ना, ये कास्ट के आधार पर नहीं था बल्कि योग्यता के आधार पर था। मतलब कोई भी अपने टैलेंट के बेसिस पे ब्राह्मण या क्षत्रिय बन सकता था। इनफैक्ट वर्ण शब्द का मतलब भी ऋग्वेद में कलर है। वेदों की ओर वापस चलो। इसके बाद अब हम बात करेंगे लेटर वैदिक पीरियड की। लेटर वैदिक पीरियड का टाइम पीरियड है 1000 बीसी से लेके 600 बीसी तक। इस टाइम पीरियड की इंफॉर्मेशन हमें मिलती है सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद से। इन वेदों में भारत को तीन पार्ट्स में बांटा गया है। पहला है आर्यवर्त जो कि नॉर्दर्न इंडिया में था, दूसरा है मध्य देशा जो सेंट्रल इंडिया में था, और तीसरा है दक्षिण पथ यानी कि southern India. Later Vedic period को एपिक एज भी बोलते हैं। दरअसल भारत की दो महान एपिक महाभारत और रामायण इसी टाइम पीरियड में लिखी गई थी। लेटर वैदिक टाइम्स के मेन गॉड और रिचुअल्स की अगर बात करें तो इस टाइम पीरियड में ना भगवान इंद्र और अग्नि जैसे देवताओं की इंपॉर्टेंस तो खत्म हो गई थी और उनकी जगह ले ली थी भगवान प्रजापति, रुद्र और भगवान विष्णु ने। इंसान के साथ साथ भगवान का भी बंटवारा हो गया। जैसे देखो भगवान पुशन जो कि पशु यानी कैटल्स के गॉड थे, उन्हें शूद्रों का भगवान बताया गया। रिचुअल्स काफी कॉम्प्लिकेट हो गए थे, जैसे बलि प्रथा, मूर्ति पूजा और मंत्र जाप। तो इन सब कॉम्प्लेक्स रिचुअल्स की वजह से ना ब्राह्मण्स का जो दर्जा था ना समाज में वो काफी बढ़ गया। जिस समाज को हम ऋग्वैदिक पीरियड में योग्यता के आधार पे डिवाइड करते थे वो अब जन्म के आधार पे बंटने लगा। मतलब जन्म कहाँ पे हुआ है उसी के बेस पे आपका वर्ण डिसाइड होगा, ना कि योग्यता के आधार पर। जिस वर्ण में आपका जन्म हुआ वो आप चेंज नहीं कर सकते, इवन आपने स्किल यानी टैलेंट हासिल कर लिया तो भी। यहीं से शुरुआत होती है रिजिड कास्ट सिस्टम की। लेटर वैदिक पीरियड तो देखो इवन महिलाओं के लिए भी अच्छा साबित नहीं हुआ। औरतों का दर्जा समाज में काफी गिर गया। सभा और समिति में इनकी एंट्री बंद करा दी गई। सती प्रथा, बाल विवाह जैसी कुरूप प्रथाएं समाज का हिस्सा बन गई। इसके बाद भी कुछ औरतें जैसे गार्गी, मैत्रेयी और कात्यायनी, इन्होंने देखो अपना रास्ता बना ही लिया। आज एंशिएंट लिटरेचर के फील्ड में इन महिलाओं का बहुत नाम है। इस पीरियड की अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमी की बात करें तो ये भी खेती पर ही निर्भर थे, पर अब यहाँ के लोगों को ना जमीन की कीमत पता चल चुकी थी। लेटर वैदिक पीरियड से जो किताबें मिली है ना उसमें राष्ट्र या जनपद शब्दों का प्रयोग हुआ है। इससे ये अंदाजा लगाया गया कि इस पीरियड में की गई लड़ाइयां जमीन पे कब्जे के लिए होती थी। अगर देखो ऋग वैदिक पीरियड के तुलना में देखें तो लेटर वैदिक पीरियड के लोग शहरी जिंदगी जीते थे और ये हमें पता चलता है तैत्तिरीय अरण्यक में लिखे हुए नगर शब्द से। इसके बाद बात करें Barter System की। वैसे तो देखो ऋग्वेद की तरह लेटर वैदिक पीरियड में भी Barter System चालू था, पर सिल्वर कॉइन्स जिन्हें निस्क बोलते थे ये भी इस्तेमाल होने लगा। इस समय में राजा अपनी प्रजा से ना तीन तरह के टैक्स वसूलते थे, एक बलि, दूसरा शुल्क और तीसरा भाग। और देखो वैश्य जाति के लोग जो व्यापारी यानी कि मर्चेंट्स थे, ये व्यापारी ना आपस में मिलकर ग्रुप्स बनाने लगे। इन्हें बोला गया श्रेष्ठिन्स। मोटे मोटे तौर पे देखो कास्ट सिस्टम ने ना समाज को चार पार्ट्स में बांट दिया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्रा। कॉम्प्लिकेटेड रिचुअल्स ने जहां ब्राह्मण्स की इंपॉर्टेंस को बढ़ा दिया और जंग के मैदान में क्षत्रिय की इंपॉर्टेंस बढ़ गई। वैश्य कम्युनिटी के लोग व्यापार से अपना काम चला लेते थे और शूद्रों का काम था ऊपर के तीन कम्युनिटीज की सेवा करना। लेटर वैदिक पीरियड के दौरान समाज में बहुत बुराइयां आ गई थी, जैसे कि बलि प्रथा, संस्कृत भाषा का प्रयोग, महंगे महंगे पूजा पाठ और भी बहुत कुछ। इन सब ने देखो बहुत से आम लोगों को ना अपने रिलीजन से विमुख कर दिया। यानी बहुत सारे हिंदुइज्म के जो फॉलोअर्स थे उन्होंने Jainism और बुद्धिज्म का रास्ता अपनाया। इसके बाद चलिए बुद्धिज्म और Jainism को भी हम कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ लेते हैं। देखो बुद्धिज्म रिलीजन जो है ना, ये आधारित है गौतम बुद्ध के बताए गए सिद्धांतों पे। गौतम बुद्ध का जन्म पांच सौ तिरसठ बीसी साक्या रिपब्लिक के कैपिटल कपिल वस्तु में हुआ था। बुद्ध को सिद्धार्थ, शाक्य मुनि और तथागत के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा बोला जाता है कि बुद्ध के पूर्वज थे काश्यप और इनके उत्तराधिकारी यानी सक्सेसर होंगे मैत्रेय, जिन्हें फ्यूचर बुद्ध भी कहते हैं। आइए बुद्ध के बारे में और डिटेल से जानते हैं। इनके पिता का नाम शुद्धोधन और माँ का नाम महामाया था। इनकी पत्नी का नाम यशोधरा और बेटे का नाम राहुल बताया जाता है। जन्म के समय इनकी माँ की ना डेथ हो गई थी, इस वजह से इनका लालन पालन इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने किया। इन्होंने ही बुद्ध को गौतम नाम दिया। प्रजापति गौतमी आगे जाके बुद्धिस्ट संघ में आने वाली पहली महिला बनी। ऐसा बोलते हैं कि गौतम बुद्ध के जन्म से पहले एक एस्ट्रोलॉजर ने यह भविष्यवाणी की थी कि बुद्ध एक बहुत ही ज्यादा बड़े धार्मिक पर्सन बनेंगे, पर इनके पिता को ना ये बात पसंद नहीं थी। इनके पिता जो उस समय शाक्य वंश के राजा थे, वो चाहते थे कि गौतम आगे जाके गद्दी संभाले, राजा बने, इसलिए ना उन्होंने गौतम को चार दीवारी में कैद कर दिया। महल के अंदर ही बुद्ध को हर प्रकार की सुख सुविधाएं हासिल थी, लेकिन देखो इनके पिता यानी राजा गौतम बुद्ध को ज्यादा समय तक रोक नहीं पाए। उनतीस साल की उम्र में जब वो पहली बार एक बूढ़े आदमी को, बीमार पर्सन को, मृत शरीर को और एक साधु को देखते हैं तो उनका मन न दुख से भर जाता है। ये पीड़ा उनके मन का एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट होता है। उनतीस साल की उम्र में बुद्ध अपना गृहस्थ जीवन छोड़ छाड़ कर शांति यानी पीस के खोज में निकल गए और जिस घोड़े के साथ बुद्ध निकले उसका नाम था कंथक। इस इवेंट को बोला गया महाभिनिष्क्रमण या फिर इंग्लिश में कहें द ग्रेट डिपार्चर। इसके छह साल बाद यानी पैंतीस साल की उम्र में बोध गया के फाल्गुनी नदी के किनारे बुद्ध को मिला इनलाइटमेंट और इसे बोलते हैं निर्वाण। और निर्वाण हासिल करने के बाद उन्होंने सरमन्स देने स्टार्ट किए। बुद्ध का पहला सरमन उत्तर प्रदेश के सारनाथ में हुआ और इस इवेंट को बोला गया धर्म चक्र परिवर्तन, इंग्लिश में कहें turning of wheel of law. अस्सी साल की उम्र में उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में साल के पेड़ के नीचे बुद्ध की मृत्यु हो गई और इस इवेंट को बोला गया महापरिनिर्वाण। बुद्ध के लाइफ के जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स है ना, जैसे जन्म, निर्वाण हासिल करना, मृत्यु, इन सबको ना सिंबल्स की सहायता से दिखाया गया है। जैसे कि बुद्ध के जन्म को दर्शाया गया है कमल यानी लोटस के फूल से, बुद्ध का घर से निकलना यानी कि महाभिनिष्क्रमण, इसे दर्शाया गया है होरस से यानी घोड़े से, निर्वाण प्राप्ति को दर्शाया गया है बोधि ट्री से, फर्स्ट सरमन जब बुद्ध देते हैं इसको दिखाया गया है व्हील से, जिसे बोलते हैं धर्म चक्र। यही सिंबल हमें लायन कैपिटल ऑफ अशोका में दिखता है, जिसे सम्राट अशोक ने स्थापित किया था बौद्ध धर्म के स्प्रेड के लिए। ये धर्म चक्र आज हमारे राष्ट्रीय ध्वज का हिस्सा भी है। आखिर में इनकी मृत्यु यानी परिनिर्वाण को दर्शाया गया है स्तूप से। इसके बाद आइए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बुद्ध से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखते हैं जिसपे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकती है। बुद्ध के पहले टीचर का नाम अलार कलाम था। ये एक ऐसे शाक्य फिलोसफर थे जिन्होंने बुद्ध को मेडिटेशन के तौर तरीके सिखाए। इनके दूसरे टीचर का नाम उद्दक रामपुत्र था। बुद्ध के कुछ करीबी शिष्य थे आनंद, सरिपुत्र, मोगलन, कासप, उपाली। यहाँ पे देखो दो तरह के शिष्य थे। पहली तरह के भिक्षु यानी मोंक्स, यानी वो जिन्होंने घरेलू जीवन छोड़ दिया और संन्यास ले लिया, और दूसरे तरह के शिष्य उपासक या फिर उपासिका, ये वो वर्शिपर्स थे जो बौद्ध धर्म को फॉलो करते थे लेकिन अपना घर बार इन्होंने नहीं छोड़ा था, यानी भिक्षु नहीं थे। बुद्धिज्म रिलीजन के तीन रत्न हैं, बुद्ध, धम्म और तीसरे नंबर पे संघ। बुद्ध वो है जो प्रबुद्ध है यानी इनलाइटेंड है। धम्म यानी बुद्ध के बताए गए सिद्धांत, उसूल, नियम जो बोधि भिक्षु को फॉलो करने होते हैं। तीसरे नंबर पे संघ यानी भिक्षु का बनाया हुआ ग्रुप जो बुद्ध की टीचिंग्स को लोगों तक पहुंचाता था। अगर हम देखें कुछ इंपॉर्टेंट किंग्स जिन्होंने बुद्धिज्म अपनाया तो पहले हैं कोसाला के किंग प्रसन्नजीत, हरण्यक डायनेस्टी के पावरफुल किंग जैसे बिंबिसार और अजातशत्रु। ये किंग्स भगवान बुद्ध के कंटेम्प्रेरी भी थे। बुद्धिज्म को अपनाने वाले तीन अहम राज्य थे, शिशुनागा डायनेस्टी के कालाशोक, मौर्यंस डायनेस्टी के सम्राट अशोक और लास्ट में कुषाण डायनेस्टी के कनिष्क। अपने जीवन काल में बुद्ध को दो बड़े किंगडम्स में जाना होता था दर्शन देने, कोसाला और मगध। कुछ और जगह जहां बुद्ध जाते हैं उनके नाम इस प्रकार से हैं: कपिलवस्तु, वैशाली, गया, बोधगया, सारनाथ, श्रावस्ती, कुशीनगर, नालंदा, मथुरा, वाराणसी, साकेत। बुद्ध की बुनियादी सिद्धांत चार बातों पर निर्भर थे जिसे बोला गया फोर नोबल ट्रूथ्स। पहला नोबल ट्रूथ है ट्रूथ ऑफ सफरिंग, यानी ये सच है कि दुख है। दूसरा नोबल ट्रूथ है the truth of origin of suffering, जो ये बताता है कि ये दुख आता है हमारी इच्छाओं से, हमारी लालसा से, और ये लालसा ही हमें जन्म और मृत्यु के चक्कर में फंसा के रखती है। इसके बाद तीसरा नोबल ट्रूथ है the truth of cessation of suffering, यानी इस दुख का अंत होगा जब हम अपनी इच्छाओं को मार देंगे। लास्ट नोबल ट्रूथ है truth of path to the cessation of suffering, यानी कि आखिरी सिद्धांत हमें रास्ता देता है एट फोल्ड पाथ्स का, मतलब आठ ऐसे रास्ते जो हमें इस संसार के दुख से मुक्ति दिलाएंगे। कौन सा है ये एट फोल्ड पाथ? देखो ये आठ रास्ते कुछ ऐसे हैं। सबसे पहले है राइट थॉट, यानी सही और अच्छा सोचो। इसके बाद दूसरा राइट स्पीच, यानी सही और अच्छा बोलो। तीसरे नंबर पे राइट एक्शन, यानी सही और अच्छा करो। चौथे नंबर पे राइट लाइवलीहुड, यानी ऐसे काम करो दूसरों का भी भला हो। नेक्स्ट राइट एफर्ट, यानी ईमानदारी से काम करो। नेक्स्ट राइट माइंडफुलनेस, यानी दिमाग को शांत और स्थिर रखो। नेक्स्ट राइट मेडिटेशन, यानी शांति से ध्यान करो। और सबसे लास्ट में राइट अंडरस्टैंडिंग। तो ये आठ पाथ्स हमने डिस्कस किए। ये जो एट फोल्ड पाथ है ना, इसको मिडिल पाथ यानी मध्यम मार्ग भी बोला गया है। देखो इस एट फोल्ड पाथ को देने का बुद्ध का उद्देश्य ये था लोगों का ना सामाजिक अंधविश्वास से दूर रखना और बताना कि आप खुद में ही शांति, शक्ति और सुख ढूंढो। और देखो बुद्ध की टीचिंग्स ज्यादा लोगों तक पहुंच जाए इसके लिए उन्होंने आम लोगों की भाषा का इस्तेमाल किया। उन्होंने अपने उपदेश आम लोगों की भाषा में दिए जो कि थी पाली। पाली लैंग्वेज उस समय कॉमन मैन की भाषा थी। नेक्स्ट, बुद्धिस्ट टेक्स्ट जैसे कि विनय पिटक, सूत पिटक और अभिधम्म पिटक भी पाली लैंग्वेज में ही लिखे गए थे। अभिधम्म पिटक पांच बुक्स का कंपाइलेशन है, जैसे कि दिग निकाय, माझिम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय और सबसे लास्ट में खुद्दक निकाय। इसके अलावा दीपवंश और महावंश भी पाली लैंग्वेज में ही लिखे गए बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं। इसके बाद अब हम जानते हैं बुद्धिस्ट काउंसिल्स के बारे में। देखो महात्मा बुद्ध की डेथ के बाद बुद्धिज्म से संबंधित मामलों पर डिस्कशन करने के लिए बुद्धिस्ट मॉन्क्स और स्कॉलर्स समय समय पर इकट्ठा हुए, गैदर हुए और इन्हीं गैदरिंग्स को बोला गया बुद्धिस्ट काउंसिल्स। टोटल चार बुद्धिस्ट काउंसिल्स ऑर्गेनाइज हुई। एक एक करके सबकी बात करते हैं। पहले आप ये स्क्रीन पे चार्ट देखिए। जैसा कि आप देख सकते हो सबसे पहली बुद्धिस्ट काउंसिल ऑर्गेनाइज हुई 486 बीसी में राजगृह बिहार में। इस बुद्धिस्ट काउंसिल के संरक्षक थे हर्यंक डायनेस्टी के राजा अजातशत्रु और इसके अध्यक्ष थे महाकाश्यप उपाली। इस काउंसिल के नतीजे में निकले दो इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट टेक्स्ट, विनय पिटक और सूत पिटक। विनय पिटक जिसे लिखा है उपाली ने और उसमें लिखा है बुद्धिस्ट संघ के नियम। आसान भाषा में आपको बताऊं, संघ में रहते हुए बुद्धिस्ट मॉन्क्स को कैसे बिहेव करना है, जैसे गुस्सा आ गया तो उसके खिलाफ पेनल्टी क्या लगेगी, पैसा रख सकते हो या नहीं रख सकते हो, कब खाना है, क्या खाना है, क्या अवॉइड करना है, तो ये सारी चीजें, ये सारे नियम बताए गए थे विनय पिटक में। इसके बाद दूसरी तरफ सूत पिटक जिसके लेखक आनंद है, ये हमें बताता है बुद्धिस्ट टीचिंग्स के बारे में। सूत पिटक डिवाइडेड है पांच निकाय में यानी कलेक्शंस में। जैसे देखो सबसे पहले दिग निकाय, दूसरे नंबर पे मध्यम निकाय, तीसरे नंबर पे संयुक्त निकाय, चौथे नंबर पे अंगुत्तर निकाय और सबसे लास्ट में खुद्दक निकाय। इसके बाद हम बात करें सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल की, तो ये आयोजित हुई थी 383 बीसी में। शिशुनाग वंश के राजा कालाशोक इस बुद्धिस्ट काउंसिल के संरक्षक थे। वैशाली में ये बुद्धिस्ट काउंसिल आयोजित हुई थी और इसके अध्यक्ष थे सर्वाकामिनी या सबाकर्णी। और इस काउंसिल में बुद्धिस्ट संघ डिवाइड हुआ स्थावीर निकाय और महासंगिका में। स्थावीर मतलब ऐसे फॉलोअर्स जो देखो कठिन से कठिन बुद्धिस्ट नियमों को मानने के लिए तैयार थे, लेकिन दूसरी तरफ महासंगिका के फॉलोअर्स थोड़े आसान रास्ते ढूंढ रहे थे, जैसे कि देखो दोनों टाइम भोजन करना या फिर दान दक्षिणा में सोना चांदी लेना। तो डिफरेंसेस आ गए, मतलब बुद्धिस्ट संघ डिवाइड हो गया दो बुद्धिस्ट स्कूल्स में, एक तरफ स्थावीर निकाय और दूसरी तरफ महासंगिका। इसके बाद बात करें थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल की, ये आयोजित हुई 250 बीसी मौर्यन डायनेस्टी के कैपिटल पाटलिपुत्र में। इसके संरक्षक थे सम्राट अशोक और इसके अध्यक्ष थे मोगलीपुत तीसा।
इस काउंसिल में हमें मिला मोगलीपुत तिसा द्वारा लिखा गया अभिधम्म पिटक, और ये पिटक हमें बताता है बुद्धिस्ट फिलोसफीज के बारे में। सम्राट अशोक हीनयान सेक्ट के फॉलोअर थे। विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, इन तीनों को एक साथ बोलते हैं त्रिपिटक, और ती-, तीनों पिटक पाली लैंग्वेज में लिखी गई हैं, जो उस समय कॉमन मैन की लैंग्वेज थी, यानी आम लोगों की भाषा थी। इसके बाद अगर हम बात करें लास्ट Buddhist Council की, ये आयोजित हुई 72 एडी में कश्मीर में। इसके संरक्षक थे कुषाण डायनेस्टी के किंग कनिष्क, और ये वसुमित्र की अध्यक्षता में कंडक्ट हुई थी। अश्वघोष जिन्होंने बुद्ध चरित्र लिखी है वो भी इस फोर्थ Buddhist Council में उपस्थित थे। फोर्थ Buddhist Council में बुद्धिज्म डिवाइड हुआ हीनयान और महायान सेक्ट्स में। हीनयान को बोलते थे लेसर विकल और महायान को बोला गया ग्रेटर विकल। जो हीनयान के फॉलोअर्स थे ना, वो बिलीव करते थे बुद्धिस्ट के मूल टीचिंग्स में, यानी मूल जो प्रिंसिपल्स दिए गए ना महात्मा बुद्ध के द्वारा, उनमें विश्वास किया जाता था हीनयान के फॉलोअर्स के द्वारा। वहीं महायान के हिसाब से महात्मा बुद्ध की ओरिजिनल टीचिंग्स अब गायब हो चुकी है, उसके बारे में किसी को पता नहीं है। हीनयान सेक्ट मूर्ति पूजा में बिलीव नहीं करता था, वहीं महायान सेक्ट महात्मा बुद्ध को भगवान मानते थे और उन्हीं की मूर्ति की पूजा भी उन्होंने करनी स्टार्ट कर दी। जो हीनयान सेक्ट के फॉलोअर्स थे ना, उनको ये लगता था निर्वाण का रास्ता जो है वो अकेले ही तय करना पड़ता है, आपकी कोई नैया पार नहीं करवा सकता। मतलब इनका फोकस इंडिविजुअलिज्म पे ज्यादा था। वहीं देखो दूसरी तरफ महायान सेक्ट बोधिसत्व कंसेप्ट पे विश्वास करते थे, जिनके हिसाब से एक बोधिसत्व का काम दूसरे लोगों का निर्वाण प्राप्त करने में उनकी मदद करना है, उनकी हेल्प करना है। दरअसल बोधिसत्व ऐसे इनलाइटेंड बुद्धिस्ट मोंक्स थे जिन्होंने ठान लिया था, प्रण लिया था कि वो दूसरों की निर्वाण प्राप्त करने में मदद करेंगे, और जो बोधिसत्व ये कर ले जाते उन्हें बोलते सम्यकंस बुद्ध। नेक्स्ट पॉइंट, हीनयान सेक्ट वाले ना पाली भाषा का प्रयोग करते थे, दूसरी तरफ महायान सेक्ट वाले संस्कृत भाषा का प्रयोग करने लगे। हीनयान और महायान आगे जाके दो अलग-अलग सेक्ट में बट गया। हीनयान से निकला थेरवाद और महायान से निकला वज्रयान। थेरवाद बुद्धिस्ट फॉलोअर्स का ये मानना था कि निर्वाण प्राप्त करने के लिए ना मनुष्य को अपने जीवन से क्लेश का अंत करना होगा। आप पूछोगे सर क्लेश का क्या मतलब है? क्लेश को आसान शब्दों में बोला जाए तो ये वो नेगेटिव इमोशंस हैं जो मनुष्य को बांधे रखते हैं या बुरा बनाते हैं, जैसे कि क्रोध, ईर्ष्या, लोभ या लालच। थेरवाद फॉलोअर्स का ये मानना था कि ऐसे नेगेटिव इमोशंस से निकलने के लिए, निर्वाण प्राप्त करने के लिए महात्मा बुद्ध के बताए गए एट फोल्ड पाथ पर चलना होगा। ऐसे ही कुछ सजेस्ट किया गया बुद्धिस्ट स्कॉलर बुद्धघोष ने अपनी किताब विशुद्धि मग में। विशुद्धि मग एक पाली टेक्स्ट है और इसे अगर तोड़ा जाए, मतलब इस वर्ड को अगर हम ब्रेक करें विशुद्धि मग, तो हमें मिलेगा विष शुद्धि मग, यानी कि विष को शुद्धि करने का मार्ग या फिर the path of purification. Hinayana की तरह थेरवाद फॉलोअर्स भी उपदेश देने के लिए पाली भाषा का ही प्रयोग करते थे। देखो ऐसा मानना है वज्रयान बुद्धिज्म हिंदू रिलीजन से प्रभावित है। ऐसा देखो इसलिए कहा गया क्योंकि वैदिक टाइम्स पे हो रहे रिचुअल्स जैसे तंत्र मंत्र अब बुद्धिज्म से संबंधित फिलोसफी में भी एंटर कर चुके थे। वज्रयान के फॉलोअर्स ये मानते थे कि तंत्र मंत्र एक आसान रास्ता है निर्वाण प्राप्त करने के लिए। मतलब वज्रयान बुद्धिज्म और शैविज्म दोनों से प्रभावित था। आज दुनिया के करीबन 5.7% बुद्धिस्ट फॉलोअर्स ऐसे हैं जो वज्रयान के फॉलोअर्स हैं और ये हमें मिलते हैं तिब्बत, भूटान, मंगोलिया, इन सभी जगहों पर। हीनयान सेक्ट के फॉलोअर्स आज के टाइम में नहीं मिलते और इन्हें रिप्लेस किया गया थेरवाद के फॉलोअर्स के द्वारा। आप इस मैप को देखिए, थेरवाद के फॉलोअर्स हमें मिलेंगे श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड, कंबोडिया और लाओस में। वहीं महायान सेक्ट के फॉलोअर्स मिलते हैं चाइना, साउथ कोरिया, जापान और तिब्बत में। लेकिन देखो सबसे बड़ी आयरनी ये है, इंडिया जहां बुद्धिज्म का जन्म हुआ वहां पर ही आज बुद्धिस्ट माइनॉरिटी में है। 2011 के सेंसस के अनुसार भारत में सिर्फ 0.7% पॉपुलेशन ही बुद्धिस्ट है। तो इस प्रकार से हमने बुद्धिज्म को डिटेल से समझा। इसके बाद अब हम बात करते हैं Jainism की। जैन शब्द आता है जिन से, जिसका अर्थ है विजेता। Jainism के फाउंडर और पहले तीर्थंकर थे ऋषभनाथ। Jainism धर्म को आगे बढ़ाया 24 टीचर्स यानी तीर्थंकर्स ने। ट्वेंटी फोर्थ और सबसे प्रसिद्ध तीर्थंकर हैं वर्धमान महावीर। आइए इनके बारे में थोड़ा सा और डिटेल से जानते हैं। लॉर्ड महावीर का टाइम पीरियड 540 बीसी से 467 बीसी तक कंसीडर किया गया है। इनका जन्म 540 बीसी कुंदग्राम नामक विलेज वैशाली में हुआ था। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ और माता का नाम त्रिशला था। महावीर ज्ञात्रिक वंश में जन्मे थे और 30 साल की उम्र में महावीर ने अपना घरेलू जीवन त्याग दिया और निकल पड़े सच की खोज में। इसके 12 साल बाद रिजुपालिका नदी के किनारे महावीर को कैवल्य ज्ञान यानी अध्यात्म की नॉलेज की प्राप्ति हुई। इनको फॉलो करने वाले लोग उनको बोला गया निर्ग्रंथ। 72 साल की एज में इनकी मृत्यु बिहार के पावापुरी में होती है। महावीर को कुछ और नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि देखो जितेंद्रिय या फिर निर्ग्रंथ। जैन धर्म में जो 24 तीर्थंकर हुए हैं ना, उनको अरिहंत भी बोला जाता है। अरिहंत का अर्थ होता है अपने दुश्मनों को मारने वाला, जिसने अपने दुश्मनों को जीत लिया हो। जैन धर्म के हिसाब से मनुष्य के दुश्मन कौन है? उसके अंदर छुपी हुई नकारात्मक भावनाएं, यानी जैन धर्म वाले दुश्मन किसको मानते हैं? मनुष्य के अंदर जो नेगेटिव फीलिंग्स है ना, नेगेटिव विचार हैं, उनको दुश्मन मानते हैं। जैसे देखो क्रोध, ईर्ष्या, लालच, ये सब चीजें। जिसने इन भावनाओं को हरा दिया, इन भावनाओं को जीत लिया, वो अरिहंत कहलाता है। और जो अरिहंत है ना, उनको प्राप्त होता है केवल्य ज्ञान। पर वो अभी मनुष्य के रूप में धरती पर ही हैं और अरिहंत से ऊपर होते हैं सिद्ध। सिद्ध ऐसे अरिहंत हैं जिनकी आत्मा दुनिया की मोह माया को छोड़ के जा चुकी है इस धरती से, यानी जो सिद्ध हैं उनको मुक्ति मिल गई है, वो मनुष्य के रूप में नहीं है। आसान शब्दों में बोले तो अब लाइफ और डेथ के साइकिल से वो बाहर आ चुके हैं, तो ये होते हैं सिद्ध। चलिए अब देखते हैं जैन फिलोसफीज को। जैन धर्म मोक्ष पाने का एक बहुत ही कठिन रास्ता दिखाता है। जैसे कि इनका मानना था कि रास्ते पर चलते वक्त किसी भी जीवित प्राणी को दुख ना पहुंचाएं। इसके लिए मोर के पंख से बने झाड़ू का इस्तेमाल किया जाता है छोटे-छोटे जीवित प्राणियों को रास्ते से हटाने के लिए। उसके बाद जैन साधु उस रास्ते पर चलते हैं। जैन मोंक्स को ना पांच नैतिक सिद्धांत फॉलो करने होते हैं। सबसे पहले अहिंसा, यानी किसी की जान ना लेना। दूसरे नंबर पर सत्य, यानी हमेशा सच बोलना। तीसरे नंबर पे अस्तेय, कभी चोरी से कोई काम ना करना और ईमानदारी से अपना जीवन व्यतीत करना। इसके बाद नेक्स्ट है अपरिग्रह, यानी धन के मोह से दूर रहना। सबसे लास्ट में है ब्रह्मचर्य, सादा, अभ्रष्ट और शुद्ध जीवन जीना। देखो Jainism के मुताबिक ना मोक्ष पाने के तीन रास्ते थे, जिसे बोलते थे थ्री ज्वेल्स ऑफ Jainism. पहला था राइट फेथ या सम्यक दर्शन, इसमें बोला गया मनुष्य को अंधविश्वास से दूर रहना चाहिए। इसके बाद है राइट नॉलेज या सम्यक ज्ञान, मतलब मनुष्य को दुनिया से सही और सच्चे ज्ञान की प्राप्ति होनी चाहिए। और सबसे लास्ट में है राइट एक्शन या सम्यक चरित्र, मतलब मनुष्य को अपना जीवन नैतिकता से और बिना किसी को तकलीफ पहुंचाए बिताना चाहिए। देखो Jainism की एक इंपॉर्टेंट फिलोसफी है अनेकांतवाद, जिसमें यह बोला गया है कि कुछ भी एब्सोल्यूट ट्रुथ नहीं होता, हर चीज या हर बात के बहुत से पहलू होते हैं और हर एक पहलू में कुछ ना कुछ सच्चाई हो सकती है। अनेकांतवाद को समझाने के लिए अक्सर ना अंधे लोग और हाथी की कहानी का उदाहरण दिया जाता है। जैसे देखो इस कहानी में कई अंधे लोग हाथी के ना अलग-अलग पार्ट्स को टच करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि हाथी कैसा है। जैसे एक ब्लाइंड पर्सन हाथी की सूंड को छूता है और सोचता है कि हाथी सांप की तरह होता है। दूसरा ब्लाइंड पर्सन हाथी के पैर को छूता है और कहता है हाथी पेड़ की तरह है। और उसी प्रकार से बाकी ब्लाइंड पर्सन्स भी हाथी के अलग-अलग हिस्सों को छूते हैं और उसी हिसाब से कल्पना करते हैं कि हाथी कैसा है। सभी ब्लाइंड पर्सन्स का देखो अलग-अलग पर्सपेक्टिव था और वो गलत नहीं था अपने आप में। तो अनेकांतवाद सिखाता है कि अगर आपको रियलिटी को जानना है ना तो अलग-अलग दृष्टिकोणों को, अलग-अलग पर्सपेक्टिव्स को आप इंटीग्रेट करो, तब जाके आपको ब्रॉडर वे में कंप्लीट रियलिटी समझ में आएगी। अगर देखो सच का सिर्फ एक हिस्सा आप जानोगे तो आपको कंप्लीट सच नहीं मिलेगा। जैसे ब्लाइंड पर्सन्स ने हाथी के अलग-अलग अंगों को छुआ, अगर आप ब्ल-, सभी ब्लाइंड पर्सन्स के पर्सपेक्टिव को इंटीग्रेट कर दोगे ना, तब जाके असली सच सामने आएगा कि कंप्लीट तस्वीर हाथी की कैसी है। इसके बाद Jainism की एक और जो फेमस फिलोसफी है स्यादवाद फिलोसफी, ये भी देखो कुछ ऐसा ही कहती है। स्यादवाद फिलोसफी के मुताबिक कुछ भी अच्छा या बुरा स्थिति पर निर्भर है। जैसे कि न्याय या फिर सच किसी एक परिस्थिति में सही है तो जरूरी नहीं कि वो दूसरी परिस्थिति में भी सही होगा। एथिक्स के एंगल से देखें तो यहाँ मोरल रिलेटिविज्म की बात हो रही है। जैसे आप एग्जांपल देखिए, अगर देखो किसी पर्सन फॉर एग्जांपल महेश ने चोरी की है, अब यहाँ पर महेश ने जो चोरी की है ना, महेश का काम है, इसको देखने के दो दृष्टिकोण यानी दो पर्सपेक्टिव्स हो सकते हैं। पहला, अगर नैतिकता के दृष्टिकोण से देखें तो महेश ने जो किया वो गलत है, चाहे सिचुएशन कुछ भी हो, चाहे सर्कमस्टांसेस कुछ भी हो, महेश ने चोरी की नैतिकता के हिसाब से ये गलत है। लेकिन अगर दूसरे नंबर पे परिस्थितियों को समझने के दृष्टिकोण से देखें तो हो सकता है कि महेश ने जो किया अपने परिवार का पेट भरने के लिए किया या फिर बच्चे की जान बचाने के लिए किया जो बहुत बीमार था, मतलब मजबूरी में महेश ने चोरी की। तो हमने इस प्रकार से देखा एक ही काम यानी एक्शन को लेके दो अलग अलग ओपिनियंस हैं। यही देखो स्यादवाद का सिद्धांत है कि कोई भी काम परिस्थितियों से अलग नहीं देखा जा सकता। अगर आपको जज करना है कि ना कोई काम गलत है या सही, आपको सर्कमस्टांसेस यानी परिस्थितियां भी देखनी होंगी। बुद्धिज्म की तरह Jainism भी आगे जाके देखो अलग अलग सेक्ट्स में बट गया, जैसे दिगंबर और श्वेतांबर। दिगंबर जिन्हें स्काईलाइट बोला गया और श्वेतांबर जिन्हें व्हाइट क्लैड बोला गया। Jainism में ये जो डिवीजन हुआ ना दिगंबर और श्वेतांबर के बीच में, इस विभाजन का कारण था मगध क्षेत्र में आया एक बहुत बड़ा अकाल यानी फेमिन। जो जैन फॉलोअर्स थे ना उनमें से एक ग्रुप इस अकाल से बचने के लिए ना भद्रबाहु की अध्यक्षता में साउथ इंडिया चले गए और इन्हें बोला गया दिगंबर। भद्रबाहु के प्रभाव से ही मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म में परिवर्तित हुए। एक ऐसी स्टेट जब देखो मोंक्स ने ना सारे प्रकार के मोह माया छोड़ दिए हैं, कोई मटेरियल पोसेशन नहीं, कोई अटैचमेंट नहीं, यानी कि स्टेट ऑफ प्योरिटी। समझ गए? मतलब दिगंबर सेक्ट के देखो जो मठ के रूल्स थे ना बहुत कठोर थे। वहीं दूसरी तरफ दूसरा जो सेक्ट था Jainism में श्वेतांबर सेक्ट, श्वेतांबर सेक्ट के फॉलोअर्स अपने शरीर को ना सफेद कपड़े से ढकने लगे और इन्हें बोला गया व्हाइट क्लैड। दिगंबर सेक्ट ना जैन धर्म के पांचों सिद्धांतों को मानता था, पर दूसरी तरफ श्वेतांबर सेक्ट ने भगवान महावीर के बताए आखिरी सिद्धांत यानी ब्रह्मचर्य को मानने से इंकार कर दिया था। दिगंबर सेक्ट के मुताबिक भगवान महावीर ने कभी शादी की ही नहीं, पर दूसरी तरफ श्वेतांबर सेक्ट का कहना था कि महावीर ने शादी की थी। दिगंबर और श्वेतांबर सेक्ट में ना आज भी महिला तीर्थंकर को लेके खींचतान चल ही रही है, यानी डिफरेंसेस हैं। जहां एक तरफ दिगंबर सेक्ट का यह मानना है कोई भी महिला तीर्थंकर नहीं हो सकती, वहीं दूसरी तरफ श्वेतांबर सेक्ट का यह मानना है जो नाइनटीन्थ तीर्थंकर है ना मल्ली, वो एक महिला ही थी। इतना ही नहीं, दिगंबर सेक्ट के अनुसार कोई भी महिला मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकती। औरत को अगर मोक्ष प्राप्त करना है ना तो पुनर्जन्म लेकर मैन बनना होगा, तभी वो मोक्ष प्राप्त कर सकती हैं। लेकिन श्वेतांबर सेक्ट में औरत और आदमी दोनों को समान माना जाता था। इसके बाद देखो ये जो सेक्ट्स है ना दिगंबर सेक्ट और श्वेतांबर सेक्ट, ये आगे जाके कुछ कुछ सब सेक्ट्स में भी डिवाइड हो गए। जैसे दिगंबर सेक्ट के कुछ सब सेक्ट्स थे मूल संघ, बीस पंथ, तेरा पंथ, तरण पंथ। वहीं दूसरी तरफ श्वेतांबर सेक्ट के कुछ सब सेक्ट्स इस प्रकार से थे मूर्ति पूजक, स्थानकवासी, तेरापंथी। तो दिगंबर और श्वेतांबर सेक्ट के बीच में डिफरेंसेस डिस्कस करने के बाद अब हम बात करते हैं जैन काउंसिल्स की। ये जैन काउंसिल्स देखो इसलिए आयोजित हुई थी ताकि जैन धर्म से संबंधित जो प्रिंसिपल्स हैं उनका सही मतलब निकाला जा सके और जैन धर्म से संबंधित मसलों पर चर्चा हो सके। तो पहली जो जैन काउंसिल आयोजित हुई थी बिहार के पाटलिपुत्र में 330 बीसी में आयोजित हुई। इसके अध्यक्ष थे श्वेतांबर सेक्ट के लीडर स्थूलभद्र। और देखो ये काउंसिल यानी पहली जैन काउंसिल आयोजित हुई थी मौर्यन किंग चंद्रगुप्त मौर्य के संरक्षण में। इस काउंसिल में ना भगवान महावीर की शिक्षाओं को, टीचिंग्स को बारह अंगों में बांटा गया और देखो यही कारण बना दिगंबर और श्वेतांबर सेक्ट के बीच विभाजन का। दरअसल जो दिगंबर सेक्ट के फॉलोअर्स थे ना, उन्होंने इन अंगों को मानने से मना कर दिया। उनका यह कहना था कि भगवान महावीर की जो फंडामेंटल टीचिंग्स है ना, मूल शिक्षाएं हैं, वो गायब हो चुकी हैं। लेकिन दूसरी तरफ श्वेतांबर सेक्ट के फॉलोअर्स का यह मानना था ये जो बारह अंग है ना जिसमें महावीर की शिक्षाओं को बांटा गया है, यही भगवान महावीर की फंडामेंटल टीचिंग्स हैं, यानी मूल शिक्षाएं हैं। इसके बाद जैन काउंसिल की दूसरी मीटिंग आयोजित हुई गुजरात के वलभी में पाँच सौ बारह बीसी में। इसको प्रेजाइड किया गया देवऋषि क्षमा श्रमण ने और इस काउंसिल में दिगंबर सेक्ट ने भाग लिया ही नहीं, दिगंबर सेक्ट ने इस काउंसिल को बाइकआउट कर दिया। इसके बाद अब हम देखते हैं भारत में कुछ इंपॉर्टेंट जैन स्थलों को। दिलवाड़ा मंदिर जो कि माउंट आबू राजस्थान में सिचुएटेड है। इसके बाद गिरनार और पलिताना मंदिर जो कि गुजरात में है। मुक्तागिरी मंदिर ये महाराष्ट्र में है। इसके बाद नेक्स्ट गोमतेश्वर या बाहुबली की प्रतिमा ये हमें कर्नाटक के श्रवण बेलगोला टाउन में मिलती है। सबसे लास्ट में महाराष्ट्र के मांगी टुंगी पहाड़ियों में स्थित ऋषभनाथ की प्रतिमा जिसे हम स्टैच्यू ऑफ अहिंसा भी बोलते हैं। इसके बाद अब हम जानते हैं बुद्धिज्म और Jainism के बीच कुछ मेजर डिफरेंसेस को। देखो भले ही बुद्धिज्म और Jainism के ओरिजिन का जो रीजन है वो सिमिलर था, क्योंकि उस समय हिंदू धर्म में कुछ ऐसी प्रथाएं थी जिसको लेकर विरोध था, इसी वजह से बुद्धिज्म और Jainism इमर्ज हुआ। पर इनके वैल्यू सिस्टम में ना बहुत सारे डिफरेंसेस थे। चलिए देखते हैं कैसे। जैन फॉलोअर्स का मानना था हर चीज में आत्मा यानी सोल होती है, यहाँ तक कि पत्थर में भी। पर देखो दूसरी तरफ बुद्धिज्म इस कंसेप्ट पे विश्वास नहीं करता था। उनका यह मानना था कि आत्मा तो है पर हर जगह नहीं है। Jainism के फॉलोअर्स कर्म पर भी विश्वास रखते थे। इनका यह मानना था कि किसी का भी जन्म उनके पिछले जन्म में किए हुए कर्मों पर भी निर्भर करता है। पिछले जन्म में अगर आपने अच्छे कर्म किए हैं तो आपका ये जीवन अच्छा होगा एंड वाइस वर्सा। वैसे देखो पुनर्जन्म का कंसेप्ट तो बुद्धिज्म में भी था, पर कर्म पे बुद्धिस्ट फॉलोअर्स का कोई सुझाव नहीं था, कोई ओपिनियन नहीं था। जैन धर्म जहां देखो अपने अनुशासन और सिद्धांतों को लेके बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट था, जैसे कि ज्यादातर जैन फॉलोअर्स आज भी प्याज, लहसुन ये सब चीजें नहीं खाते। वहीं बौद्ध धर्म में इसको लेके सख्ती कम ही थी, इतनी स्ट्रिक्टनेस नहीं थी। जैन धर्म में किसी भी प्रकार की हिंसा जैसे मांसाहार खाना मना था। वहीं बौद्ध धर्म का कहना था कि जरूरत पड़ने पर मांसाहार भी खाया जा सकता है। जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों धर्मों ने समाज में हर धर्म और वर्ण को अपना धर्म अपनाने की अनुमति दी। दोनों धर्मों का यह मानना था कि जीवन का अंतिम उद्देश्य निर्वाण प्राप्त करना है, यानी मुक्ति, मोक्ष प्राप्त करना है। इस प्रकार से Jainism हमारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद अब हम डिस्कस करते हैं महाजनपदों के बारे में। जैसे कि हमने देखा था कि लेटर वैदिक पीरियड में ना लोग फूड गैदरर से फूड प्रोड्यूसर बन गए थे। घर, जमीन, खेती, इन सभी ने ना लोगों को बांध के रख दिया। फिर जो जहां के थे वो वहीं बस गए और इस बसेरे यानी जहां पे लोग बस गए थे उस जगह को बोला गया जनपद। पाणिनि के द्वारा लिखी गई अष्टाध्यायी में चालीस जनपदों की बात की गई है, जिसमें से देखो सोलह को महाजनपद बोला गया। महाजनपद के पीरियड को हम दूसरी अर्बन सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन पहली अर्बन सिविलाइजेशन थी और महाजनपद का जो पीरियड था वो दूसरा अर्बन सिविलाइजेशन। दरअसल जैसे ही देखो आयरन और कॉपर का इस्तेमाल बढ़ने लगा ना, खेती के साथ साथ दूसरे जो बिजनेस थे वो भी चलन में आ गए। जैसे देखो बढ़ई का काम होता है, कारपेंट्री, लोहार का काम होता है या फिर सुनार यानी सोने का काम होता है। इस प्रकार के अनेकों बिजनेस चलन में आ गए और इससे ना आम आदमी की इनकम काफी बढ़ गई थी और रिसोर्सेज के लिए भी आपस में लड़ाई स्टार्ट हो गई। इन सोलह महाजनपदों की बात बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में भी की गई है। इन महाजनपदों में ना जिस टाइप की सरकार हुआ करती थी, इसके बेस पे महाजनपदों को ना दो टाइप्स में आप डिवाइड कर सकते हो। पहला है मोनार्किकल महाजनपद यानी कि राजशाही महाजनपद। ऐसे राज्यों में राजगद्दी खुद के वंश को ही मिलती थी, मतलब राजा का बेटा ही राजा बना करता था, राजा किसी और को अपनी गद्दी नहीं दिया करता था। जैसे देखो कौशल और मगध महाजनपद, यहाँ पर ना ब्राह्मण्स और वैदिक रिचुअल्स का यानी अनुष्ठानों का जो इंपॉर्टेंस है काफी ज्यादा बढ़ गया था। इसके बाद देखो दूसरे टाइप के महाजनपद, ये थे रिपब्लिकन महाजनपद यानी कि प्रजातांत्रिक या फिर लोकतांत्रिक महाजनपद। यहाँ पर देखो राजा का बेटा ही राजा नहीं बनता था, यहाँ पर कई सारे राजाओं में से किसी एक काबिल राजा को राजगद्दी मिलती थी और वो अपना राज्य प्रशासन यानी स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन सभा की मदद से संभालता था। यहाँ पर ब्राह्मण्स और वैदिक रिचुअल्स का उतना ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं था, बल्कि देखो कुछ बौद्ध साहित्य के हिसाब से सामाजिक वर्गीकरण यानी सोशल हायरार्की में ब्राह्मणों को क्षत्रिय के नीचे रखा गया था। वज्जी और मल्ल महाजनपद इसी श्रेणी में आते थे। रिपब्लिकन महाजनपद को गण संघ भी बोला जाता था। चलिए इन सोलह महाजनपदों को हम थोड़ा सा विस्तार से देखते हैं। पहले हम देखेंगे मगध राज्य को। मगध की राजधानी थी राजगृह है, जो देखो आज के समय में बिहार के पटना और गया क्षेत्र को कवर करता है। मगध हमेशा ही एक बहुत ही मजबूत राज्य था और इसका कारण था मगध की लोकेशन। मगध के देखो नॉर्थ में थी गंगा नदी, वेस्ट में थी सोन नदी और ईस्ट में थी चंपा नदी। तीन तरफ से बहती ये नदियां जहां देखो मगध राज्य को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती थी दुश्मनों से और दुश्मनों का काम बहुत ज्यादा कठिन कर देती थी। इसके साथ साथ मगध राज्य को ट्रेड के लिए ये नदियां बंगाल की खाड़ी यानी बे ऑफ बंगाल से जोड़ती थी। मगध के दक्षिण में विंध्य पर्वत जो इन्हें साउदर्न स्टेट से भी सुरक्षा देते थे। मगध के ईस्ट में बसा था अंग महाजनपद और इस जनपद की राजधानी थी चंपा। आज के समय में यह बिहार के मुंगेर और भागलपुर क्षेत्र को कवर करता है। सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में ना चंपा एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड पोर्ट हुआ करता था, बहुत व्यापार यहाँ से होता था और चंपा के trade relations South East Asia में भी थे। लेकिन देखो सिक्स्थ सेंचुरी के अंत तक अंग महाजनपद मगध राज्य के अंदर ही समा गया था, मतलब मगध महाजनपद का हिस्सा बन गया था। इसके बाद नेक्स्ट भारत के ईस्ट में था वज्जी महाजनपद और इनकी राजधानी हुआ करती थी वैशाली। वज्जी बना था ढेर सारे वंशों को मिलाकर, अनेकों देखो वंश हुआ करते थे उस समय, जैसे लिच्छवी, विदेहांस, ज्ञात्रिका, इन सबको मिलाकर बना था वज्जी। महावीर जैन ज्ञात्रिका वंश से संबंध रखते थे। वज्जी के वेस्ट में था मल राज्य और इसकी ना दो राजधानियां हुआ करती थी, एक कुशीनगर, दूसरी पावा। और ये भी वज्जी की तरह एक रिपब्लिकन स्टेट था, मतलब कई सारे राजाओं में काबिल राजा को गद्दी मिलती थी, यानी कि ये भी बना था बहुत सारे क्लैंस यानी वंशों को मिलाकर। महात्मा बुद्ध ने अपने जीवन का आखिरी भोजन यानी आखिरी बार खाना खाया था पावा में। और फाइनली महात्मा बुद्ध को मृत्यु प्राप्त होती है यानी उनकी डेथ होती है गंगा नदी के किनारे बसे कुशीनगर में। गंगा तट पर ही बसा था काशी महाजनपद और काशी महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी वाराणसी। वरुणा और असी नदी से घिरा था ये काशी महाजनपद। और उस समय देखो काशी महाजनपद की ना बाकी महाजनपदों के साथ जैसे मगध महाजनपद, अंग महाजनपद और कौशल महाजनपद, इनके साथ में ना लगातार लड़ाई होती रहती थी। और अंत में काशी महाजनपद कौशल महाजनपद का ही हिस्सा बन जाता है लड़ाई हार कर। काशी महाजनपद का वर्णन हमें मत्स्य पुराण में भी मिलता है। नेक्स्ट, काशी महाजनपद के नॉर्थ में था कौशल महाजनपद। कौशल महाजनपद की भी दो राजधानियां हुआ करती थी, नॉर्थ में श्रावस्ती और साउथ में कुशावती। और ये रीजन आज के समय में हमें मिलेगा उत्तर प्रदेश के गोंडा बहराइच रीजन में। कौशल राज्य के अंदर थी शाक्य ट्राइबल्स की टेरिटरी कपिल वस्तु, जहां पर महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था। कौशल भी देखो एक बहुत ही पावरफुल किंगडम थी। गंडक, गोमती और सर्पिका नदी इन्हें दुश्मनों से बचाती थी और दूसरे राज्यों के साथ वैवाहिक गठबंधन यानी मैट्रिमोनियल अलायंस, जैसे बेटे की शादी बेटी की शादी कर दी जाती थी दूसरे राज्यों के राजाओं और रानियों के साथ। तो इस प्रकार के जो मैट्रिमोनियल अलायंस हुए ना, इससे कौशल महाजनपद और भी ज्यादा पावरफुल हो गया था। जैसे कि देखो कौशल के राजा प्रसेनजीत ने अपनी बहन की शादी मगध के राजा बिंबिसार के साथ की। कौशल के राजा प्रसेनजीत महात्मा बुद्ध के भी कंटेम्प्रेरी थे। और देखो कौशल के नॉर्थ में था पांचाल किंगडम या फिर कहें कुरु किंगडम, एक ही बात है। महाभारत की लड़ाई कुरुक्षेत्र के लिए की गई थी और इनका कैपिटल था इंद्रप्रस्थ। महाभारत की मेन कैरेक्टर में से एक महारानी द्रौपदी पांचाल किंगडम की बेटी थी और पांचाल का कैपिटल था अछित्रा और कामिलाया। और ये एरिया आज हमें मिलता है दिल्ली हरियाणा रीजन में। इसके बाद यमुना के किनारे था सूरसेन किंगडम और इसका कैपिटल था मथुरा। यमुना के तट पर ही बसा था एक और किंगडम जिसका नाम था वत्स और इस वत्स किंगडम की राजधानी हुआ करती थी कौशाम्बी। कुछ लोग देखो ये भी बोलते हैं ये जो वत्स किंगडम था ये कुरु कुल का ही एक हिस्सा था जो कि यमुना के पास जाके बस गया और ये एरिया आज के समय में हमें प्रयागराज वाले रीजन में मिलेगा। यहाँ के एक बहुत इंपॉर्टेंट किंग थे उदयन, राजा उदयन, जो कि देखो सातवीं आठवीं सेंचुरी में लिखे गए बहुत से लिटरेचर और स्टोरीज के हीरो थे, नायक थे, जैसे कि भास द्वारा लिखे गए स्वप्रवास वदता और राजा हर्ष द्वारा लिखी गई रत्नावली और प्रियदर्शिका में राजा उदयन मेन किरदार में है यानी प्रमुख भूमिका में है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आज के मालवा रीजन में बसा अवंती राज्य और इसकी भी दो कैपिटल्स हुआ करती थी। पहली थी महिष्मती जो आज हमें मध्य प्रदेश के महेश्वर रीजन में मिलती है और दूसरा है उज्जैनी यानी आज का उज्जैन रीजन। अवंती के नॉर्थ में था मत्स्य राज्य जिसकी कैपिटल थी विराटनगर। आज के समय में यह कवर करेगा राजस्थान के अलवर और भरतपुर रीजन को। और साउथ इंडिया का इकलौता राज्य था गोदावरी नदी के किनारे बसा अस्मक या फिर अससक राज्य और इसकी कैपिटल हुआ करती थी प्रतिष्ठान। ये इकलौता ऐसा किंगडम था जो विंध्यास माउंटेन्स के साउथ में था। इवन देखो आज के पाकिस्तान वाले रीजन में भी दो महाजनपद हुआ करते थे। पहला था कंबोज राज्य जो पाकिस्तान के राजौरी रीजन को कवर करता था और इसकी राजधानी हुआ करती थी पूंछ। ये क्षेत्र अपने उच्च गुणवत्ता के घोड़ों के लिए जाना जाता था। इसके बाद दूसरा था गांधार राज्य जो आज के पाकिस्तान के पेशावर और रावलपिंडी रीजन को कवर करता है और इनका कैपिटल था तक्षशिला। इंडस और झेलम से जुड़ा तक्षशिला एक इंपॉर्टेंट पोर्ट साइट भी हुआ करता था। इस दौरान देखो आज का उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्य प्रदेश वाला एरिया बहुत ही जोर शोर से राजनीतिक और आर्थिक तौर पे उभरता है और इसका रीजन था वहां की ज्योग्राफिकल लोकेशन। गंगा और यमुना का पानी वहां की जमीन को उपजाऊ भी बनाता था और ट्रेड के लिए बे ऑफ बंगाल से भी जोड़ता था। लोहे की जब खोज हुई ना, इससे देखो खेती तो आसान हुई ही और फसलों का प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो गया, लेकिन देखो आयरन की खोज के बाद ना हजारों तरह के नए नए हथियार भी इमर्ज होके आए जिनको जंग में यूज किया जाने लगा और इसकी वजह से विभिन्न राज्यों और महाजनपदों के बीच में कंफ्लिक्ट्स और ज्यादा बढ़ गए, लड़ाइयां और भी ज्यादा भयंकर हो गई। यही कारण था कि 16 में से सिर्फ 4 महाजनपद सुप्रीम बन के निकले और वो थे मगध, कौशल, अवंती और वत्स। उस समय ना मगध महाजनपद में रूल था हर्यंक डायनेस्टी का, जिसका टाइम पीरियड था 558 बीसी से लेके 491 बीसी तक। मगध देखो सारे जनपदों में ना सबसे ज्यादा पावरफुल था और इसका एक रीजन था इनके रचनात्मक रूलर्स और इनकी लोकेशन। मतलब रूलर्स काफी क्रिएटिव थे और लोकेशन काफी स्ट्रेटेजिक थी। मगध का कैपिटल राजगिरी चारों तरफ से ना पहाड़ियों से घिरा हुआ था और ये पहाड़ियां एक नेचुरल बैरियर का काम करते थी, जिसकी वजह से ना जो दुश्मन रूलर्स थे, दुश्मन राजा थे, अटैक नहीं करते थे राजगिरी के ऊपर। राजगिरी के ऊपर अटैक करना एक प्रकार से सुसाइड करने के समान था, आत्महत्या करने के समान था। अगर हम मगध महाजनपद के रूलर्स की बात करें तो सबसे पहले आते हैं बिंबिसार। हर्यंक डायनेस्टी के फाउंडर थे बिंबिसार। बिंबिसार ना युद्ध जीतने के लिए डिफेंसिव और कोऑपरेटिव दोनों तरह की स्ट्रेटेजीज यूज किया करते थे। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर बिंबिसार ने अंग महाजनपद को हराकर मगध में बना लिया, यानी मगध का हिस्सा बना लिया। इसके बाद वो आस पड़ोस के राज्यों के साथ में वैवाहिक गठबंधन स्टैब्लिश करते हैं। जैसे कि देखो कौशल राज्य के राजा प्रसेनजीत की बहन बिंबिसार की पत्नी थी। उसी प्रकार से वज्जी राज्य की जो लिच्छवी प्रिंसेस थी ना चेलना, वो भी बिंबिसार की पत्नी थी। तो इस प्रकार से अपने पड़ोसी राज्यों के साथ में वैवाहिक गठबंधन स्टैब्लिश करना ये उनकी डिप्लोमेसी यानी कूटनीति का एक जबरदस्त एग्जाम्पल था। और अंत में देखो महात्मा बुद्ध से प्रभावित होकर बिंबिसार ने बौद्ध धर्म को अपना लिया। लेकिन देखो दुख की बात यह है कि बिंबिसार की हत्या ना उनके बेटे के हाथों ही हुई। राज के लालच में आके अजात शत्रु ने अपने पिता बिंबिसार की हत्या कर दी थी। अजात शत्रु का टाइम पीरियड था 492 बीसी से लेके 460 बीसी तक। ऐसा माना जाता है कि अजातशत्रु ना पहले से ही बहुत ज्यादा क्रूर और एग्रेसिव थे। अपने जीवन काल में अजातशत्रु ने वैशाली और इवन कौशल जैसे पावरफुल किंगडम पर भी आक्रमण कर दिया और उन्हें मगध राज्य में मिला लिया। और इस सक्सेस के पीछे रीजन था अजातशत्रु का शैतानी और रचनात्मक दिमाग। जैसा कि देखो बाहुबली मूवी में दिखाया गया है, ये हथियार जो आप तस्वीर में देख रहे हो ना, ये अजातशत्रु का क्रिएशन था। रथ में लगे इस तीव्र और तेज चक्के से बहुत से लोगों को आसानी से मारा जा सकता था। अजातशत्रु ने देखो युद्ध जीतने के लिए ना दो हथियारों का इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया। इन हथियारों ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। पहला हथियार रथ मुसल। रथ मुसल हथियार, इसमें देखो एक विशाल भाले के समान हथियार होता था जो रथ से जुड़ा होता था। दुश्मन सैनिकों को मारने के लिए, घायल करने के लिए और रथों को तोड़ने के लिए रथ मुसल का इस्तेमाल किया जाता था। आप तस्वीर देखिए। इसके बाद एक और हथियार जिसका इस्तेमाल अजातशत्रु ने किया वो था महाशिला कंटक। महाशिला कंटक एक पत्थर फेंकने वाला यंत्र जो सीधा रथों से जुड़ा होता था। विशाल पत्थरों को दुश्मन सैनिकों और किलेबंदियों पर फेंकने के लिए इस हथियार का इस्तेमाल किया जाता था। इन दोनों शक्तिशाली हथियारों को एम्बिशियस अजातशत्रु ने युद्ध के दौरान यूज किया और युद्ध में इन हथियारों ने एक निर्णायक भूमिका प्ले की। अगर देखो अजातशत्रु के रिलीजियस इंटरेस्ट की बात करें ना, वो शुरुआत में तो जैन धर्म को फॉलो किया करते थे, पर आखिरी दिनों में जब उनको यह रियलाइज हुआ ना कि यार गलत कर दिया, फादर की हत्या नहीं करनी चाहिए थी, मतलब उन्होंने अपने फादर बिंबिसार की हत्या की थी राजगद्दी हासिल करने के लिए, तो अंतिम दिनों में उन्हें इस चीज का ना अफसोस हुआ। फिर वो बौद्ध धर्म यानी बुद्धिज्म की तरफ आगे बढ़ गए। कुछ बुद्धिस्ट लिटरेचर जैसे मज्झिम निकाय या फिर मध्य प्रदेश में मिले भरहुत इंस्क्रिप्शन में ना महात्मा बुद्ध और अजातशत्रु दोनों के मिलन का प्रमाण मिलता है। और 486 बीसी में जो पहला Buddhist Council आयोजित हुआ था ना, वो अजातशत्रु के छत्रोछाया में ही आयोजित हुआ था। अजातशत्रु के बाद मगध की गद्दी पर आते हैं उनके बेटे उदीन। उदीन का टाइम पीरियड है 460 बीसी से लेकर 444 बीसी तक। उदीन के टाइम पीरियड तक मगध एम्पायर हिमालय से लेकर झारखंड के छोटा नागपुर प्लेट्यू तक फैला हुआ था। और इतनी बड़ी टेरिटरी को संभालने के लिए ना उदीन मगध का कैपिटल राजगीर से पाटलिपुत्र शिफ्ट कर देते हैं। दरअसल पाटलिपुत्र गंगा और सोन नदी के संगम पर स्थित था, इस वजह से पूरे राज्य में संपर्क बनाना आसान हो गया था। पर देखो उदीन के बाद जो राजा आए ना, जो सक्सेसर्स थे उदीन के, वो इसके बावजूद मगध एम्पायर को अच्छे ढंग से नहीं संभाल पाए। उदीन हर्यंक डायनेस्टी के आखिरी पावरफुल लीडर थे। जब हर्यंक डायनेस्टी के आखिरी रूलर नागदर्शक रूल कर रहे थे ना, तो उस समय उन्हीं के अमात्य यानी कि मंत्री शिशुनाग ने नागदर्शक की हत्या कर दी और मगध में शिशुनाग डायनेस्टी की स्थापना की। शिशुनाग मगध की राजधानी फिर से पाटलिपुत्र से उठाकर वैशाली कर देते हैं और आते ही सबसे पहले अटैक करते हैं अवंती किंगडम पर और अवंती को मगध साम्राज्य का हिस्सा बना लेते हैं। शिशुनाग के बाद रूल आता है उनके बेटे कालाशोक का। शिशुनाग के बेटे कालाशोक पाटलिपुत्र की इंपॉर्टेंस को समझते थे और इसी को देखते हुए उन्होंने पाटलिपुत्र को एक बार फिर से मगध की कैपिटल बना दिया। और कालाशोक के बारे में हमने पहले भी जिक्र किया, सेकंड Buddhist Council को जब हमने डिस्कस किया था। सेकंड Buddhist Council जो है वो कालाशोक के संरक्षण में ही वैशाली में आयोजित हुई थी। तो सेकंड Buddhist Council के लिए फेमस है कालाशोक।
इसके बाद देखो कालाशोक को सक्सीड करके मगध में राज आता है नंद डायनेस्टी का, और ये नंद डायनेस्टी बहुत पावरफुल थी। नंद वंश के संस्थापक थे महापद्म नंद। नंद डायनेस्टी को ना मगध के सबसे शक्तिशाली शासन के रूप में जाना जाता है। इतना शक्तिशाली कहावत है, कहा जाता है कि जब पंजाब को जीतकर अलेक्जेंडर मगध की ओर आगे बढ़ रहे थे ना, तो धनानंद की सेना देखकर वो डर गए और भाग खड़े हुए। महापद्म नंद के राज में मगध के क्षेत्र में कलिंग डायनेस्टी का एरिया भी शामिल था। और ये बात हमें कहां से पता लगती है? हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन यानी शिलालेख से। ये जो इंस्क्रिप्शन था ना, ये कलिंग राज्य के शासक खारवेल के उपदेश पर लिखा गया था। देखो महापद्म नंद को ना पुराणों में एक रात भी कहा गया है, एक रात जिसका अर्थ है एकमात्र सम्राट। उनकी कुछ और भी उपाधियां थी जैसे कि उग्रसेन और सर्व सत्रांतक। सर्व सत्रांतक का मतलब होता है सभी क्षत्रियों का वध करने वाला। दरअसल देखो महापद्म नंद मगध राज्य पर शासन करने वाले एकमात्र गैर क्षत्रिय थे। पुराणों के हिसाब से इनकी माता शूद्र वर्ग से संबंधित थे। महापद्म नंद को ना उनके आठ बेटों ने आगे जाके सक्सीड किया, जिसमें आखिरी और सबसे महत्वपूर्ण थे धनानंद। धनानंद को ग्रीक राइटर्स अग्रेमिस और जेंडरमेस भी कहते थे, जिसका अर्थ है उग्रसेन के वंशज। अगर देखो बात करें नंद डायनेस्टी के विनाश का, एक मुख्य रीजन था धनानंद की टैक्सेशन पॉलिसी। धनानंद के टाइम पे ना छोटी से छोटी चीजों पे, जैसे पत्थर पे, जानवर की चमड़ी पे, कपड़ों पर, छोटी से छोटी चीज पर भी टैक्स लगा देते थे। यही रीजन था कि मगध की जनता ना अपने रूलर से बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी, खुश नहीं थी। रूलर और रूल्ड के बीच में, यानी जनता और राजा के बीच में इस मतभेद का फायदा उठाया Mauryan Dynasty के फाउंडर चंद्रगुप्त मौर्य ने, और इसमें उनकी मदद किसके द्वारा की गई? चंद्रगुप्त के राजनीतिक गुरु चाणक्य ने। अब आप एक चीज सोच रहे होंगे कि सोलह Mahajanapada थे, उनमें से सिर्फ मगध ही क्यों जीत रहा था? दरअसल देखो इसके भी रीजंस थे। मुख्य रीजन था वहां की ज्योग्राफी, मगध की ज्योग्राफी जिसके बारे में हमने पहले भी बात की। मगध तीन तरफ से ना नदियों से घिरा हुआ था और चौथी तरफ से उसके प्रोटेक्शन के लिए खड़ा था विंध्याज, विंध्याज माउंटेन्स। मगध का फर्स्ट कैपिटल राजगिरी चारों तरफ से पहाड़ियों से घिरा हुआ था, जिसकी वजह से ना वहां पे पहुंचना बहुत कठिन था। मगध का दूसरा कैपिटल पाटलिपुत्र, ये भी दो नदियों के संगम पे था, जिससे कि ना आर्मी को इधर से उधर पहुंचाना काफी आसान था। सिर्फ इतना ही नहीं, राजगिरी के पास स्थित आयरन और कोपन के खदानों ने मगध रीजन पर चार चांद लगा दिए। जंग जीतने के लिए ना इनके पास ना हथियारों की कमी थी, आयरन और कॉपर से हथियार बना सकते थे, और ना ही हथियारों को चलाने के लिए सैनिकों की कमी थी। इनफैक्ट अगर हम दूसरे पावरफुल किंगडम जैसे अवंती की बात करें तो इनकी भी स्ट्रेंथ का रीजन था मध्य प्रदेश में मिले आयरन माइंस। मगध के रूलर्स को करीबन सौ साल लग गए अवंती को कैप्चर करने में। क्यों? क्योंकि उनके पास भी लोहे के खदान थे। मगध की कामयाबी के पीछे ना एक और रीजन था, आर्मी में एलिफेंट्स यानी हाथियों की भर्ती। मगध पहला ऐसा राज्य था जिसने हाथियों का इस्तेमाल किया जंग में। इससे इनके लिए ना बड़े बड़े किलों की दीवारों को तोड़ना, दरवाजों को तोड़ना या फिर कठिन रास्तों पर चलना, ये सब चीजें आसान हो गई। अगर देखो ग्रीक सोर्सेज की माने ना तो नंद एम्पायर के पास करीबन 6000 एलिफेंट्स थे। तो पॉइंट देखो साफ है, मगध एम्पायर ने हाथियों का इस्तेमाल किया। मगध एम्पायर में जो अलग अलग काबिल राजा आए, जैसे देखो बिंबिसार, अजात शत्रु या फिर महापद्म नंद, इन सब काबिल राजाओं ने हाथियों का बढ़िया ढंग से इस्तेमाल किया जंग जीतने के लिए। इसके बाद 321 बीसी में ना मगध रीजन का दारोमदार आया मौर्यन एम्पायर के ऊपर। Mauryan Dynasty हम जाने उससे पहले हम जल्दी से जानते हैं ईरानियन और मैसेडोनियन इन्वेजन को। देखो मगध राज्य ने ना भारत के नॉर्थ और ईस्ट एरियाज पे कब्जा करके इनको तो एकजुट कर दिया था, परंतु देखो नॉर्थ वेस्टर्न और आज का जो पाकिस्तान वाला रीजन है ना, यहाँ पर छोटे किंगडम्स जैसे कि कंबोज, गंधार और मद्रा, ये सब एक दूसरे से लड़ रहे थे और इसका फायदा उठाया ईरान के आर्केमेनियन रूलर्स ने। आर्केमेनिड एम्पायर की नींव रखी गई ईरान में। थोड़ा सा और आपको इसके बारे में बताऊं, 550 बीसी में आर्केमेनिड एम्पायर के फाउंडर साइरस ने भारत के गंधार रीजन पर अटैक करके आर्केमेनिड एम्पायर का पार्ट बना लिया। और ये मेंशन कहां पे है? ईरान में मिले बेहिस्तून इंस्क्रिप्शन में। इस समय देखो मगध में तो हर्यंक डायनेस्टी के राजा बिंबिसार का रूल था। 516 बीसी में साइरस के पोते यानी ग्रैंडसन डेरियस काफी ज्यादा एक्टिव थे और ताबड़तोड़ हमले कर रहे थे। इन्होंने ना इंडस रिवर के वेस्ट में स्थित पंजाब और सिंध रीजन को कैप्चर कर लिया। तो ये जो रीजन था ना पंजाब और सिंध रीजन, ये पर्शियन एम्पायर का सबसे ज्यादा उपजाऊ यानी फर्टाइल रीजन था। डेरियस के उत्तराधिकारी थे जेरेक्सिस, और देखो जेरेक्सिस के बाद ईरान की यानी पर्शिया की राजगद्दी पर बैठते हैं डेरियस सेकंड। अरबेला की लड़ाई में इनका सामना होता है Macedonian leader Alexander the Great से, जिसमें देखो डेरियस सेकंड को हार का सामना करना पड़ता है। अलेक्जेंडर की इच्छा उसे भारत की ओर ले आती है। हेरोडोटस, जिन्हें हम फादर ऑफ हिस्ट्री भी बोलते हैं, उन्होंने देखो अपनी किताब में ना भारत देश की खूब तारीफ की थी और यही रीजन था कि अलेक्जेंडर भारत को भी कैप्चर करने के लिए, भारत पर कब्जा करने के लिए चल पड़े। उस समय ना भारत का नॉर्थ वेस्टर्न रीजन छोटे छोटे किंगडम्स में, राज्यों में बटा हुआ था, आपस में लड़ाई भी चलती रहती थी। इस वजह से नॉर्थ वेस्टर्न रीजन को कैप्चर करना आसान था। अलेक्जेंडर खैबर पास से होते हुए तक्षशिला पहुंचते हैं। अलेक्जेंडर की आर्मी को देख के तक्षशिला के राजा अम्बी अपने घुटने टेक देते हैं और अलेक्जेंडर से हाथ मिला लेते हैं। जैसे ही अलेक्जेंडर झेलम नदी के पास पहुंचते हैं, उनका सामना होता है पौरव किंगडम के राजा पोरस से। राजा पोरस और अलेक्जेंडर के बीच भयंकर लड़ाई होती है, जिसे बैटल ऑफ हाइडस्पीस के नाम से जानते हैं, जिसमें राजा पोरस को हार का सामना करना पड़ता है। बट देखो राजा पोरस की बहादुरी देख अलेक्जेंडर काफी प्रभावित हुए और उन्हें उनका राज्य अलेक्जेंडर ने वापस लौटा दिया। झेलम नदी के किनारे राजा पोरस की बहादुरी देखने के बाद अलेक्जेंडर की आर्मी बढ़ती है मगध की तरफ। पर मगध में मौजूद धनानंद की आर्मी का खौफ अलेक्जेंडर की आर्मी को डीमोटिवेट कर देता है। अलेक्जेंडर की आर्मी पिछले 10 साल से लगातार लड़ाई लड़ रही थी, बहुत ज्यादा थक गई थी। जब अलेक्जेंडर की आर्मी ब्यास नदी पर पहुंचती है ना, तो मना कर देती है कि हम नहीं जाएंगे आगे, बहुत ज्यादा थक गए, 10 साल से लड़े जा रहे हैं, लड़े जा रहे हैं। और मगध की आर्मी का खौफ भी था, जिसके कारण देखो अलेक्जेंडर को ना वहीं से वापस लौटना पड़ता है और वापस लौटते वक्त भी अलेक्जेंडर छोटे मोटे किंगडम्स में लूट मचाकर जाते हैं, उन्हें काफी कमजोर कर गए थे और आगे जाके इसी कमजोरी का फायदा मिला Mauryan Dynasty को। अब आइए हम डिटेल से जानते हैं Mauryan Dynasty के बारे में। Mauryan Dynasty का टाइम पीरियड था 321 बीसी से बीसी तक और इस महान एम्पायर के फाउंडर थे चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त को ग्रीक राइटर्स सैंड्रोकोट्स भी बोलते थे। चंद्रगुप्त के एक बहुत ही प्रभावशाली एवं चतुर सहायक और सलाहकार थे चाणक्य। चाणक्य की राजनीतिक समझबूझ और उनकी स्ट्रेटेजीज की कहानियां आज भी हम सुनते हैं। चाणक्य को कौटिल्य या विष्णुगुप्त भी बोला जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम में ना नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट इंडिया का अधिकतर एरिया मौर्यन रूल के अंडर आ गया था। अलेक्जेंडर के एम्बेसडर और सिल्यूसिड एम्पायर के एम्परर सेल्यूकस निकेटर को हराकर चंद्रगुप्त अफगानिस्तान और बलूचिस्तान वाले एरियाज को भी मौर्यन एम्पायर का पार्ट बना लेते हैं। बिहार, ओडिशा, बंगाल और इवन दक्कन में भी मौर्यन एम्पायर का ही परचम लहरा रहा था। इतना सब हमें कहां से पता लगता है? उस समय लिखी गई काफी सारी बुक्स और इंस्क्रिप्शन से। जैसे कि देखो, कौटिल्य द्वारा लिखी गई अर्थशास्त्र हमें बताती है चंद्रगुप्त के प्रशासन और उस समय कानून व्यवस्था कैसी थी, इन सब चीजों के बारे में। अर्थव्यवस्था को 1905 में रीडिस्कवर किया गया और डेसिफर किया गया संस्कृत स्कॉलर रुद्रपटन समाशास्त्री के द्वारा। इसके अलावा विशाखादत्त द्वारा लिखित मुद्रा राक्षस जो बुक है, इस बुक से हमें पता लगता है कैसे चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश का खात्मा किया। देखो वैसे तो ये जो बुक है ना मुद्रा राक्षस, ये बुक गुप्ता डायनेस्टी के रूल के दौरान लिखी गई थी, बट देखो मौर्यन एम्पायर के बारे में भी ये बुक हमें बहुत कुछ बताती है। एक और इंपॉर्टेंट बुक है मेगास्थनीज के द्वारा लिखी गई इंडिका बुक। इस बुक से भी हमें पता लगता है कि मौर्यन टाइम के दौरान इकोनॉमिक और सोशल कंडीशंस कैसी थी। दरअसल देखो जो मेगास्थनीज थे ना, ये चंद्रगुप्त की कोर्ट में आए एक ग्रीक एम्बेसडर थे और किन्होंने भेजा था इनको चंद्रगुप्त मौर्य की कोर्ट में? इनको भेजा था सेल्यूकस निकेटर ने। मेगास्थनीज देखो अपनी बुक इंडिका में हमें बताते हैं कि मौर्यन आर्मी बहुत बड़ी थी जिसमें बहुत सारे हाथी और बहुत सारे घोड़े भी थे। मेगास्थनीज की जो बुक है ना, इसमें लिखा हुआ है भारत उस समय आर्थिक तौर पे काफी ज्यादा स्ट्रोंग था। मेगास्थनीज से हमें यह भी पता चलता है कि मौर्यन किंग को सलाह देने के लिए एक काउंसिल हुआ करती थी। Mauryan Administration की बात आगे वीडियो में हम डिटेल से करेंगे। वैसे देखो जैन मुनि भद्रबाहु से प्रभावित होकर चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म को अपना लेते हैं और अपना सारा घरेलू जीवन छोड़कर, जो भी उनका घरेलू जीवन था उसको वो छोड़ के कर्नाटक के प्रसिद्ध जैन साइट श्रवण बेलगोला में अपने आखिरी दिन बिताते हैं। फाइनली इनकी डेथ सल्लेखन से होती है। सल्लेखन देखो एक जैन प्रथा है जिसमें इंसान खान पान छोड़ देता है और भूख की वजह से उसकी डेथ हो जाती है। इस पर यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था। चंद्रगुप्त के बाद मौर्यन एम्पायर की गद्दी पर आते हैं उनके बेटे बिंदुसार। इनका टाइम पीरियड था 298 बीसी से लेके 273 बीसी तक। बिंदुसार ने मौर्यन एम्पायर को बढ़ाने के लिए एक बहुत ही एग्रेसिव स्ट्रेटेजी अपनाई। ग्रीक हिस्टोरियन एथेनिकस ने बिंदुसार को अमित्रोचेट्स बोला है, जिसको संस्कृत में बोलते हैं अमित्रघात। अमित्रघात का मतलब होता है शत्रुओं का वध करने वाला, एनिमीज को मारने वाला। बिंदुसार के काल में साउथ इंडिया के भी कुछ राज्य मौर्यन एम्पायर का हिस्सा बन चुके थे। बिंदुसार के समय सीरियन किंग एंटियोकस फर्स्ट ने अपने एम्बेसडर डायमेकस को भारत भेजा था। बिंदुसार देखो बौद्ध धर्म की आजीविक सेक्ट के फॉलोअर थे और बिंदुसार की डेथ के बाद उनके बेटों के बीच ना राजगद्दी हासिल करने के लिए एक जंग छिड़ गई। बेटों में आपस में लड़ाई स्टार्ट हो गई। ग्रीक इतिहासकारों की माने तो अशोका ने मौर्य गद्दी पाने के लिए अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या कर दी थी। अब ये बात देखो कितनी सच है ये तो बता पाना मुश्किल है, पर देखो एक बात तो तय थी, अब भारत को मौर्यन एम्पायर का सबसे काबिल राजा मिलने वाला था द ग्रेट अशोक। अशोक का टाइम पीरियड रहा 273 बीसी से लेके 232 बीसी और इस पीरियड में भारत का अधिकतर एरिया यानी अफगानिस्तान से लेकर साउथ में कर्नाटक तक मौर्यन रूल के अंडर ही हुआ करता था। अपने राज के आठवें साल में यानी कि 261 बीसी में अशोक इवन कलिंग राज्य पर भी प्रहार करके अटैक करके उसको मौर्यन एम्पायर में शामिल कर लेते हैं। अशोक के थर्टीन रॉक एडिक्ट में कलिंग वार के बारे में लिखा गया है। अशोक की इस मार धाड़ करके दूसरे राज्यों को हराने वाली पॉलिसी को बोला गया भेरी घोष यानी कि ड्रम ऑफ वार। पर देखो कलिंग युद्ध में हुए ब्लड शेड को देखकर बहुत खून बहा था कलिंग युद्ध में, तो इस रक्तपात को देखकर सम्राट अशोक विचलित हो जाते हैं और ये उनके जीवन का एक बहुत ऐतिहासिक पड़ाव साबित होता है। कलिंग युद्ध के बाद अशोक शांति के लिए बौद्ध धर्म की ओर देखते हैं। बौद्ध भिक्षु उपगुप्त के प्रभाव में आकर अशोक बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं और बौद्ध धर्म अपनाने के बाद अशोक भेरी घोष को त्याग धम्म घोष यानी धर्म की राह पर चल पड़ते हैं। देखो वैसे बौद्ध ग्रंथ महावंश की माने तो अशोक को बौद्ध धर्म में निग्रोध नाम के भिक्षु ने परिवर्तित किया था यानी कन्वर्ट किया था, पर अशोक वंदन के हिसाब से अशोक को कन्वर्ट किया था उपगुप्त ने। आइए अब हम देखते हैं अशोक को द ग्रेट अशोक क्यों बोलते हैं। देखो मौर्यन साम्राज्य की स्थापना और विस्तार का श्रेय तो चंद्रगुप्त और बिंदुसार को जाता है, लेकिन फिर भी द ग्रेट कहलाए अशोक, ऐसा क्यों? सोचकर देखिए, एक राजा जिसके पास भारत की सबसे स्ट्रॉन्ग आर्मी थी, भारत का 80% एरिया उसके कंट्रोल में था, वो चाहता तो बाकी बचे हुए किंगडम्स को भी आसानी से हरा देता, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि वो धर्म के राह पर चल के अपना नाम इतिहास के सबसे अच्छे राजा के तौर पर दर्ज करवाता है। इसीलिए द ग्रेट अशोक को हम प्रियदर्शी या फिर देवनाम प्रिय नाम से भी जानते हैं। अशोक की धम्म नीति सदियों सदियों के लिए शांति का प्रतीक बनी और इस धम्म नीति को फैलाने के लिए अशोक ने कई सारे मेथड्स अपनाए, जैसे कि रॉक एडिक्ट्स यानी कि शिलालेख, इंस्क्रिप्शंस या फिर पिलर एडिक्ट्स, जगह जगह पर यह सब इस्टेब्लिश करवाए और इन पर अपना मैसेज दर्ज करवाया। अशोक के रॉक एडिक्ट्स को ना मेजर और माइनर रॉक एडिक्ट्स में डिवाइड किया गया है, जो हमें बौद्ध धर्म के बारे में काफी कुछ बताते हैं। जैसे कि अशोक की आठवीं मेजर रॉक एडिक्ट से हमें पता चलता है अशोक धम्म यात्रा के लिए लोगों को प्रेरित करते थे। अशोक द्वारा इस्टेब्लिश करवाए गए इंस्क्रिप्शंस को डिकोड करने का क्रेडिट जेम्स प्रिंसेप को जाता है। चलिए देखते हैं अशोक के रॉक एडिक्ट्स की लोकेशन, जिसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। पहला है आज के अफगानिस्तान में स्थित कंधार इंस्क्रिप्शन। ये इंस्क्रिप्शन ना बाइलिंगुअल है, यानी कि इसे दो लैंग्वेजेस में लिखा गया है, एक ग्रीक और दूसरा प्राकृत। इसके बाद मानसेहरा और सबाजगढ़ी इंस्क्रिप्शंस, ये दोनों देखो आज के समय के पाकिस्तान में है, इन्हें खरोष्ठी लिपि में लिखा गया है।
फिर आता है उत्तराखंड में स्थित कालसी इंस्क्रिप्शन, जो लिखा गया है पाली लैंग्वेज में और लिपि है ब्राह्मी। कालसी इंस्क्रिप्शन हमें ग्रीस के हेलेनिस्टिक एम्पायर के बारे में बहुत सारी जानकारी देता है और यह भी कंफर्म करता है कि ग्रीस के साथ ना अशोक के अच्छे संबंध थे। इस इंस्क्रिप्शन से हमें यह भी पता लगता है कैसे बौद्ध धर्म अपनाने के बाद अशोक अहिंसा और प्रेम की राह पर चलने लगे, यानी लव एंड नॉन वायलेंस। इसके बाद गुजरात में हमें मिलता है Girnar rock edict. Girnar rock edict Junagadh inscription का ही हिस्सा है। नेक्स्ट महाराष्ट्र के पालघर रीजन में मिलता है सोपारा रॉक एडिक्ट और कर्नाटक में मिलता है सन्नाती एडिक्ट। ओडिशा में मिलता है धोली इंस्क्रिप्शन। धोली का महत्व देखो इसलिए है क्योंकि इससे कलिंग वार के बाद शांति प्रतीक के तौर पर स्थापित किया गया था, मतलब पीस के सिंबल के तौर पर इसे स्टैब्लिश किया गया था कलिंग युद्ध के बाद। धोली से थोड़ा आगे जाकर ओडिशा के गंजम डिस्ट्रिक्ट में मिलता है जोगड़ा इंस्क्रिप्शन। फिर आंध्र प्रदेश में हमें मिला एरागुड़ी रॉक एडिक्ट। इसके अलावा जगह जगह मिले हुए इंस्क्रिप्शन हमें अशोक के बारे में काफी कुछ बताते हैं। जैसे देखो लुम्बिनी में मिले रुमंडी इंस्क्रिप्शन हमें बताता है अशोक महात्मा बुद्ध के जन्म स्थल लुम्बिनी से ना कम टैक्स लेते थे, मतलब लुम्बिनी में जो लोग रहते थे ना, यहाँ से राजा अशोक के द्वारा कम टैक्स लिया जाता था। वहीं मास्की इंस्क्रिप्शन से हमें पता लगता है अशोक खुद को देवनाम प्रिय प्रियदर्शी बुलाते थे। देवनाम प्रिय का अर्थ है देवताओं का प्रिय यानी देवताओं का प्यारा, और इसका प्रयोग ना अक्सर अशोक द्वारा प्रियदर्शी टाइटल के साथ किया जाता था। प्रियदर्शी टाइटल मतलब वो पर्सन जो दूसरों के साथ दयापूर्ण व्यवहार करता है, मतलब जिसका बिहेवियर कंपैशनेट है दूसरों के साथ में। तो पूरा टाइटल देवनाम प्रिय प्रियदर्शी। कर्नाटक में मिले कंगन हली इंस्क्रिप्शन में अशोक के लिए अक्षोकरायो शब्द का इस्तेमाल किया गया है। इवन देखो बुद्धिज्म को बढ़ावा देने के लिए अशोक ने ढेरों स्तूप यानी कि ब्यूरियल माउंट्स की भी स्थापना की, जैसे कि मध्य प्रदेश पे स्थित सांची स्तूप अशोक ने थर्ड सेंचुरी में बनवाया था। सांची स्तूप को 1989 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का साइट का भी दर्जा दिया गया है। महात्मा बुद्ध के पहले सेरमन को कोमेमोरेट करने के लिए अशोक ने बनवाया सारनाथ पिलर, जिसे हम अशोकन पिलर भी कहते हैं। आजाद भारत में अशोकन पिलर का कैपिटल जो है वो हमारा नेशनल एम्बलम भी है। इसके अलावा देखो अशोक के राज्य परिषद में धम्म महामात्रास भी थे, जो अशोक की धम्म पॉलिसीज को दूर देशों तक पहुंचाते थे। इन धम्म महामात्रास में एक इंपॉर्टेंट नाम है अशोक के बेटे महेंद्र। इवन एक और भी इंपॉर्टेंट नाम है उनकी बेटी संघमित्रा का। ये दोनों राजा अशोक के कहने पर बौद्ध धर्म को फैलाने के लिए श्रीलंका जाते हैं और इस बात का मेंशन एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट महावंश में भी है। महावंश जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट है उसमें इस बात का जिक्र है। अशोक देखो बौद्ध धर्म को फैलाने के लिए ना बहुत कुछ करते हैं, काफी सारे स्टेप्स लेते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि महात्मा बुद्ध की तरह अशोक भी अपने राज्य को त्याग देते हैं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं। इवन कलिंग युद्ध उन्होंने जीता और युद्ध जीतने के बाद उन्हें बुरा भी लगा क्योंकि युद्ध के दौरान बहुत ज्यादा ब्लड शेड हुआ था, रक्तपात हुआ था, खून खराबा हुआ था। लेकिन एक चीज याद रखना, उन्होंने बावजूद इसके कलिंग को वापस करने की बात कभी नहीं की। इनफैक्ट आर्मी की पोजीशन भी वैसे की वैसी ही थी, ऐसा नहीं कि उन्होंने आर्मी को डिसबैंड कर दिया, नहीं, सब कुछ सेम था, बस द ग्रेट अशोक बेरी घोषा छोड़ धर्म घोष की तरफ मुड़ गए थे। सम्राट अशोक के बाद मौर्यन एम्पायर दो पार्ट्स में बट गया था। वेस्टर्न पार्ट को अशोक के बेटे कुणाल संभालते हैं और मौर्यन साम्राज्य का ईस्टर्न पार्ट ये संभाला जाता है अशोक के पोते यानी कि ग्रैंडसन दशरथ के द्वारा। मौर्यन एम्पायर का नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ये देखो बैक्टीरियल इन्वेजन के कारण ना काफी कमजोर पड़ जाता है और इसका फायदा उठाया किसने? मौर्यन एम्पायर के ही आर्मी चीफ पुष्यमित्र शुंग ने। 185 बीसी के आसपास पुष्यमित्र शुंग ने आर्मी परेड के दौरान अपने राजा और लास्ट मौर्यन किंग बृहद्रथ की हत्या कर दी और इसी के साथ शुंग राजवंश की, शुंग डायनेस्टी की नींव पड़ती है। इससे पहले कि शुंग डायनेस्टी की बात करें, हम Mauryan Administration के बारे में जान लेते हैं। चाणक्य की बुक अर्थशास्त्र के हिसाब से किसी भी आइडियल किंगडम के ना सात मेन पिलर्स होते हैं, जिसे चाणक्य बोलते हैं सप्तांग। जैसे कि पहला है स्वामी यानी कि किंग, दूसरा अमात्य यानी कि मिनिस्टर, तीसरा है जनपद मतलब कि टेरिटरी या वहां के लोग, चौथा है दुर्ग यानी कि कैपिटल राजधानी, नेक्स्ट आता है कोष मतलब ट्रेजर, फिर आता है दंड मतलब पनिशमेंट यानी कि सजा, और सबसे लास्ट में है मित्र मतलब दोस्त। तो ये सात पिलर्स हैं जिसको चाणक्य बोलते हैं सप्तांग। चाणक्य ये कहते हैं किसी भी राष्ट्र को सफल बनाने के लिए इन सात पिलर्स का होना बहुत जरूरी है और इन सात पिलर्स को संगठित रखने के लिए एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन। और देखो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की जहां डोर रहती थी मौर्यन किंग्स के पास में, लेकिन किंग्स को सलाह देने के लिए, एडवाइस देने के लिए उनके पास एक पूरी की पूरी मंत्री परिषद हुआ करती थी यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। मंत्री परिषद के मेन मेंबर्स ये सब लोग हुआ करते थे, जैसे युवराज, पुरोहित या सेनापति। पहला युवराज मतलब कि क्राउन प्रिंस जो ज्यादातर राजा की फैमिली से ही होते थे। पुरोहित मतलब चीफ प्रीस्ट जो राजाओं को धार्मिक मामलों में एडवाइस दिया करते थे। और लास्ट में सेनापति मतलब कमांडर इन चीफ जिसके पास आर्मी की जिम्मेदारी हुआ करती थी। परिषद में यानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में कुछ और इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स भी हुआ करते थे, जैसे देखो सन्निधाता। सन्निधाता मतलब चीफ ट्रेजरी ऑफिसर जो कि खजाने की देखभाल किया करते थे। इसके बाद नेक्स्ट समाहर्ता। समाहर्ता ये रेवेन्यू कलेक्टर थे यानी कि राज्य के लोगों से टैक्स इकट्ठा किया करते थे। नेक्स्ट है शुल्काध्यक्ष, इनका काम था टोल कलेक्ट करना। इसके बाद नेक्स्ट संस्थाध्यक्ष। संस्थाध्यक्ष क्या करते थे? ये मार्केटिंग डिपार्टमेंट देखा करते थे। नेक्स्ट राजुकास। राजुकास इनका काम पटवारी जैसा था कुछ कुछ, ये जमीनों का सर्वेक्षण करते थे। नेक्स्ट सीताध्यक्ष। सीताध्यक्ष इनका काम था खेती वगैरह देखना यानी एग्रीकल्चर। नेक्स्ट धम्म महामात्र। धम्म महामात्र ये पोस्ट अशोक ने बौद्ध धर्म फैलाने एवं आम आदमी की जरूरतों का ख्याल रखने के लिए स्पेशली बनाई थी। इस पर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकती है। देखो गोरखपुर में मिले सोहगोरा कॉपर प्लेट, ये बांग्लादेश का महास्थाना इंस्क्रिप्शन। ये देखो हमें बताते हैं कि मौर्यन समय में किस प्रकार से मौर्यन एम्पायर के द्वारा जनता के हित में राहत कार्य करवाए गए थे। गुजरात का फेमस जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन, ये इंस्क्रिप्शन यानी शिलालेख हमें बताता है चंद्रगुप्त द्वारा जनता के हित में बनवाई गई सुदर्शन लेख के बारे में।
मौर्यन एम्पायर में ना सिविल और क्रिमिनल कोर्ट दोनों अलग अलग थे। सिविल कोर्ट को बोला जाता था धर्म स्थियास और यहाँ के चीफ जस्टिस को व्यवहारिक। इसके अलावा क्रिमिनल कोर्ट को बोला जाता था कंटक शोधन और यहाँ के चीफ जस्टिस को बोला जाता था परदेष्ठा। पूरा राज्य डिवाइडेड था प्रोविंसेस, डिस्ट्रिक्ट्स और विलेजेस के बीच में। सबसे बड़ा होता था चक्र यानी कि प्रोविंस, जिसके इंचार्ज हुआ करते थे राष्ट्रपाल। एक चक्र बना होता था आहार या विषय से यानी कि डिस्ट्रिक्ट, और इनके इंचार्ज को बोलते थे परदेशिक। इनका रोल आज के जिला मजिस्ट्रेट जैसा ही था, यानी डीएम डीसी जो आज के समय में जो आप बनना चाहते हो ना, उसी की तरह इनका रोल था। याद कर लीजिए, परदेशिक आपको बनना है परदेशिक। डिस्ट्रिक्ट बना होता था ग्राम से यानी कि गांव से, और ये ग्रामिक के संरक्षण में होता था, यानी गांव के इंचार्ज हुआ करते थे ग्रामिक। इसके बाद दस दस गांव का ना एक ग्रुप बना दिया जाता था और दस गांव के एक ग्रुप को बोला जाता था संग्रहण। संग्रहण के हेड हुआ करते थे गोप। समझ गए, दस गांव का ग्रुप, उसका नाम रख दिया संग्रहण और उसके हेड को बोला जाता था गोप। मौर्यंस की अर्बन सिटीज यानी कि नगर पालिका चलती थी छह कमेटियों की मदद से। सबसे पहली कमेटी इंडस्ट्री या क्राफ्ट कमेटी, दूसरे नंबर पे फॉरेन कमेटी, तीसरे नंबर पे registration of birth and death committee जैसे कि आज का सेंसस डिपार्टमेंट है, चौथे नंबर पे ट्रेड एंड कॉमर्स कमेटी, पांचवें नंबर पे एक कमेटी डेडिकेटेड थी मैन्युफैक्चर्ड गुड्स की क्वालिटी चेक करने के लिए, ऐसा तो नहीं कि नकली सामान तैयार हो रहा है, मैन्युफैक्चर हो रहा है। और सबसे लास्ट कमेटी हुआ करती थी सेल्स होने पर टैक्स कलेक्ट करने के लिए, सेल्स टैक्स लगता था और उसको कलेक्ट करने के लिए छठी कमेटी। उस समय जो चीजें बिकती थी ना उस पर दस परसेंट सेल्स टैक्स लगा करता था, दस परसेंट। आज के समय में जैसे जीएसटी है उस समय सेल्स टैक्स हुआ करता था दस परसेंट। वैसे देखो पूरा मौर्यन एम्पायर पांच भागों में डिवाइडेड था। नॉर्थ में था उत्तर पथ जिसकी कैपिटल हुआ करती थी तक्षशिला, वेस्ट में था अवंती पथ जिसकी कैपिटल थी उज्जैनी, साउथ में था दक्षिण पथ जिसकी कैपिटल थी सुवर्णगिरी, सेंटर में था मगध जिसकी कैपिटल हुआ करती थी पाटलिपुत्र, और सबसे लास्ट में ईस्ट में था कलिंग जिसकी कैपिटल हुआ करती थी तोसली। अब हम बात करेंगे इसके बाद मौर्यन आर्मी की। मेगस्थनीज हो या फिर विशाखादत्त, इन सभी ने अपनी बुक्स में मौर्यन आर्मी की काफी ज्यादा तारीफ की है। चाणक्य की अर्थशास्त्र बुक कहती है मौर्यन आर्मी चार पार्ट्स में डिवाइडेड थी। सबसे पहले इन्फेंट्री यानी कि पैदल सैनिक जिनके कमांडिंग अधिकारी को ना पात्याध्यक्ष कहते थे। दूसरा था कैवलरी यानी कि घुड़सवार जिनके कमांडिंग अधिकारी को अश्वाध्यक्ष बोलते थे। इसके बाद तीसरे नंबर पे चैरियट्स यानी रथ पर चलने वाले, इनके कमांडिंग अधिकारी को कहते थे रथाध्यक्ष। और अंतिम विभाग था एलिफेंट्स या फिर कहें हाथी चालकों का, जिनके कमांडिंग ऑफिसर को हस्ताध्यक्ष कहा करते थे। देखो मेगस्थनीज के रिकॉर्ड्स में ना मौर्यन आर्मी के बारे में बताया गया है कि इनके पास छह लाख इन्फेंट्री, तीस हजार कैवलरी, आठ हजार चैरियट्स और नौ हजार एलिफेंट्स थे। इतनी बड़ी आर्मी उस समय किसी दूसरे राज्य के पास नहीं थी। अर्थशास्त्र की बुक में देखो इस बात का भी जिक्र है कि कैसे मौर्यन एम्पायर के दौरान राजा जासूसी करवाया करते थे, किस प्रकार से मौर्यंस ने पूरा एक जासूसों का नेटवर्क खड़ा किया। स्पाई डिपार्टमेंट के हेड को कहा जाता था महामात्य पासर्प। जो स्थायी या फिर स्टेशनरी सीक्रेट एजेंट्स हुआ करते थे ना, उनको गुड़ पुरुषास या फिर संस्थान बोलते थे। इसके अलावा touring secret agents Pathan type के, जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते थे और जासूसी करते थे, उन्हें बोला जाता था संचरस। इसके बाद देखो मौर्यन सोसाइटी को भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। मौर्यंस कौन से वर्ण से आते थे ये तो देखो बता पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि पुराण के हिसाब से मौर्यंस शूद्र वर्ण से थे, पर जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में इन्हें वैश्य कहा गया है। वहीं कुछ बुद्धिस्ट टेक्स्ट ऐसे हैं जिनमें इनको क्षत्रिय भी बोला गया है। लेकिन देखो क्या फर्क पड़ता है मौर्यंस किस वर्ण से संबंध रखते थे। बट हाँ, एक बात जरूर है, मौर्यन रूलर्स की जो सोच थी ना काफी एडवांस थी। जैसे कि देखो मौर्यन सोसाइटी में ना वुमन की पोजीशन काफी अच्छी थी। महिलाओं को डिवोर्स यानी कि तलाक लेने के बाद फिर से शादी करने का पूरा पूरा हक था। इवन वुमन को राजा के पर्सनल बॉडीगार्ड या फिर जासूस के तौर पर भी अपॉइंट किया जाता था। मेगास्थनीज की माने तो मौर्यन सोसाइटी में स्लेवरी यानी कि गुलामी नहीं थी। अर्थशास्त्र की बुक में देखो इस बात का भी जिक्र है कि कैसे मौर्यन एम्पायर के दौरान राजा जासूसी करवाया करते थे, किस प्रकार से मौर्यंस ने पूरा एक जासूसों का नेटवर्क खड़ा किया। स्पाई डिपार्टमेंट के हेड को कहा जाता था महामात्य पासर्प। जो स्थायी या फिर स्टेशनरी सीक्रेट एजेंट्स हुआ करते थे ना, उनको गुड़ पुरुषास या फिर संस्थान बोलते थे। इसके अलावा touring secret agents Pathan type के, जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते थे और जासूसी करते थे, उन्हें बोला जाता था संचरस। इसके बाद देखो मौर्यन सोसाइटी को भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। मौर्यंस कौन से वर्ण से आते थे ये तो देखो बता पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि पुराण के हिसाब से मौर्यंस शूद्र वर्ण से थे, पर जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में इन्हें वैश्य कहा गया है। वहीं कुछ बुद्धिस्ट टेक्स्ट ऐसे हैं जिनमें इनको क्षत्रिय भी बोला गया है। लेकिन देखो क्या फर्क पड़ता है मौर्यंस किस वर्ण से संबंध रखते थे। बट हाँ, एक बात जरूर है, मौर्यन रूलर्स की जो सोच थी ना काफी एडवांस थी। जैसे कि देखो मौर्यन सोसाइटी में ना वुमन की पोजीशन काफी अच्छी थी। महिलाओं को डिवोर्स यानी कि तलाक लेने के बाद फिर से शादी करने का पूरा पूरा हक था। इवन वुमन को राजा के पर्सनल बॉडीगार्ड या फिर जासूस के तौर पर भी अपॉइंट किया जाता था। मेगास्थनीज की माने तो मौर्यन सोसाइटी में स्लेवरी यानी कि गुलामी नहीं थी। पर देखो कुछ और हिंदी लिटरेचर में स्लेवरी की बात कही गई है। मौर्यंस के बाद नॉर्थ या सेंट्रल इंडिया में आते हैं सुंग, कन्नव या फिर सतवाहन। सबकी हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं Sunga Dynasty की। Mauryan Dynasty के आखिरी रूलर बृहद्रथ की हत्या कर पुष्यमित्र शुंग राजवंश की यानी Sunga Dynasty की नींव रखते हैं। Sunga Dynasty का जो टाइम पीरियड है वो 185 बीसी से 73 बीसी तक का था और इनकी कैपिटल विदिशा थी, जो आज हमें मध्य प्रदेश में मिलती है। पुष्यमित्र शुंग ना एक पक्के हिंदू थे। ऐसा बोलते हैं कि वो बौद्ध धर्म को थोड़ा सा ना ना पसंद करते थे। जैसा कि अशोक वादान बुक में लिखा है कि पुष्यमित्र सांची स्तूप को ना तोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन देखो बहुत सारे दूसरे सोर्सेज से यह भी पता लगता है कि पुष्यमित्र ने सांची और भरहुत दोनों स्तूपों को रिपेयर करवाया था। पुष्यमित्र ने दो अश्वमेध यज्ञ भी परफॉर्म किए थे और इन अश्वमेध यज्ञों में पंडित थे फेमस संस्कृत स्कॉलर पतंजलि। पुष्यमित्र शुंग ने अपनी टेरिटरी को बैक्टीरिया एम्पायर यानी कि अफगानिस्तान से आए ग्रीक इन्वेडर से भी बचाया। ग्रीक इन्वेजन के बारे में हम आगे वीडियो में देखेंगे। पुष्यमित्र के बाद शुंग डायनेस्टी के गद्दी पर आए उनके बेटे अग्निमित्र। अग्निमित्र को हम कालिदास द्वारा लिखी गई लव स्टोरी मालविकाग्निमित्र से भी जानते हैं। शुंग डायनेस्टी में लिखी गई इस स्टोरी के हीरो शुंग डायनेस्टी के राजा अग्निमित्र थे। अग्निमित्र के सक्सेसर्स जैसे कि देखो वासुमित्र, वज्रमित्र या फिर भागभद्र शुंग, ये सब राजा ना शुंग डायनेस्टी की बागडोर ठीक ढंग से नहीं संभाल पाए और शुंग डायनेस्टी के आखिरी रूलर देवभूति की हत्या खुद उनके मंत्री ने कर दी। उस मंत्री का नाम था वासुदेव। और ये बात हमें पता लगती है कहां से? बाण भट्ट द्वारा लिखी गई हर्षचरित किताब से। 73 बीसी में शुरू हुआ कण्व डायनेस्टी का रूल, जिसके फाउंडर थे वासुदेव कण्व और इनका कैपिटल था पाटलिपुत्र। कण्व डायनेस्टी का रूल तो सिर्फ 45 सालों के लिए रहा। वासुदेव के सक्सेसर्स जैसे भूमिमित्र, नारायण या सुशर्मन कण्व डायनेस्टी को आगे नहीं बढ़ा पाए। कण्व डायनेस्टी को रिप्लेस किया साउथ में तो देखो सातवाहन डायनेस्टी ने और नॉर्थ में मित्र डायनेस्टी ने। शुंग या फिर देखो कण्व डायनेस्टी का पीरियड भी ना भारतीय सिविलाइजेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बताए रास्तों पर चलना आम आदमी के लिए थोड़ा कठिन साबित हो रहा था। कई प्रिंसिपल्स बौद्ध धर्म के और जैन धर्म के बहुत ज्यादा डिफिकल्ट थे और इसका फायदा उठा के हिंदू धर्म ने समाज में फिर से अपनी जगह बना ली और शुंग या कण्व डायनेस्टी ने इस चीज में पूरा साथ दिया। अब हम बात करें सातवाहन की। Mauryan Dynasty को सेंट्रल इंडिया और साउथ में रिप्लेस किया गया सातवाहनों के द्वारा। सातवाहन को भारतीय पुराणों में आंध्राज भी बोला गया है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सातवाहन डायनेस्टी की नींव किसने रखी थी? राजा सिमुका ने 100 बीसी में सातवाहन डायनेस्टी की नींव रखी थी और इनका कैपिटल था प्रतिष्ठान, जो आज हमें महाराष्ट्र के औरंगाबाद रीजन में मिलता है। सातवाहन एम्पायर आज के आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात और मध्य प्रदेश के कुछ पार्ट्स में फैला हुआ था। महाराष्ट्र में मिली नानाघाट इंस्क्रिप्शन में हमें सातवाहन डायनेस्टी के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलता है। राजा सिमुका के बाद सातवाहन डायनेस्टी की कमान संभाली सातकर्णी फर्स्ट ने। इनके रूल के दौरान ना सातवाहन एम्पायर की बाउंड्री कलिंग तक पहुंच गई। नानेघाट इंस्क्रिप्शन में इन्हें दक्षिण पथपति बोला गया है, मतलब कि lord of the Deccan. Hathi Gumpha inscription में भी सातकर्णी फर्स्ट की बात की गई है। इनके बाद आते हैं सातकर्णी सेकंड। ये जो थे ये देखो शुंग डायनेस्टी से मालवा रीजन छीन लेते हैं। इन्हें याद किया जाता है, इन्होंने सांची स्तूप में गेटवे बनवाया था। सातकर्णी सेकंड को सक्सीड किया सातवाहन डायनेस्टी के सबसे पढ़े लिखे रूलर ने। इनका नाम था हाला। हाला देखो लिटरेचर में बहुत इंटरेस्ट रखते थे। इन्होंने एक बुक भी लिखी जिसका नाम था गाहा सतसाई, जो देखो प्राकृत लैंग्वेज में लिखी गई पोएम्स का एक प्रकार से कंपाइलेशन है। वृत्त कथा के राइटर गुणाढ्य सातवाहन रूलर हाला के कंटेम्प्रेरी थे। हाला को सक्सीड किया शिवस्वती ने। हाला और शिवस्वती थोड़े देखो वीक रूलर्स थे और इसका फायदा उठाया गया शक रूलर्स ने, इंग्लिश में बोलेंगे साकाज। इस दौरान देखो सातवाहन का कैप्चर किया गया मालवा रीजन शक रूलर्स वापस से ले गए। दरअसल रोमन ट्रेड ने ना भारत के वेस्टर्न कोस्ट की इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा बढ़ा दी थी, जिसके कारण एक तरफ शक डायनेस्टी, दूसरी तरफ सातवाहन डायनेस्टी, दोनों के बीच में हमेशा लड़ाई चलती रहती थी। शक रूलर नहपान के रीन में आए सातवाहन के सबसे काबिल रूलर गौतमीपुत्र सातकर्णी, जिन्होंने सातवाहन डायनेस्टी की बागडोर संभाली। सातकर्णी शक रूलर नहपान को हराकर अपनी खोई हुई टेरिटरीज वापस ले लेते हैं और सातकर्णी की ये उपलब्धि हमें पता लगती है नासिक प्रशस्ति से, जिसको उनकी माता गौतमी बालाश्री ने उत्कीर्ण यानी कि इनग्रेव्ड कराया था। गौतमीपुत्र सातकर्णी को हम एक ब्राह्मण भी बोलते हैं, मतलब द यूनिक ब्राह्मण। सातकर्णी के सक्सेसर थे उनके पुत्र वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी और इनको सक्सीड किया गया वशिष्ठी पुत्र सातकर्णी ने। वशिष्ठी पुत्र सातकर्णी की शादी शक रूलर रुद्रदमन की बेटी के साथ होती है। पर देखो इस मैट्रिमोनियल अलायंस के बाद भी यानी वैवाहिक गठबंधन के बाद भी रुद्रदमन सातवाहन पे अटैक कर मालवा और कोंकण रीजन उनसे हथिया लेते हैं। वशिष्ठ पुत्र सातकर्णी को सक्सीड किया शिव स्कंद सातकर्णी ने। इनके रूल में कुछ खास नहीं हुआ। शिव स्कंद सातकर्णी को सक्सीड किया सातवाहन रूल के एक और ग्रेट रूलर यज्ञश्री सातकर्णी ने। यज्ञ सातकर्णी एक बार फिर मालवा और कोंकण रीजन को सातवाहन एम्पायर का पार्ट बना लेते हैं और इनके कोइंस में हमें शिप्स की मोहर मिलती है, जिससे यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि इनके टाइम पीरियड में नौसेना यानी नेवल पावर हुआ करती थी। सातवाहन डायनेस्टी के लास्ट रूलर थे पुलमावी फोर्थ और इनके बाद तो सातवाहन एम्पायर छोटे छोटे किंगडम्स में बट गया था। इसके बाद अब हम देखेंगे सातवाहन के कुछ सोशल और एडमिनिस्ट्रेटिव फीचर्स को। सातवाहन रूलर्स ना हिंदू धर्म को मानते थे, तो वैदिक टाइम में जो रिचुअल्स फॉलो किए जाते थे ना, जैसे अश्वमेध यज्ञ या फिर राजसूय या फिर वाजपेय जैसे रिचुअल्स, इनको सातवाहन रूलर्स के द्वारा फॉलो किया जाने लगा। सातवाहन पहली ऐसी रूलिंग डायनेस्टी थी जिसने ब्राह्मणों को अपनी जमीनें दान में दी थी। इससे पहले लैंड ग्रांट सिर्फ बौद्ध या फिर जैन मॉन्क्स को दिए जाते थे। हिंदू धर्म के साथ साथ सातवाहन रूलर्स बौद्ध धर्म को भी प्रमोट करते थे, जैसे कि देखो नासिक, कानेरी या कार्ले में मिले चैत्य या विहार, ये सब सातवाहन टाइम में बनाए गए थे। ऐसा मानना है कि आंध्र प्रदेश में स्थित अमरावती स्तूप भी सातवाहन टाइम पीरियड में ही बनवाया गया था। सातवाहन की कोर्ट लैंग्वेज प्राकृत थी, जिसे ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा जाता था। सातवाहन टाइम्स में वुमन की पोजीशन काफी अच्छी थी। इनकी सोसाइटी मेट्रोनाइमिक थी, मतलब मातृवंशीय, यानी कि बेटों के नाम के आगे उनकी माँ का नाम लगता था। जैसे गौतमीपुत्र सातकर्णी की माता का नाम था गौतमी। पर राजगद्दी हमेशा देखो मेल्स यानी बेटों को ही दी जाती थी, मतलब सोसाइटी पैट्रियार्कल ही थी। सातवाहन टाइम्स में ज्यादातर जो कोइंस होते थे ना, वो लेड या फिर कॉपर से बने होते थे और इसके सिल्वर कोइंस को कारसापण बोला गया। शायद ये गोल्ड से बने कोइंस नहीं यूज करते थे, पर गोल्ड काफी मात्रा में इन्हें महाराष्ट्र के कोलार माइन से मिल जाता था। वारंगल या करीमनगर के आयरन माइंस भी इन्हीं के कब्जे में थे। सातवाहन के एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो बहुत हद तक मौर्यन रूल से ही ये प्रेरित था। डिस्ट्रिक्ट को बोलते थे आहारा और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को अमात्य या फिर महामात्रास। मिलिट्री चीफ को बोलते थे सेनापति। सेनापति प्रोविंशियल गवर्नर का भी काम करता था। सेनापति को गवर्नर बनाने के मकसद ये था कि सातवाहन प्रोविंसेस में भी मिलिट्री रूल चाहते थे। विलेज एडमिनिस्ट्रेशन थी गोलमिका के कंट्रोल में। गोलमिका की अपनी मिलिट्री रेजिमेंट भी हुआ करती थी, जिसमें 45 कैवलरी, 25 हॉर्सेस या नो चैरियट्स भी हुआ करते थे। मिलिट्री कैंप्स को कटक या स्कंद धावरस बोला जाता था। सातवाहन को रिप्लेस किया गया छोटे मोटे किंगडम्स के द्वारा। पर इससे पहले हम ये देखेंगे कि सातवाहन के दुश्मन शक आए कहां से थे। तो चलिए अब हम बात करेंगे ग्रीक इन्वेजन की, जिसमें आते हैं बैक्टेरियन, पार्थियन, शक और कुषाण। दरअसल हुआ ये कि Mauryan Dynasty के गिरने के बाद नॉर्दर्न और सेंट्रल पार्ट सुंग या कण्व डायनेस्टी के रूल में था, पर नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में छोटे मोटे ट्राइबल्स ही रूल कर रहे थे। इस दौरान बैक्टेरियन रीजन में सेल्यूसिड एम्पायर का रूल था। बैक्टेरियन रीजन आज हमें अफगानिस्तान में मिलता है। सेल्यूसिड एम्पायर अलेक्जेंडर के जनरल सेल्यूकस निकेटर का बनाया हुआ एम्पायर था। अफगानिस्तान में उस समय स्कीथियन ट्राइब का दबदबा था। स्कीथियन ट्राइब से हारने के बाद बैक्टेरियन ग्रीक्स या फिर पार्थियन इंडिया की तरफ बढ़ गए। नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया को कैप्चर करना ग्रीस के लिए बहुत ज्यादा आसान था, तो उन्होंने ये पार्ट आसानी से कैप्चर कर लिया। 200 बीसी तक नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 30 के आसपास ग्रीक किंग्स रूल कर रहे थे। पहले आते हैं दिमेत्रियस फर्स्ट। दिमेत्रियस फर्स्ट को भारत में इंडो ग्रीक रूल का फाउंडर माना जाता है। दिमेत्रियस के सक्सेसर थे मेनेंडर। ये तो देखो ग्रीक रूल के सबसे फेमस रूलर रहे। मेनेंडर के रूल में ग्रीक एम्पायर अफगानिस्तान के स्वात वैली से लेकर पंजाब तक फैला हुआ था। इनका कैपिटल था सकाला। सकाला देखो आज के समय में सियालकोट पंजाब में स्थित है। मथुरा से मिले यवनराज इंस्क्रिप्शन से ये पता चलता है कि इनका रूल एक समय में ना मथुरा तक भी था। मेनेंडर को हम मिलिंद के नाम से भी जानते हैं। मतलब मेनेंडर और मिलिंद दोनों सेम पर्सन थे अगर यूपीएससी क्वेश्चन पूछे तो। Greek ruler Milind Buddhist monk Nagasen से प्रभावित होकर ना बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। नागसेन और मिलिंद के बीच हुई बातचीत को मिलिंद पन नाम बुक में रिकॉर्ड किया गया है। इसके लेखक भी देखो नागसेन ही हैं। नागसेन को नागार्जुन भी कहा जाता है। ग्रीक रूलर्स को हम उनके द्वारा जारी किए गए सिक्कों के लिए भी जानते हैं। भारत में सबसे पहले ऐसे रूलर्स थे ग्रीक रूलर्स जिनके सिक्कों पर केवल उनके किंग्स की मोहर हुआ करती थी। इससे पहले ना सिक्कों पर फूल पत्ती या जानवर की मोहर हुआ करती थी, पर ग्रीक रूलर्स के समय सिक्कों पर राजा की मोहर हुआ करती थी। सिर्फ यही नहीं, ग्रीक रूलर्स ने भारत में पहली बार सोने के सिक्के जारी किए थे। इससे पहले हम सिल्वर या कॉपर के सिक्के ही बनाते थे। ग्रीक्स का प्रभाव हमें भारतीय कला में भी काफी दिखता है, जैसे कि नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में डेवलप हुआ गांधार आर्ट ग्रीक और रोमन दोनों से प्रभावित था। ग्रीक रूल के समय भारत में स्पाइस ट्रेड भी काफी बढ़ गया था। पेपर यानी काली मिर्च की डिमांड इतनी थी कि इसे ग्रीक में बोलते थे यवन प्रिय, अर्थात ग्रीकों के द्वारा पसंद की जाने वाली। मेनेंडर के बाद इंडो ग्रीक रूल को रिप्लेस किया गया स्किथियंस यानी कि शक वंश के द्वारा। शक ने इंट्रोड्यूस किया क्षत्रप सिस्टम, जिसमें पूरे किंगडम को छोटे छोटे प्रांतों यानी प्रोविंसेस में डिवाइड किया गया था। इस एम्पायर के पांच ब्रांचेस थे। पहला ब्रांच था अफगानिस्तान में, दूसरा तक्षशिला में, फिर वेस्टर्न इंडिया, मथुरा और लास्ट डेक्कन जिसका कैपिटल उज्जैन था। इसके बाद हम शक वंश के बारे में डिस्कस करें। शक वंश के संस्थापक थे मोइस। देखो बहुत सारे एफर्ट्स लगाने के बाद भी मोइस शक वंश का शासन झेलम नदी के आगे नहीं बढ़ा पा रहे थे, लेकिन बाद में ये काम पूरा किया उनके बेटे अजेस फर्स्ट ने। 58 बीसी में अजेस फर्स्ट ने अजेस युग की शुरुआत की। अजेस फर्स्ट के बाद आए अजिलिसेस और अजेस सेकंड। अजेस सेकंड के रूल के दौरान शक वंश को सामना करना पड़ा कुषाण रूलर्स का। कहां से आए थे कुषाण रूलर्स? कुषाण रूलर्स देखो सेंट्रल एशिया से आए थे और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में शक डायनेस्टी को खत्म कर देते हैं। डेक्कन सत्रप में अभी भी खड़े थे शक रूलर नहपान। नहपान के शासन को क्षत्रप राजवंश भी कहा जाता है। नहपान ने शक रूल को देखो साउथ में बचा तो लिया, पर उस वक्त उनके टक्कर में खड़े थे सातवाहन शासक गौतमीपुत्र सातकर्णी। नहपान के बाद आए राजा चष्टन, राजा चष्टन और उनके बाद रुद्रदामन फर्स्ट। शक एम्पायर के सबसे फेमस राजा थे रुद्रदामन फर्स्ट। रुद्रदामन ने सातवाहन को हराकर कोंकण, काठियावाड़ और मालवा रीजन को भी शक एम्पायर का पार्ट बना लिया था। कानेरी इंस्क्रिप्शन से हमें यह पता लगता है रुद्रदामन ने ना अपनी बेटी की शादी सातवाहन राजा वशिष्ठ पुत्र सातकर्णी के साथ की थी। रुद्रदामन ने पहली बार काफी लेंथी इंस्क्रिप्शन लिखने के लिए संस्कृत भाषा का प्रयोग किया था। इससे पहले देखो इंस्क्रिप्शन लिखने के लिए यानी शिलालेख लिखने के लिए प्राकृत लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता था। इसके अलावा इन्हें चंद्रगुप्त द्वारा बनाए गए सुदर्शन झील को रिपेयर करवाने के लिए भी याद किया जाता है। गिरनार में मिले जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में अशोक के साथ साथ रुद्रदामन का भी योगदान है। रुद्रदामन के बाद शक रूलर्स का कंट्रोल दक्षिण क्षत्रप पर भी कमजोर पड़ गया। अंतिम शक रूलर रुद्र सिंह थर्ड के समय गुप्त साम्राज्य यानी गुप्त एम्पायर एक बहुत बड़ा सुपर पावर के तौर पर इमर्ज हो रहा था। गुप्त राजा चंद्रगुप्त सेकंड ने रुद्र सिंह थर्ड को हराकर शक एम्पायर का खात्मा कर दिया। शक वंश के साथ ही शुरू हुई थी इंडो पार्थियन या पहलव एम्पायर। इंडो पार्थियन किंगडम के फाउंडर थे गोंडाफ्रेस। गोंडाफ्रेस के टाइम पे सेंट थॉमस क्रिश्चियनिटी को फैलाने के लिए इंडिया आए थे। इंडो पार्थियन टेरिटरी मोस्टली हमें ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में मिलती है। कुषान्स के आने के बाद पार्थियन एम्पायर भी खत्म हो गई। शक वंश की तरह कुषान्स भी देखो इंडिया में सेंट्रल एशिया से आए थे। कुषान्स सेंट्रल एशिया में रूल कर रहे यूएची या फिर देखो तोचारियन क्लैंस मतलब जनजातीय समूह में से एक थे। शक और पार्थियन को अफगानिस्तान, पाकिस्तान, फिर देखो नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में हराने के बाद वो गंगा बेसिन की तरफ आगे बढ़ गए थे। कुषाण एम्पायर की नींव रखी कुजुल कदफिसेस ने। फिर से बोलता हूँ कुजुल कदफिसेस। उनके शासन में ना काबुल, अफगानिस्तान और कंधार क्षेत्र, ये सारे क्षेत्र कुषाण एम्पायर का पार्ट थे। कुजुल के बाद आए विमातक्तु। इनके रीजन में Kushan empire north west India तक पहुंच गया था। इसके बाद देखो विमातक्तु को सक्सीड किया विमा कदफिसेस ने। अफगानिस्तान में मिली रबातक इंस्क्रिप्शन विमा कदफिसेस और कुषाण एम्पायर के बारे में बहुत कुछ बताती है। 127 बीसी में कुषाण एम्पायर की गद्दी पर आए कनिष्क। कनिष्क के समय कुषाण एम्पायर सेंट्रल एशिया से लेकर नॉर्थ इंडिया, चीन और रूस के कुछ हिस्सों में भी फैला हुआ था। इतने बड़े क्षेत्र को संभालने के लिए कुषाण एम्पायर ने दो कैपिटल्स बनाई हुई थी। पहली तो देखो आज के पाकिस्तान में स्थित पेशावर, जिसे ये पुरुषपुर कहते थे, और दूसरी कैपिटल थी उत्तर प्रदेश का मथुरा शहर। चारों दिशाओं में फैला कुषाण साम्राज्य का प्रभाव यानी इन्फ्लुएंस लोकल कल्चर पर भी पड़ा। जैस-, जैसे कि कुषाण एम्पायर के कॉइन्स पे हिंदू, बुद्धिज्म, ग्रीक और पर्शियन इन सारे जगहों के भगवान मिलते थे। कुषान्स ने 78 बीसी में शक ईरा भी स्टार्ट किया था, जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेशनल कैलेंडर का दर्जा दिया है। कनिष्क का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है बुद्धिज्म को फिर से रिवाइव करने में। 78 एडी में फोर्थ Buddhist Council कनिष्क के संरक्षण में आयोजित हुई। इस काउंसिल में बौद्ध धर्म महायान और हीनयान में बढ़ जाता है। कनिष्क देखो महायान सेक्ट का सपोर्ट करते हैं। बुद्ध चरित के लेखक असफ घोष भी इस काउंसिल में प्रेजेंट थे। चरक संहिता के लेखक चरक भी कनिष्क के कंटेम्प्रेरी थे। इसके अलावा कनिष्क की कोर्ट में वसुमित्र और नागार्जुन भी मौजूद थे। कनिष्क को हम सेकंड अशोक भी कहते हैं। आइए हम देखते हैं अब शक वंश का और कुषांस का भारतीय कल्चर पे क्या इंपैक्ट पड़ता है। देखो सेंट्रल एशिया की कैवेलरी यानी घोड़े भारत में मिलने वाले घोड़ों से ज्यादा अच्छे थे। इसके अलावा सैडल्स यानी घोड़े की काठी और टो स्टीरअप मतलब पैर का छल्ला, ये सब देखो घुड़सवार का काम ना और भी ज्यादा आसान करा देते थे। कुषाण से पहले इनके बारे में भारतीयों को नहीं पता था। कुषाण से अपने साथ ट्राउजर, लॉन्ग कोट, हेलमेट और लॉन्ग बूट्स भी लेकर आए। कुषान्स ने सिल्क रूट पर कब्जा स्टैब्लिश किया था, जिससे इंडिया और रोम के बीच ट्रेड भी काफी ज्यादा बढ़ गया था। इसके बाद देखो कनिष्क के सक्सेसर्स कुषाण डायनेस्टी को ना आगे नहीं संभाल पाए ज्यादा। कनिष्क के इमीडिएट सक्सेसर थे हुविस्का और हुविस्का के बाद आए वासुदेव फर्स्ट। वासुदेव फर्स्ट को लास्ट ग्रेट कुषाण कहा जाता है। इनके बाद देखो कुषाण एम्पायर दो पार्ट्स में बढ़ जाता है। वासुदेव सेकंड कुषाण एम्पायर के आखिरी राजा थे। सेंट्रल एशिया में कुषान्स को रिप्लेस किया गया ससानियन साम्राज्य के द्वारा और भारत में आया गुप्त साम्राज्य। चलिए अब देखते हैं गुप्त साम्राज्य को। 240 एडी में गुप्त एम्पायर की नींव रखी श्री गुप्त ने और श्री गुप्त के इमीडिएट सक्सेसर थे घटोत्कच। देखो श्री गुप्त और घटोत्कच, इनसे रिलेटेड इंस्क्रिप्शन हमें नहीं मिले हैं, इसलिए इनके बारे में हमें ज्यादा पता नहीं है। घटोत्कच को सक्सीड किया गया बाद में गुप्त डायनेस्टी के सबसे काबिल एम्परर चंद्रगुप्त फर्स्ट के द्वारा। इन्हीं को टाइटल दिया गया था महाराज धीराज। चंद्रगुप्त के रूल के दौरान गुप्त एम्पायर गंगा प्लेन तक ही स्थित था। इसको बढ़ाने के लिए चंद्रगुप्त वैवाहिक गठबंधन करते हैं लिच्छवी की रानी कुमारी देवी से शादी करके। इस वैवाहिक गठबंधन के बाद गुप्त एम्पायर का दबदबा नॉर्थ इंडिया में और भी ज्यादा बढ़ जाता है। वायु पुराण के हिसाब से आज का अयोध्या, प्रयागराज और मगध वाला रीजन गुप्त एम्पायर का पार्ट था और इनका कैपिटल था पाटलिपुत्र। चंद्रगुप्त से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हमें दिल्ली में स्थित मेहरोली पिलर इंस्क्रिप्शन से भी मिलती है। चंद्रगुप्त फर्स्ट को सक्सीड किया गया उनके बेटे समुद्रगुप्त के द्वारा। समुद्रगुप्त तो देखो गुप्त साम्राज्य को नई ऊंचाइयों तक ले गए। नॉर्थ के राज्यों को हराने के बाद वो कांची में पल्लवों को भी हरा आए। हरिसेन द्वारा लिखित इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन, जिसे हम प्रयाग प्रशस्ति भी कहते हैं, हमें समुद्रगुप्त के सैन्य विजयों के बारे में बहुत कुछ बताती है। प्रयाग प्रशस्ति के अनुसार समुद्रगुप्त ने साउथ के 12 किंग्स को हराया था। समुद्रगुप्त की इसी साउथ यात्रा को कहा गया है दक्षिण पथ अभियान। हालांकि देखो इन राजाओं को हराने के बाद समुद्रगुप्त इनको अपना अपना एम्पायर वापस कर देते थे या फिर इन्हें गुप्त वसाल यानी कि अपना जागीरदार बना लेते थे। इस प्रकार से देखो ऐसे किंग्स ट्रिब्यूटरी किंग्स बनते जो कि गुप्त साम्राज्य के अंदर ही अपना राज्य चलाते थे और इन्हें समस्तास कहा जाता था। समुद्रगुप्त की जीत के इतने सारे किस्से सुनकर आयरिश इतिहासकार वी ए स्मिथ ने इन्हें इंडियन नेपोलियन का खिताब दिया था। इन्हें और भी काफी सारे खिताब दिए गए हैं जैसे कविराज या विक्रमांक। समुद्रगुप्त ने ना अपने समय पर छह प्रकार के सिक्के जारी किए। सबसे पहले गरुड़ प्रकार, दूसरे नंबर पे धनुधर प्रकार, तीसरे नंबर पे अश्वमेध प्रकार, चौथे नंबर पे व्याघ्र निहंता प्रकार, पांचवें नंबर पे परशुराम प्रकार, छठे नंबर पे वीणा वादन प्रकार। वीणा वादन प्रकार के सिक्कों में समुद्रगुप्त वीणा बजाते हुए दिखाए गए। समुद्रगुप्त को गीत, संगीत और कविता का बहुत ज्यादा शौक था, इसलिए इन्हें कविराज भी कहा गया है। अश्वमेध सिक्के दर्शाते हैं समुद्रगुप्त वैदिक रीति रिवाजों को भी मानते थे। उत्तर प्रदेश में स्थित भीतरी इंस्क्रिप्शन और महाराष्ट्र की पुणे कॉपर इंस्क्रिप्शन में भी समुद्रगुप्त द्वारा किए गए अश्वमेध सेक्रीफाइसेस की बात की गई है। वैसे तो देखो समुद्रगुप्त वैष्णविज्म के फॉलोअर थे, पर इनके कोर्ट में बुद्धिस्ट स्कॉलर वसुबंधु भी मौजूद थे। इंस्क्रिप्शन से हमें पता चलता है कि समुद्रगुप्त के रिलेशंस श्रीलंका और साउथ एशिया के कई राज्यों के साथ भी थे। समुद्रगुप्त के टाइम पे लिखी गई इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन पे हमें श्रीगुप्त, घटोत्कच और चंद्रगुप्त फर्स्ट का भी नाम मिलता है। समुद्रगुप्त का एम्पायर हिमालय से लेकर गोदावरी और गुजरात से लेकर ब्रह्मपुत्र तक फैला हुआ था। समुद्रगुप्त के बाद आए चंद्रगुप्त सेकंड। हालांकि देखो विशाखा दत्त की बुक देवी चंद्रगुप्तम में चंद्रगुप्त सेकंड के बड़े भाई रामगुप्त को समुद्रगुप्त का सक्सेसर बताया गया है, पर देखो इस बात को साबित करने के लिए हमारे पास कोई और सोर्स नहीं है, कोई भी ऐसा सोर्स नहीं मिला है। चंद्रगुप्त सेकंड के दौरान गुप्त एम्पायर अपनी चरम सीमा पर था। अपनी बेटी प्रभावती की शादी वाकाटक राजा रुद्रसेन सेकंड से करके चंद्रगुप्त डिप्लोमेसी यानी कि कूटनीति का खेल खेलने लगते हैं। वाकाटक राजा पृथ्वीसेन फर्स्ट के साथ मिलकर चंद्रगुप्त सेकंड बचे खुचे शक साम्राज्य को भी खत्म कर देते हैं और मालवा और गुजरात क्षेत्र पर कब्जा कर लेते हैं। इसलिए इन्हें सकारी भी कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने बचे कुचे शक साम्राज्य का खात्मा कर दिया था। इवन देखो समुद्रगुप्त की तरह चंद्रगुप्त सेकंड भी अपनी जीत का जश्न बनाने के लिए अश्वमेध यानी घोड़े का बलिदान करते थे। शकों पर यानी शक साम्राज्य खत्म करने के बाद, शकों पर विजय प्राप्त करने के बाद ये खुद को विक्रमादित्य भी बुलाते हैं। इनकी सफलता की गाथा मेहरोली स्तंभ इंस्क्रिप्शन में भी लिखी गई है। सांची स्तूप के एक इंस्क्रिप्शन से पता चलता है कि इन्हें देवगुप्त भी कहा जाता था। गुजरात में कुछ इंपॉर्टेंट पोर्ट्स जैसे कि देखो भरूच, सोपारा या फिर और कैम्बे भी गुप्त साम्राज्य के कंट्रोल में आ जाते हैं, जिससे देखो गुप्त साम्राज्य का जो ट्रेड है वेस्टर्न कंट्रीज जैसे रोम, मिस्र, इन सब के साथ बढ़ जाता है। इस दौरान उज्जैन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेड सेंटर होने की वजह से ये गुप्त साम्राज्य की दूसरी राजधानी बन जाता है। काफी famous Chinese pilgrim Fa Hien Chandragupta second के समय इंडिया में आते हैं। चंद्रगुप्त सेकंड अपने नौ रत्नों के लिए भी जाने जाते हैं। चंद्रगुप्त सेकंड के कोर्ट में नौ महान हस्तियां थी जिन्हें नवरत्न बोला गया। जैसे कि देखो सबसे पहले कालिदास, इन्होंने मेघदूत, कुमार संभव, रघुवंश जैसी फेमस किताबें लिखी हैं। दूसरे नंबर पे अमर सिंह, संस्कृत में लिखी गई इनकी पुस्तक अमर कोश को त्रिकांड भी बोला जाता है क्योंकि यह पुस्तक तीन भागों में विभाजित है। तीसरे नंबर पे वराहमिहिर, ये भारत के देखो प्रसिद्ध एस्ट्रोनॉमर रहे हैं। पंच सिद्धांतिका, बृहत संहिता और बृहस्पति जातक इनकी काफी फेमस बुक्स हैं। इसके बाद नेक्स्ट है धन्वंतरी। धन्वंतरी को तो देखो आयुर्वेद का जनक भी माना जाता है। नेक्स्ट है घटकरपर, ये तो देखो बहुत जबरदस्त मूर्तियां बनाया करते थे। नेक्स्ट है शंकु, इन्हें इन्होंने शिल्पी शास्त्र लिखा है जो कि देखो आर्किटेक्ट आर्किटेक्ट पे बेस्ड है। नेक्स्ट है, इसके बाद नेक्स्ट है कहपानक। कहपानक ये ज्योतिषी ग्रंथ यानी कि ज्योतिषी शास्त्र की लेखिका है। इसके बाद नेक्स्ट है वररुचि, इन्हें प्राकृत भाषा में पहली ग्रामर बुक प्राकृत प्रकाश लिखने का क्रेडिट जाता है। सबसे लास्ट में है वेताल भट्ट, ये तो देखो संस्कृत के लेखक थे। 450 एडी में चंद्रगुप्त सेकंड को सक्सीड किया उनके बेटे कुमारगुप्त ने। इन्हें महेंद्रादित्य का टाइटल मिला हुआ है। इनके पीरियड में मिले गोल्ड कॉइन से हमें यह पता चला है कि ये भी अश्वमेध सेक्रीफाइस किया करते थे। कुछ कॉइन्स में इनको राइनो की हत्या करते हुए भी दिखाया गया है। कुमारगुप्त के द्वारा इश्यू किए गए गोल्ड कॉइन्स को दिनार बोला जाता था। दिनार। इंडियन हिस्ट्री में इनकी सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन है नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना करना। नालंदा को दुनिया की पहली अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय यानी कि फर्स्ट इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी बोला गया है। देखो अलग अलग रीजन से, फॉर एग्जाम्पल चाइना से, साउथ एशिया के अलग अलग रीजन से भी और सेंट्रल एशिया से भी यहाँ पर लोग नालंदा में पढ़ने के लिए आते थे। 427 एडी में कुमारगुप्त द्वारा बनवाई गई इस यूनिवर्सिटी के अवशेष आज हमें बिहार में मिलते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय बुद्धिस्ट मॉन्क्स के लिए एक बहुत बड़ा सेंटर हुआ करता था। इसके साथ साथ यहाँ वेद, चिकित्सा, दर्शन शास्त्र भी पढ़ाई जाती थी। महायान सेक्ट के प्रसिद्ध विद्वान नागार्जुन या प्रसिद्ध एस्ट्रोनॉमर आर्यभट्ट भी यहाँ पर उपस्थित थे। कुमारगुप्त को अपने अंतिम दिनों में सेंट्रल एशिया से आए ट्राइबल ग्रुप हुणों का सामना करना पड़ा। ये भारत को सेंट्रल एशिया से आए हुण ट्राइबल से तो बचा लेते हैं, पर इससे ना गुप्त साम्राज्य बहुत ज्यादा कमजोर पड़ जाता है। कुमारगुप्त के बाद आए स्कंदगुप्त भी हुणों को भगाने में सफल होते हैं। हुणों को हराने के लिए वो खुद को विक्रमादित्य का खिताब देते हैं। ये बात हमें उत्तर प्रदेश में मिली भीतरी स्तंभ शिलालेख से पता चलती है। हुण अटैक्स के बाद ना गुप्त साम्राज्य काफी ज्यादा कमजोर पड़ जाता है। स्कंदगुप्त के सक्सेसर्स जैसे कि देखो पुरुगुप्त, कुमारगुप्त सेकंड, बुधगुप्त या नरसिंह गुप्त, गुप्त वंश की विरासत को बनाए रखने में ना उतने सक्सेसफुल साबित नहीं होते हैं। इवन देखो स्कंदगुप्त के समय ही गुप्त साम्राज्य का नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया का रीजन पहले से ही हूण नेता तोरमाण के कंट्रोल में था और बाकी कसर बुधगुप्त के समय में आए हूण नेता तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल पूरी कर देते हैं। मिहिरकुल के समय के दौरान गुप्त राजा हूण नेता मिहिरकुल को सलामी देते थे, पर इसका बदला लिया गुप्त बुधगुप्त के पुत्र नरसिंह गुप्त ने। फेमस ट्रेवलर हुएनसांग के हिसाब से मिहिरकुल को वापस भगाने में नरसिंह गुप्त का साथ दिया मालवा क्षेत्र में बेस्ड ओलिकार राजवंश के राजा यशोधर्मन ने। नरसिंह गुप्त के बाद आते हैं कुमार गुप्त थर्ड और इनको सक्सीड किया गुप्त राजवंश के अंतिम शासक विष्णुगुप्त ने। गुप्त वंश की जगह ले ली पुष्यभूति, गौड़ और मैत्रिक वंशों ने। इनके बारे में जानने से पहले हम देखेंगे गुप्त एम्पायर के दौरान एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। देखो गुप्त एम्पायर को विभाजित किया गया था 26 प्रांतों में, जिसको कहा जाता था भुक्ति या देश, और इन भुक्तियों के गवर्नर को कहा जाता था उपरिक। ज्यादातर राजा के पुत्रों को ही यानी कि युवराज को ही उपरिक के तौर पर नियुक्त किया जाता था। ये प्रांत विभाजित थे जिलों, उप जिलों और ग्रामों में। जिले को कहते थे विषय, जो होते थे विषयपति के अधीन में। उप जिले को कहते थे विधि और विधि के प्रमुख को कहते थे विधि मेहतर, और गांव यानी ग्राम के प्रमुख थे ग्रामिक। गुप्त काल में ग्रामिक यानी गांव के प्रमुख का महत्व काफी ज्यादा बढ़ गया था। किसी भी तरह की जमीन का लेन देन ग्रामिक की अनुमति के बिना नहीं होता था। चंद्रगुप्त सेकंड के समय लिखी गई सांची इंस्क्रिप्शन में पंचमंडली शब्द का प्रयोग हुआ है, जो शायद किसी तरह की सभा या समिति थी, जैसे कि आज गांव में पंचायत होती है। इसके अलावा गुप्त प्रशासन में कुछ महत्वपूर्ण अधिकारी भी थे, जैसे कि देखो कुमार मात्य, राजा खुद इन्हें नियुक्त करते थे और इनका काम था रेवेन्यू इकट्ठा करना। दूसरे नंबर पे संधि विग्रिका, ये पद देखो समुद्रगुप्त ने बनाया था और ये minister of peace and war थे। ये लड़ाई झगड़ा या समझौता ऐसे मामलों को देखा करते थे। समुद्रगुप्त के समय ये पोस्ट उनके मिनिस्टर हरिसेन को मिला था। नेक्स्ट है दंडपासिक, ये पुलिस डिपार्टमेंट के हेड थे दंडपासिक। इसके बाद नेक्स्ट है विनय स्थिति स्थापक, ये देखो धार्मिक मसलों को देखा करते थे। इसके बाद नेक्स्ट है पांचवें नंबर पे महापीलुपति, ये हाथी की सेना को संभालते थे। नेक्स्ट है महाअसवपति, महासवपति कह सकते हो, ये घुड़सवारी यानी कि घोड़ों की सेना को संभालते थे। नेक्स्ट है नरपति, पैदल सैनिक यानी कि पैदल सेना को संभालने वाले। इसके बाद नेक्स्ट है अक्सपातलाधिकर्थ, ये देखो पैसे का हिसाब किताब देखा करते थे यानी अकाउंट्स। और सबसे लास्ट में है सर्वाध्यक्ष, ये सारे विभागों पर निगरानी रखते थे यानी कि सारे के सारे डिपार्टमेंट्स के ये सुपरवाइजर हुआ करते थे। बहुत पावरफुल पोस्ट सर्वाध्यक्ष। प्रशासन विकेंद्रीयकरण यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव डिसेंट्रलाइजेशन की शुरुआत गुप्त काल से ही होती है। जैसे कि देखो मौर्यन ईरा में नगर समितियों का चुनाव राजा करते थे। गुप्त काल की बनी समितियों में लोकल रिप्रेजेंटेटिव होते थे जैसे कि व्यापारी या फिर मेन अकाउंटेंट, ये सब भी समिति का हिस्सा हुआ करते थे। गुप्त काल की अगर न्याय प्रणाली की हम बात करें बहुत जबरदस्त थी। गुप्त काल में ही पहली बार क्रिमिनल और सिविल लॉज को अलग अलग किया गया था। गुप्त काल की न्याय प्रणाली यानी कि जस्टिस सिस्टम महर्षि मनु द्वारा लिखी गई मनुस्मृति से प्रेरित थी। यहाँ के चीफ जस्टिस को महादंडनायक बोलते थे। इसके अलावा देखो प्रोविंसेस और जिलों में उपरिक या वैश्यपति के पास जुडिशियल पावर्स हुआ करती थी। अगर देखो गुप्तों की सेना की बात करें, इनका ध्यान न कैवलरी यानी घुड़सवार सेना पर कुछ ज्यादा ही हुआ करता था। जासूस को बोला जाता था दूतक। गांव के लोगों को कभी-कभी सेना की सेवा करने के लिए बंधुआ मजदूरी यानी कि फोर्स्ड लेबर भी करना पड़ता था। इस फोर्स्ड लेबर को गुप्त काल में विष्टि बोला गया। विष्टि राज्य के लिए एक सोर्स ऑफ इनकम यानी आय का साधन भी था। इसके बाद अब हम बात करेंगे गुप्त समाज की। गुप्त एम्पायर की प्रजा काफी खुश और संतुष्ट थी। किसी भी अपराध के लिए फिजिकल पनिशमेंट नहीं था। अपराधियों को देखो छोड़ दिया जाता था जुर्माना लेकर। गुप्त काल के जाति व्यवस्था की बात करें, ब्राह्मणों का महत्व बढ़ गया था। ब्राह्मणों को दिए जाने वाले लैंड ग्रांट यानी कि भूमि का दान को अग्रहर बोलते थे। अगर देखो हम कंपेयर करें लेटर वैदिक से तो देखो शूद्र वर्ग की सिचुएशन थोड़ी सी अच्छी थी। शूद्र वर्ग को पुराण पढ़ना अलाउड था। हालांकि देखो अनटचेबिलिटी यानी छुआछात का चलन और भी ज्यादा बढ़ गया था। ये निराशाजनक चीज है। गुप्त काल के लेखक कात्यायन ने अस्पृश्य शब्द का प्रयोग अनटचेबल के लिए किया है। इसके अलावा फाहिन की बुक्स में भी अनटचेबल्स का जिक्र हुआ है। अनटचेबल्स को ना चंडाल बोला जाता था। वैसे तो देखो गुप्त वैष्णव धर्म को मानते थे, पर ये बुद्ध और जैन धर्म दोनों को बढ़ावा देते थे। जैसा कि देखो कुमार गुप्त के द्वारा जो नालंदा यूनिवर्सिटी बनवाई गई थी ना, वहां पर महायान बौद्ध धर्म ही पढ़ाई जाती थी। गुप्तों के काल में मूर्ति पूजा भी यानी आइडल वर्शिप भी काफी ज्यादा कॉमन हो गई थी। अगर देखो महिलाओं की सिचुएशन की बात करें, गुप्त काल में महिलाओं की सिचुएशन कुछ खास नहीं थी। पॉलीगैमी या चाइल्ड मैरिज जैसी प्रथाएं एक बार फिर से हिंदू समाज का हिस्सा बन गई थी। महर्षि मनु द्वारा लिखी गई मनुस्मृति में भी लड़कियों की जल्दी शादी की बात की गई है। मध्य प्रदेश में मिले एरण इंस्क्रिप्शन में सती प्रथा की बात भी की गई है। महिलाओं को संपत्ति पर अधिकार भी नहीं मिलता था और प्रॉपर्टी के नाम पर इनके पास बस स्त्री धन यानी जेवर ही थे। इसके बाद अगर देखो गुप्त काल की अर्थव्यवस्था की बात करें यानी इकोनॉमी की बात करें तो यह देखो खेती पर निर्भर थी।
बुधगुप्त के पहाड़पुर कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन से हमें यह पता चलता है कि, कि गुप्त काल में ज्यादातर फर्टाइल लैंड्स के ओनर राजा ही होते थे। जमीन को पांच श्रेणियों में, पांच कैटेगरीज में डिवाइड किया गया था। सबसे पहले क्षेत्र भूमि यानी कि खेती योग्य भूमि, दूसरे नंबर पे खिला यानी खाली या फिर वेस्ट लैंड, तीसरे नंबर पे वास्तु भूमि यानी आवास योग्य भूमि, घर बनाने के लिए योग्य भूमि जिस पर लोगों के घर बने होते थे। चौथे नंबर पे चरागाह भूमि यानी पशुधन को चराने के लिए भूमि। इसके बाद नेक्स्ट और आखिरी थी अप्रहत भूमि यानी वन भूमि। इसके अलावा देखो अमर सीमा की बुक अमर कोश में बारह तरह के लैंड्स की बात की गई है। इन लैंड्स का रिकॉर्ड रखने के लिए एक ऑफिसर को रखा जाता था जिसे बोलते थे पुस्तपाल। प्रभावती गुप्त द्वारा लिखी गई पूना प्लेट से पता चलता है गुप्तों के समय भूमि सर्वेक्षण यानी कि लैंड सर्वे भी किया जाता था। कुल्यावाप, द्रोणवाप, अधवप एवं पटक, ये सारे जो शब्द है ना, ये भूमि उपाय यानी लैंड मेजर के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। गुप्त पीरियड में मेटलर्जरी में भी एक नई मिसाल खड़ी कर दी थी। दिल्ली के मेहरौली में सालों से खड़ी आयरन पिलर में आज तक जंग नहीं लगा है। इस आयरन पिलर की स्थापना चंद्रगुप्त सेकंड ने मध्य प्रदेश में की थी, पर इसकी विशिष्टता देखते हुए तोमर डायनेस्टी के राजा अनंगपाल तोमर इलेवेंथ सेंचुरी में इसे अपनी राजधानी दिल्ली में ले आते हैं। इसके बाद यह धूप छांव बरसात सब झेलने के बाद भी बिना जंग खाए आज भी दिल्ली में खड़ी है। वैसे देखो एंशिएंट इंडिया में सबसे ज्यादा गोल्ड कॉइन्स गुप्तों के समय ही जारी किए गए थे, पर एक चीज, कुषाणों की तुलना में इनके सिक्कों में ना सोने की मात्रा कम हुआ करती थी। आसान शब्दों में बोलूं तो गोल्ड कॉइन्स जो थे वो कम कैरेट सोने के थे। इसके अलावा देखो कुषाणों की तुलना में गुप्त काल में हमें कॉपर कॉइन्स भी कम मिले। ये दर्शाता है कि आम आदमी सिक्के या मोहर का प्रयोग कम करते थे। मतलब ज्यादा जो लेन देन होता था वो Barter System से होता था। आपने कोई चीज दी, सामने वाले ने बदले में कोई चीज दे दी, तो सिक्कों का इस्तेमाल नहीं हुआ, लेन देन बस चीजों के आदान प्रदान से हो गया। इसके अलावा देखो गुप्त काल में कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट्स भी डेवलप हुए, जैसे कि ईस्ट इंडिया में था ताम्रलिप्ति, घंटाशाला और कंदुरा। ये सारे ports south east Asian countries से ट्रेड किया करते थे। वेस्टर्न कोस्ट पे हमें मिला भरोच, चोल, कल्याण और खंबात। गुप्त काल में रोमन साम्राज्य के सिक्के हमें कम मिले, जिससे पता लगता है कि इस दौरान रोमन साम्राज्य से हमारा व्यापार कम हो गया था। व्यापारियों या ट्रेडर्स के ग्रुप को श्रेणी यानी गिल्ड्स बोलते थे। नारद स्मृति या बृहस्पति स्मृति हमें गिल्ड व्यवस्था के बारे में काफी कुछ बताती है। जैसे कि इन गिल्ड्स को ना राज्य सरकार के पास जाके खुद को रजिस्टर करवाना पड़ता था और इनके मेंबर्स की सैलरी या नियम वगैरह गिल्ड्स खुद तय करते थे। इसके अलावा गिल्ड्स के पास कुछ न्यायिक अधिकार यानी जुडिशियल राइट्स भी थे। बृहस्पति स्मृति के अनुसार ये गिल्ड बैंक का भी काम करते थे। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें ऐसा क्या खास था कि गुप्त युग को गोल्डन एज बोला गया। दरअसल गुप्त काल में ना भारतीय संस्कृति नई ऊंचाइयों को छू रही थी। साहित्य, कला हो या विज्ञान, हर जगह हम तरक्की पर थे। चलिए तो हम गुप्त काल में आए कुछ इंपॉर्टेंट राइटर्स और उनकी बुक्स को देखते हैं। पहले आते हैं चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में वर्ल्ड फेमस राइटर कालिदास, और इनके द्वारा लिखे गए तीन महत्वपूर्ण नाटक हैं अग्निमित्र, विक्रमोर्वशीय और अभिज्ञान शकुंतलम। और इनकी प्रसिद्ध कविताएं हैं रघुवंश, कुमार संभव और मेघदूतम। फिर हैं भास, ये लिखते हैं स्वप्रवास वदत, पंचरात्र और उरुभंग। गुप्त काल के एक और फेमस राइटर हैं विशाख दत्त, जिनकी लिखी गई मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम हमें गुप्तों के साथ साथ मौर्यों के बारे में बहुत कुछ बताती हैं। ये भी चंद्रगुप्त सेकंड के समय में आते हैं। चंद्रगुप्त सेकंड के नवरत्नों में से एक है अमर सीमा, जिन्होंने लिखी अमरकोश। फिर आए भारवी, जो लिखते हैं किरातार्जुनीय। शूद्रक लिखते हैं मृच्छकटिक। दंडीन ने लिखा है काव्य दर्शन और दस कुमार चरित। इसके अलावा देखो गुप्तों की विरासत सिर्फ नॉलेज और लिटरेचर तक सीमित नहीं थी, विज्ञान भी यहाँ पे फुल स्पीड पे था। जैसे कि आर्यभट्ट द्वारा लिखित आर्यभट्टियम से हमें पता चलता है कि भारत ने शून्य के साथ साथ दशमलव प्रणाली और पाई की खोज फिफ्थ सेंचुरी में कर ली थी। आर्यभट्ट ने फिफ्थ सेंचुरी में ही दुनिया को बता दिया था धरती सूर्य की गोल चक्कर लगाती है। और इसके अलावा ट्रिग्नोमेट्री और बीजगणित में भी आर्यभट्ट का योगदान बहुत बड़ा है। बीजगणित मतलब अलजेब्रा। ब्रह्मगुप्त की लिखी ब्रह्मस्फुट सिद्धांत और खंड खादक में साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल स्क्वायर रूट्स और ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में समझाया गया है, जिसे न्यूटन बाद में सेवनटीन सेंचुरी में डिस्कवर करते हैं। इसके बाद आते हैं फादर ऑफ इंडियन एस्ट्रोनॉमी यानी कि वराहमिहिर। ये भी देखो चंद्रगुप्त सेकंड के नवरत्नों में से एक थे। इनके द्वारा लिखी गई बृहत संहिता और पंच सिद्धांतिका हमें सूर्य ग्रहण और मौसम के बारे में बताती है। इसके बाद मेडिसिन के दिग्गज धन्वंतरी और सुश्रुत भी गुप्त काल में ही आए थे। धन्वंतरी भी नवरत्नों में से एक थे, इन्हें आयुर्वेद का जनक बोलते हैं। सुश्रुत भारत के पहले सर्जन कहलाते हैं। भारत में प्लास्टिक सर्जरी की खोज इन्होंने ही की थी। देखो गुप्त साम्राज्य की समृद्ध इतिहास की कहानी यहीं पर खत्म हो गई। गुप्तों को रिप्लेस किया गया कई सारे छोटे छोटे राज्यों ने, छोटे छोटे किंगडम्स ने गुप्त साम्राज्य को रिप्लेस किया अलग अलग जगहों पर। पर इससे पहले हम देखेंगे जब सातवाहनों को रिप्लेस करके गुप्त उत्तर भारत में रूल कर रहे थे तो साउथ और ईस्ट में कौन था, वहां पे किसका रूल था। भारत के कलिंग यानी आज के उड़ीसा वाले रीजन में आई चेदी डायनेस्टी। चेदी डायनेस्टी के फाउंडर थे अभिचंद्र और इनकी राजधानी थी सुक्तिमती पुरी। चेदी डायनेस्टी के सबसे इंपॉर्टेंट रूलर थे राजा खारवेल। खारवेल के बारे में हमें पता लगता है हटी गुम्फा इंस्क्रिप्शन से। हटी गुम्फा इंस्क्रिप्शन आज हमें ओडिशा के उदयगिरी पहाड़ियों में मिलता है। इस इंस्क्रिप्शन में इनके द्वारा साउथ के तीन पावरफुल स्टेट्स चोल, चेर और पांड्या के बारे में भी पता चलता है। इस चेदी डायनेस्टी के साउथ में यानी आंध्र प्रदेश के कृष्णा गुंटूर वाले रीजन में आए इक्ष्वाकु, जिनके फाउंडर थे चामटमूल और इनकी राजधानी थी विजयपुरी। चामटमूला सातवाहन डायनेस्टी में मिनिस्टर थे और सातवाहन के कमजोर पड़ते ही इन्होंने अपने लिए अलग एम्पायर खड़ा कर दिया। इक्ष्वाकुओं को पुराण में श्री पार्वतीय भी बोला गया है। इस राजवंश के एक उत्तराधिकारी वीर पुरुष दूत ने प्रसिद्ध नागार्जुन कोंडा स्तूप की स्थापना की है। इस दौरान सेंट्रल और साउथ इंडिया में आए वाकाटक। वाकाटक का जो समयकाल था वो फोर्थ सेंचुरी से सिक्स्थ सेंचुरी के बीच का था। वाकाटक को पुराण में विंध्यक बोला गया क्योंकि इनका शासन विंध्य रीजन में था। वाकाटक के संस्थापक थे विंध्य शक्ति। विंध्य शक्ति को अजंता गुफा इंस्क्रिप्शन में द्विज और ब्राह्मण भी बोला गया है। विंध्य शक्ति के सक्सेसर थे परवरसेन। ये इकलौते वाकाटक रूलर थे जिन्हें सम्राट बोला गया। बाकी वाकाटक राजाओं को महाराज बोलते थे। इन्हें वाकाटक साम्राज्य का सबसे काबिल राजा माना जाता है। ये वाकाटक राज्य को बुंदेलखंड से लेकर हैदराबाद तक ले जाते हैं। इनके बाद इनके बेटों में गद्दी के लिए झगड़ा हो जाता है, जिसके अंत में वाकाटक साम्राज्य दो टुकड़ों में बढ़ जाता है। पहले वाले को बोलते हैं नंदीवर्धन ब्रांच और दूसरे को बोलते हैं वात्सगुलम ब्रांच। नंदीवर्धन ब्रांच के फाउंडर थे रुद्रसेन फर्स्ट। रुद्रसेन फर्स्ट के बाद आए पृथ्वीसेन फर्स्ट। इन्होंने ना चंद्रगुप्त सेकंड के साथ मिलकर साका एम्पायर का खात्मा कर दिया। पृथ्वीसेन के बाद में आए रुद्रसेन सेकंड। इनकी शादी चंद्रगुप्त सेकंड की बेटी प्रभावती गुप्त के साथ होती है और इनका शासन सिर्फ पांच साल तक चलता है। इनकी मृत्यु के बाद वाकाटक एम्पायर को प्रभावती गुप्त ने अगले बीस साल तक संभाला। प्रभावती जब रूल कर रही थी ना, तो इनके समय में गुप्तों का प्रभाव वाकाटक साम्राज्य पर सबसे ज्यादा था। वास्तव में देखो, वाकाटक डायनेस्टी गुप्तों की छत्र छाया में ही जी रही थी। इसके बाद देखो प्रभावती को सक्सीड किया, यानी प्रभावती के बाद आए शासन में उनके बेटे परवरसेन सेकंड। परवरसेन सेकंड के समय में ना सबसे ज्यादा इंस्क्रिप्शन लिखे गए थे। ये एक नई सिटी का भी निर्माण करते हैं जिसे बोला गया परवरपुर, जिसे आज के समय में पोनर बोलते हैं और ये महाराष्ट्र के वर्धा जिले में स्थित है। परवरसेन सेकंड को सक्सीड किया नरेंद्र सेन ने और नरेंद्र सेन के उत्तराधिकारी यानी सक्सेसर थे Prithvisen second. Prithvisen second Nandivardhan branch के ना आखिरी रूलर थे, आखिरी सम्राट थे। अब हम बात करते हैं वात्सगुलम ब्रांच की। वात्सगुलम ब्रांच के संस्थापक थे सर्वसेन फर्स्ट। सर्वसेन फर्स्ट को टाइटल दिया गया धर्म महाराज का। ये प्राकृत लैंग्वेज में कविताएं भी लिखते थे और इनकी कविताओं को गाहा सतसई में भी जोड़ा गया है। गाहा सतसई एंशिएंट पोएम्स की एक बुक है जिसकी थीम अक्सर इमोशनल लव होती है। सर्वसेन फर्स्ट को सक्सीड किया विंध्यसेन सेकंड ने। जो अजंता इंस्क्रिप्शन है ना, उसके अनुसार विंध्यसेन सेकंड ने कदम्बों को हराया था। विंध्यसेन सेकंड के बाद आए परवरसेन सेकंड और इनके बाद सर्वसेन सेकंड। काफी सारे सेन हो गए, शायद आप कंफ्यूज हो गए होंगे, लेकिन देखो बस एक बार आप क्रोनोलॉजी देख लिया आपने, बहुत है। इस पर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ लेती है कि कौन से सेन के दौरान क्या हुआ। सर्वसेन सेकंड, इनके समय में कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं नहीं हुई और सर्वसेन सेकंड के बाद आते हैं देवसेन। देवसेन को टाइटल दिया गया धर्म महाराजा का। देवसेन के समय वाकाटक एम्पायर कर्नाटक तक पहुंच जाता है और देवसेन के समय से मिले हिस्से बुराला इंस्क्रिप्शन से ना हमें काफी मदद मिलती है वाकाटक एम्पायर की क्रोनोलॉजी को सेट करने में कि कौन पहले आता है कौन बाद में आता है। देवसेन के बाद वाकाटक की गद्दी आई हरिसेन के पास और हरिसेन के समय के दौरान वाकाटक एम्पायर अपने चरम पर था, यानी पिनाकल पर था। कलिंग, कौशल, आंध्र और कोंकण ये सारे के सारे वाकाटक साम्राज्य के हिस्सा थे। हरिसेन ने बौद्ध धर्म को फिर से जीवित कर दिया। अजंता केव्स में केव नंबर 16 और केव नंबर 17 में ज्यादातर जो पेंटिंग्स मिली है ना, वो हरिसेन के समय में उनके मंत्री वरादेव ने बनवाई थी। हरिसेन के बाद में वाकाटक साम्राज्य बिखर जाता है, टुकड़ों में बढ़ जाता है। उनके बाद के शासकों के बारे में हिस्टोरियन को कुछ ज्यादा नहीं पता है। बट देखो 550 एडी के आसपास वाकाटक को रिप्लेस किया जाता है चालुक्य डायनेस्टी के द्वारा। वहीं नॉर्थ में गुप्तों को रिप्लेस करते हैं थानेसर में पुष्यभूति, कन्नौज में मोखरी, वलभी में मैत्रिक और बंगाल क्षेत्र में गोड़ा और सबसे लास्ट में मगध के एक छोटे से क्षेत्र में अभी भी गुप्त शासन चलता रहता है। पहले हम बात करेंगे गोड़ा डायनेस्टी की। गोड़ा डायनेस्टी के फाउंडर थे शशांक। इस वजह से देखो गोड़ा डायनेस्टी को ना शशांकास भी बोलते हैं। ये डायनेस्टी शुरू होती है आज के वेस्ट बंगाल रीजन में। इनका कैपिटल था कर्ण सुवर्ण, जो आज हमें वेस्ट बंगाल के मुर्शिदाबाद डिस्ट्रिक्ट में मिलता है। गोड़ा डायनेस्टी के फाउंडर शशांक को बंगाली कैलेंडर बनाने का क्रेडिट दिया गया है। ये पुष्यभूति डायनेस्टी के राजा हर्ष के कॉन्टेम्प्रेरी थे। बाण भट्ट के द्वारा लिखी गई बुक बुद्ध चरित में भी इनकी बात की गई है। शशांक देखो शैविज्म यानी शैव धर्म को मानते थे और बौद्ध धर्म के विरोधी थे। हिस्टोरियन का यह मानना है बिहार के गया में बोधि वृक्ष जिसके नीचे गौतम बुद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ था, शशांक उस पेड़ को कटवा देते हैं। शशांक को सक्सीड किया उनके बेटे मानव ने। मानव को गोड़ा डायनेस्टी की गद्दी संभाले सिर्फ आठ महीने ही होते हैं कि पुष्यभूति डायनेस्टी के राजा हर्ष उनका मर्डर कर देते हैं और इसके साथ ही गोड़ा राजवंश का अंत हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसके बाद मोखरी डायनेस्टी की। मोखरी देखो गुप्त एम्पायर में ना जागीरदार हुआ करते थे और जैसे ही गुप्त एम्पायर कमजोर पड़ा ये मोखरी गुप्त साम्राज्य से अलग हो जाते हैं और आज के उत्तर प्रदेश बिहार वाले क्षेत्र में जन्म होता है मोखरी डायनेस्टी का, जिसकी राजधानी थी कन्नौज। इनके संस्थापक थे ईशान वर्मन। क्योंकि देखो इनके पड़ोस में ना बचा खुचा हुआ गुप्त साम्राज्य था, तो ये ना गुप्त शासकों के साथ लगातार लड़ाई में रहते थे। ईशान वर्मन को सक्सीड किया ग्रहवर्मन ने। ग्रहवर्मन की शादी होती है पुष्यभूति के राजा हर्ष की बहन राज्यश्री के साथ। देखो ये वैवाहिक गठबंधन मोखरी डायनेस्टी की, मोखरी साम्राज्य की सिचुएशन तो इंप्रूव कर देता है, बट देखो ये बात जो है ना गोड़ा डायनेस्टी के राजा शशांक को पसंद नहीं आई। ग्रहवर्मन अपनी डायनेस्टी को ज्यादा दिन तक नहीं संभाल पाए और गोड़ा डायनेस्टी के राजा शशांक ने इनकी हत्या कर दी और इनके बाद मोखरी डायनेस्टी की बागडोर संभाली इनके ब्रदर इन लॉ हर्ष ने। ब्रदर इन लॉ मतलब रिश्ते में साला। इसके बाद जल्दी ही देखो मोखरी डायनेस्टी भी ना पुष्यभूति डायनेस्टी का एक हिस्सा बन गई थी। बिहार के बाराबर गुफा पहाड़ियों में जो इंस्क्रिप्शन मिलती है वो हमें मोखरी डायनेस्टी के बारे में बताती है। आगे हम बात करेंगे मैत्रकों की, जिनका शासन था आज के गुजरात रीजन में और इनकी राजधानी थी वलभी। मैत्रिक डायनेस्टी के फाउंडर थे भट्टारक। भट्टारक देखो सौराष्ट्र में गुप्त एम्पायर के मिलिट्री गवर्नर थे, जिन्होंने बाद में इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी। भट्टारक और इनके बेटे धरसेन फर्स्ट को बहुत से इंस्क्रिप्शंस में सेनापति बोला गया है। धरसेन के सक्सेसर द्रोण सिंह पहले मैत्रिक राजा थे जिन्हें महाराजा का दर्जा मिला। द्रोण सिंह के बाद आए ध्रुवसेन फर्स्ट और कहा यह जाता है वलभी में जो जैन काउंसिल आयोजित हुई थी ना, उसमें इनकी पत्नी चंद्रलेखा संरक्षक थी। हालांकि ध्रुवसेन खुद को वैष्णव बोलते थे। ध्रुवसेन को सक्सीड किया गुहसेन ने और गुहसेन के बाद आए धरसेन सेकंड। गुहसेन और धरसेन दोनों ही खुद के लिए सामंत टाइटल का उपयोग करते हैं, जिससे यह प्रतीत होता है कि इनके समय में पुष्यभूति एम्पायर इन पर हावी था और मैत्रिक भी पुष्यभूति की जागीर के तौर पर रूल कर रहे थे। पुष्यभूति राजा हर्ष के इंस्क्रिप्शन भी कुछ ऐसा ही कहते हैं। मैत्रिक डायनेस्टी के आखिरी रूलर थे शीलादित्य फोर्थ। शीलादित्य के रूल के दौरान ना मैत्रिक एम्पायर को अरबों का सामना करना पड़ा, जिसके बाद इनका साम्राज्य काफी कमजोर हो गया था और इसे भी कंट्रोल में किया गया पुष्यभूति एम्पायर ने। मैत्रिक डायनेस्टी के दौरान स्थापित हुआ वल्लभी विश्वविद्यालय, जो नालंदा की तरह ही बौद्ध शिक्षा का केंद्र था। बस नालंदा महायान बौद्ध धर्म के लिए महत्वपूर्ण था और वल्लभी विश्वविद्यालय हीनयान बौद्ध धर्म को महत्व देता था। चाइनीज पिलग्रिम्स हेनसांग और ईजिंग दोनों ही देखो वल्लभी और नालंदा विश्वविद्यालय को एक समान बोलते हैं। जैसे कि हमने देखा कि मैत्रिक और मोखरी दोनों डायनेस्टी अब पुष्यभूति साम्राज्य के कंट्रोल में थे। तो चलिए देखते हैं पुष्यभूति डायनेस्टी को। पुष्यभूति डायनेस्टी की ज्यादा जानकारी हमें बाण भट्ट द्वारा लिखी गई हर्ष चरित से मिलती है। पुष्यभूति डायनेस्टी की नींव रखी गई आज के हरियाणा के कुरुक्षेत्र के थानेसर में। पुष्यभूति डायनेस्टी के संस्थापक थे पुष्यभूति। गुप्त साम्राज्य में पुष्यभूति मिलिट्री कमांडर थे और गुप्त साम्राज्य के कमजोर पड़ते ही थानेसर क्षेत्र में ये इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर देते हैं। पुष्यभूति डायनेस्टी के अगले काबिल राजा थे प्रभाकर वंदन। प्रभाकर वंदन देखो बहुत एग्रेसिव रूलर थे। इनके समय में पुष्यभूति एम्पायर पंजाब, मालवा, गुजरात, गांधार और सिंध तक फैला हुआ था। हर्ष चरित में लिखा है प्रभाकर ने भारत को सेंट्रल एशिया से आए हूण आक्रमण से भी बचाया था। प्रभाकर वंदन के बाद आए इनके बेटे राज्यवर्धन। पर देखो गौड़ा साम्राज्य के राजा शशांक ने इनकी हत्या कर दी और इनके बाद पुष्यभूति एम्पायर को संभाला इनके छोटे भाई हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन पुष्यभूति डायनेस्टी के सबसे पॉपुलर किंग थे। राजा हर्ष के समय पुष्यभूति एम्पायर की राजधानी थी कन्नौज। और देखो मोखरी एम्पायर के साथ मिलकर राजा हर्ष गौड़ा डायनेस्टी के राजा शशांक को हराकर ओडिशा और बंगाल क्षेत्र पर अपना कंट्रोल स्टैब्लिश कर लेते हैं। इसके बाद हर्ष मैत्रिक के शासक ध्रुवसेन सेकंड को हराकर वल्लभी क्षेत्र भी हथिया लेते हैं। हर्ष के रूल के समय पुष्यभूति एम्पायर कश्मीर से लेकर नर्मदा तक फैला हुआ था, जिसमें आज का पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार और राजस्थान का कुछ हिस्सा भी कवर्ड है। शायद इसलिए राजा हर्ष खुद को सकलोतर पथनाथ बोलते हैं। हर्ष के राज्य में फेमस चाइनीज मोंक हुएन सांग भी आते हैं, पर हर्ष के फेमस होने के और भी बहुत रीजंस हैं। एक बहुत ही कामयाब रूलर के साथ साथ ये बहुत ही अच्छे राइटर भी थे। इनकी किताब रत्नावली में पहली बार होली फेस्टिवल का जिक्र हुआ है। राजा हर्ष की दूसरी बुक नागानंद में बोधिसत्व जीमूतवाहन की कहानी बताई गई है और प्रियदर्शिका किताब में Mahajanapada वत्स के राजा उदयन और रानी प्रियदर्शिका की कहानी है। एंशिएंट इंडिया के प्रसिद्ध लेखक बाणभट्ट हर्ष के दरबार के कवि थे। बाणभट्ट हर्षचरित और कादम्बरी के लेखक हैं। हर्षचरित से हमें पुष्यभूति डायनेस्टी की बहुत सारी जानकारी मिलती है। हरियाणा में मिली सोनीपत इंस्क्रिप्शन और उत्तर प्रदेश की मधुबेन इंस्क्रिप्शन भी हमें पुष्यभूति डायनेस्टी के बारे में बहुत कुछ बताती है। बांसखेड़ा इंस्क्रिप्शन में हमें राजा हर्ष का सिग्नेचर भी मिला है। राजा हर्ष देखो अपने स्टार्टिंग के दिनों में भगवान शिव के फॉलोअर थे, बट बाद में बौद्ध भिक्षु हुएन सांग से प्रभावित होकर, उनसे इन्फ्लुएंस होकर इन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। हुएन सांग को सम्मान देने के लिए राजा हर्ष कन्नौज असेंबली भी आयोजित करते हैं, जिसमें महायान सेक्ट को प्रसिद्ध किया गया। रिलीजियस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करने के लिए राजा हर्ष हर पांच साल के बाद प्रयाग असेंबली भी आयोजित करते थे, जिसे आज हम कुंभ का मेला बोलते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय को आगे बढ़ाने में हर्ष का योगदान है। हर्ष के प्रशासन की बात करें तो काफी हद तक ये देखो गुप्त एम्पायर की तरह ही था। राजा हर्ष का साम्राज्य भी कई जागीरदारों यानी कि फ्यूडल लॉर्ड्स में विभाजित था। इन सबको कंट्रोल में रखने के लिए राजा हर्ष के पास बहुत बड़ी सेना थी। यहाँ पर सेना के कमांडर इन चीफ को सिंहानंद बोलते थे, चीफ कैवलरी ऑफिसर को कुंतल बोलते थे और इनके अलावा इनकी प्रशासनिक परिषद में थे मिनिस्टर ऑफ फॉरेन रिलेशंस यानी कि विदेश मंत्री, इन्हें बोलते थे अवंती। दूसरे नंबर पे रॉयल मैसेंजर यानी कि शाही दूत, शाही दूत को बोला जाता था दीर्घ ध्वज। तीसरे नंबर पे रिकॉर्ड कीपर, रिकॉर्ड कीपर को बोलते थे बाणु। चौथे नंबर पे पैलेस गार्ड यानी महल की सुरक्षा करने वाले, इनको बोलते थे महाप्रतिहार। और पांचवें नंबर पे सीक्रेट डिपार्टमेंट यानी गुप्त विभाग, गुप्त विभाग को बोला जाता था सर्वगत। हुएन सांग की किताब से हमें पता चलता है कि इनके साथ लूटपाट हुई थी और इससे यह निश्चित हो जाता है राजा हर्ष के रूल के दौरान लैंड ऑर्डर थोड़ा वीक था, यानी कानून व्यवस्था थोड़ी ढीली थी। हालांकि देखो ऐसे क्राइम्स के लिए ना बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट पनिशमेंट भी तय थी। नॉर्थ इंडिया को जीतने के बाद राजा हर्ष दक्षिण की तरफ बढ़ते हैं और यहां पर इनका सामना होता है चालुक्य किंग पुलकेशिन सेकंड से। पुलकेशिन सेकंड और राजा हर्ष के बीच में ना नर्मदा की लड़ाई में भयंकर युद्ध होता है और इस युद्ध में राजा हर्ष को हार का सामना करना पड़ता है। राजा हर्ष के साथ ही पुष्यभूति डायनेस्टी का अंत हो जाता है, क्योंकि देखो हर्ष का कोई बेटा या बेटी नहीं थी। पुष्यभूति डायनेस्टी का अंत हर्ष के साथ ही हो जाता है। ये कहानी थी नॉर्थ इंडिया की। और इसी दौरान थर्ड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी एडी तक साउथ इंडिया में रूल कर रहे थे तीन मेजर किंगडम, चोला, चेरा और पांड्या। हिंदी में बोलेंगे चोल, चेर और पांड्या। संगम पीरियड की हम बात करें, देखो साउथ इंडिया में कृष्णा और तुंगभद्रा नदी के साउथ में स्थित जो क्षेत्र है ना, यहाँ पर 300 बीसी से लेके 300 एडी के बीच की अवधि को संगम काल के नाम से जाना जाता है। संगम तमिल कवियों का एक संगम या सम्मेलन था। पांड्या राजाओं द्वारा इन संगमों को शाही संरक्षण प्रदान किया गया था। उस समय देखो साउथ इंडिया में ना तीन संगम आयोजित हुए थे, यानी तीन तमिल कवियों के सम्मेलन आयोजित हुए थे, जिसे मुचंगम कहा जाता था। मुचंगम माना यह जाता है प्रथम संगम यानी फर्स्ट संगम मदुरई में आयोजित किया गया था। इस संगम में देवता और महान संत शामिल थे। इस संगम का कोई साहित्यिक ग्रंथ उपलब्ध नहीं है, यानी कोई लिटरेचर या फिर टेक्स्ट अवेलेबल नहीं है। दूसरा संगम कपाटपुरम में आयोजित किया गया था। इस संगम का एकमात्र तमिल ग्रामर टेक्स्ट तोलकापियम ही अवेलेबल है। तीसरा संगम भी फिर से मदुरई में हुआ था। इस संगम के ज्यादातर जो ग्रंथ है ना वो नष्ट हो गए थे। हालांकि देखो थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन या फिर मटेरियल जो है वो महाकाव्यों के रूप में उपलब्ध है। अगर देखो संगम लिटरेचर की हम डिटेल से बात करें जिस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, संगम लिटरेचर मुख्य रूप से देखो तमिल लैंग्वेज में ही लिखा गया है। संगम युग की अगर प्रमुख रचनाओं की बात करें तो सबसे पहले नाम आता है तोलकापियम, उसके बाद एतुतोके, पतुपपातु, पादी, नेकिल कणकु, ये सारे ग्रंथ। इसके अलावा शिल्प पादिकारम, मणिमेखलई और सबसे लास्ट में जीवक चिंतामणि, ये सारे वर्क्स, ये सारे महाकाव्य संगम एज के हैं। थोड़ा थोड़ा डिटेल से बात करें, तोलकाप्यम के लेखक हैं तोलकापियर। ये देखो दूसरे संगम का उपलब्ध एकमात्र प्राचीनतम ग्रंथ है। वैसे तो देखो ये जो है ना तोलकाप्यम, ये ग्रामर से रिलेटेड है, लेकिन देखो ये उस समय की पॉलिटिकल और सोशो इकोनॉमिक कंडीशंस की भी जानकारी देता है ये बुक। उसके बाद नेक्स्ट एतु तोके, ये देखो एक कंपाइलेशन वाला ग्रंथ है। यह तीसरे संगम के आठ ग्रंथों का एक प्रकार से ना कंपाइलेशन है। आप इनके नाम एक बार स्क्रीन पे देख सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट बात करें, ये है पति पपातु। पति पपातु जिसको दस गीत भी कहते हैं, ये देखो दस कविताओं का एक प्रकार से कंपाइलेशन है। ये तीसरे संगम का दूसरा कंपाइलेशन है, आप कह सकते हो। पहला कंपाइलेशन जिसकी हमने बात की एतु तोके, और ये दूसरा कंपाइलेशन ये पोएम्स का कंपाइलेशन है। दस कविताओं के नाम एक बार आप स्क्रीन पे देख लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट एक और कंपाइलेशन है पदी निखिल कणकु। ये देखो अठारह कविताओं वाला एक एथिकल टेक्स्ट है और ये थर्ड संगम लिटरेचर से संबंधित है। इन अठारह पोएम्स में से ना एक पोएम तमिल के महान कवि और फिलोसफर तिरुवल्लुवर द्वारा लिखी गई है, जिसका नाम है तिरुकुरल। इसे देखो तमिल लिटरेचर का ना बाइबल या फिर पांचवा वेद भी माना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट टेक्स्ट है शिल्प पादिकारम, ये देखो लिखा गया था इलांगो आदिगल के द्वारा। और इसके बाद नेक्स्ट मणि मेखलई, ये लिखा गया शीतलई सतनार के द्वारा। ये जो टेक्स्ट या फिर एपिक्स है ना, ये उस समय संगम सोसाइटी और पॉलिटिक्स के बारे में ना बहुत बढ़िया इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा देखो संगम एज के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाले अन्य सोर्स इस प्रकार से हैं, मेगस्थनीज, स्ट्रेबो, प्लिनी, ये सारे जो ग्रीक राइटर्स हैं ना, इन्होंने वेस्ट और साउथ इंडिया के बीच कमर्शियल ट्रेड कॉन्टेक्ट्स के बारे में काफी मेंशन किया है। इवन अशोक के इंस्क्रिप्शंस में चोल, पांड्या और चेर के बारे में बताया गया है। कलिंग के खारवेल के हाथीगुम्फा इंस्क्रिप्शन में तमिल राज्यों का मेंशन है। इसके बाद संगम काल के राजनीतिक इतिहास के बारे में हम बात करें, संगम युग के दौरान दक्षिण भारत में तीन डायनेस्टीज चेर, चोल और पांड्या, इनका शासन था। इन राज्यों के बारे में जानकारी हमें संगम एज के लिटरेचर और टेक्स्ट से मिलती है। सबसे पहले बात करते हैं चेर की। अगर देखो चेरों की बात करें, चेरों ने आज के समय के केरल के सेंट्रल और नॉर्दर्न पार्ट्स को और तमिलनाडु के कोंगू क्षेत्र को कंट्रोल किया। इनकी राजधानी जानते हो क्या थी? वांजी। वेस्टर्न कोस्ट पर मौजूद पोर्ट्स जैसे देखो मुसीरी और टोंडी, ये इनके कंट्रोल में थे। चेरों का सिंबल था धनुष बाण। फर्स्ट सेंचुरी एडी के पुगलूर इंस्क्रिप्शन से चेर रूलर्स की तीन जनरेशंस की इंफॉर्मेशन हमें मिलती है। जो चेर किंग्स थे ना, वो रोमन साम्राज्य के साथ व्यापार करते थे और इनसे उन्हें काफी प्रॉफिट होता था। ये कहा जाता है कि उन्होंने रोमन एम्परर अगस्टस को डेडिकेटेड एक मंदिर भी बनवाया था। चेरों में देखो सबसे महान राजा सेनगुटवन यानी कि सेंगुतुवन थे, जिन्हें देखो लाल या अच्छे चेर भी कहा जाता था। इन्होंने ना चेर राज्य में पतिनी पूजा प्रारंभ की, पत्नी पूजा, इसे कणग्गी पूजा भी कहा गया। वो देखो साउथ इंडिया से चीन में दूत भेजने वाले पहले व्यक्ति थे। अब बात करते हैं चोल राज्य की। चोलों ने तमिलनाडु के सेंट्रल पार्ट और नॉर्दर्न पार्ट्स को कंट्रोल किया। उनके रूल का जो मुख्य एरिया है वो देखो कावेरी डेल्टा वाला एरिया था, जिसे बाद में चोल मंडलम के नाम से भी जाना गया। उनकी राजधानी उरैयूर ये देखो तिरुचिरापल्ली शहर के पास थी। बाद में करिकाल ने कावेरीपट्टनम या पुहार नगर की स्थापना कर उसे अपनी राजधानी बनाया। इनका सिंबल था बाघ। चोलों के पास ना एक जबरदस्त नौसेना थी, मतलब इनकी नेवी जबरदस्त थी। चोल राज्यों में राजा करिकाल ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रूलर थे। पतिनपालई में ना उनकी लाइफ और मिलिट्री की सहायता से उन्होंने क्या क्या एक्वायर किया ये बताया गया है। कई सारे संगम लिटरेचर की पोएम्स में ना वेणी के युद्ध का उल्लेख मिलता है। इस युद्ध में कारिकाल ने पांड्या और चेर सहित 11 राजाओं को हराया था। कारिकाल की मिलिट्री अचीवमेंट्स के बारे में बात करें तो इनकी वजह से ना, यानी मिलिट्री अचीवमेंट्स की वजह से ये पूरे तमिल क्षेत्र के अधिपति बन गए। कारिकाल ने अपने शासनकाल में ना व्यापार और कॉमर्स को काफी तवज्जो दी। कारिकाल ने पुहार और कावेरी पत्तनम शहर की स्थापना की और अपनी राजधानी उरईपुर से कावेरी पत्तनम ट्रांसफर की। इसके अतिरिक्त कावेरी नदी के किनारे 160 किलोमीटर लंबा बांध बनवाया। इसके बाद बात करते हैं पांड्या रूलर्स की। पांड्यों ने ना मदुरई से शासन किया था और जो ये पांड्या किंगडम था ये इंडियन पेनिनसुला के फार साउथ और साउथ ईस्टर्न पार्ट में था। इनकी राजधानी क्या थी? शुरुआत में देखो कोरकई इनकी कैपिटल थी, जो कि देखो बंगाल की खाड़ी और थम्परपरानी रिवर के कन्फ्लुएंस यानी संगम पर स्थित थी। पांड्या वंश का जो सिंबल था वो मछली थी यानी फिश। इन्होंने देखो तमिल संगमों को संरक्षण दिया और संगम कविताओं के कंपाइलेशन की सुविधा प्रदान की। पांड्या शासकों ने ना एक रेगुलर आर्मी बनाए रखी। संगम साहित्य के अनुसार पांड्या राज्य जो था ना काफी धनी और प्रोस्पर था। पांड्यों का पहला वर्णन हमें मेगास्थनीज के टेक्स्ट में मिलता है। उन्होंने इस राज्य को मोतियों के लिए प्रसिद्ध बताया था। समाज में विधवाओं के साथ बुरा बर्ताव किया जाता था। इस राज्य में ब्राह्मणों का प्रभाव भी काफी था। अर्ली सेंचुरीज एडी में यहाँ पे राजा वैदिक यज्ञ भी करते थे। इसके बाद नेक्स्ट कलभ्रस नामक एक जनजाति ने यहाँ पे अटैक किया था। उसके साथ ही पांड्या एम्पायर की जो शक्ति थी वो काफी कम हो गई थी। और नल्ली वकोडन ये देखो संगम युग का अंतिम नॉन पांड्या रूलर है। इसके बाद हम संगम ईरा की गवर्नेंस और एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में जानते हैं। देखो संगम पीरियड के दौरान ना मोनार्की थी, कोई लोकतंत्र वगैरह नहीं था और राजा का बेटा ही राजा बना करता था। संगम ईरा के दौरान ये जो रॉयल डायनेस्टीज थी ना, जैसे चेर, चोल, पांड्या, इन सब का ना एक रॉयल एम्बलम हुआ करता था। जैसे चोलों का था टाइगर, पांड्या राजाओं का क्या एम्बलम था? फिश यानी मछली। और चेर राजाओं का क्या राष्ट्रीय प्रतीक था? धनुष। राजा की पावर को ना पांच काउंसिल्स के द्वारा कंट्रोल किया जाता था, जिन्हें देखो पांच ग्रेट असेंबलीज के नाम से जाना जाता था। संगम एज में विभिन्न डायनेस्टीज के द्वारा ना मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन को काफी एफिशिएंटली मैनेज किया जाता था। हर एक रूलर के पास रेगुलर आर्मी हुआ करती थी और स्टेट रेवेन्यू का मेन सोर्स तो देखो वैसे लैंड टैक्स था, लेकिन कस्टम ड्यूटीज भी इंपोज की जाती थी फॉरेन ट्रेड पर, तो वहां से भी कुछ रेवेन्यू प्राप्त होता था। और देखो युद्ध के दौरान और जीत जाने के बाद जो वेल्थ लूटी जाती थी ना, वो देखो शाही खजाने में शामिल होती थी, वो पैसा रॉयल ट्रेजरी में शामिल होता था। इसके बाद नेक्स्ट देखो रोबरी वगैरह या फिर स्मगलिंग को रोकने के लिए ना संगम एज में रोड्स और हाईवेज का अच्छे से मैनेजमेंट होता था। इसके बाद हम संगम सोसाइटी की बात करें, उस एज का देखो एक फेमस टेक्स्ट है जिसका नाम है पुरुनानरू। फिर से बोलता हूँ पुरुनानरू। इस टेक्स्ट में ना चार ग्रुप्स के बारे में मेंशन है, तुड़ियन, पाड़न, पड़ियन और सबसे लास्ट में कडम्बन। तमिल नाम है ये सारे। और इसके अलावा चार क्लासेस का जिक्र है, जैसे देखो सबसे पहले सुद्दुम। सुद्दुम वर्ग में ना ब्राह्मण और इंटेलेक्चुअल क्लास के लोग आते थे। उसके बाद दूसरी क्लास अरसर वर्ग, इसमें देखो वॉरियर और शासक, शासक मतलब रूलर्स यानी किंग्स। तीसरी क्लास बेनिगर, बेनिगर वर्ग में ट्रेडिंग क्लास के लोग आते थे। और सबसे लास्ट में वेल्लाल वर्ग, इसमें देखो फार्मर्स आते थे। अगर देखो संगम एज में टाइप ऑफ लैंड्स के बारे में बात करें, संगम पोएम्स में ना लैंड के पांच मुख्य टाइप बताए गए हैं। जैसे सबसे पहले मुल्लई मतलब देहाती रूरल एरिया का लैंड, उसके बाद मरुदम यानी कृषि वाली भूमि, नेक्स्ट पालई, पालई मतलब डेजर्ट वाली भूमि, रेगिस्तान वाली भूमि, नेक्स्ट नेथल, नेथल मतलब कोस्टल लैंड, और सबसे लास्ट में कुरिंची, कुरिंची मतलब पहाड़ी लैंड। एंशिएंट ट्राइब्स जैसे कि देखो तोडाज, इरुला, नागा और वेदर, ये सब देखो इस काल में पाई जाती थी। देखो एक इंपॉर्टेंट फीचर इस एज का, यहाँ पे ना स्लेवरी नहीं थी। इसके बाद संगम एज के दौरान अगर महिलाओं की पोजीशन की हम बात करें, महिलाओं का क्या स्टेटस था। संगम एज के दौरान महिलाओं की सिचुएशन समझने के लिए संगम साहित्य में बहुत सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। वुमन का देखो रिस्पेक्ट किया जाता था और even intellectual activities carry out करने की अनुमति थी महिलाओं को इस एज में। एवायर, नचेलियर और काकई पांडिनियार, ये सारी फीमेल पोइट्स हैं जिन्होंने देखो तमिल लिटरेचर में ना काफी बढ़िया अपना कंट्रीब्यूशन दिया। महिलाओं को अपना जीवन साथी चुनने की अनुमति थी, लेकिन देखो विडोज की यानी विधवाओं की जो हालत थी ना वो ठीक नहीं थी। सोसाइटी में उच्च स्तर पर सती प्रथा के प्रचलन का भी मेंशन मिलता है। इसके बाद हम बात करें धर्म की, संगम एज में प्रमुख देवता मुरुगन थे जिन्हें तमिल भगवान के रूप में जाना जाता है। साउथ इंडिया में मुरुगन की पूजा सबसे प्राचीन मानी जाती है और भगवान मुरुगन से संबंधित त्योहारों का संगम साहित्य में मेंशन मिलता है। संगम काल के दौरान पूजे जाने वाले अन्य देवता मायोन यानी विष्णु, वंदन यानी इंद्र, कृष्ण, वरुण और कोरावई थे। संगम काल में नायक पाषाण काल की पूजा महत्वपूर्ण थी जो युद्ध में योद्धाओं द्वारा दिखाए गए शौर्य की स्मृति के रूप में चिन्हित किए गए थे। इसके अलावा संगम एज में बौद्ध धर्म और जैन धर्म का भी प्रसार देखने को मिलता है, यानी स्प्रेड देखने को मिलता है। अब इसके बाद बात करते हैं संगम एज की अर्थव्यवस्था के बारे में। मेन व्यवसाय तो देखो एग्रीकल्चर था और राइस सबसे कॉमन क्रॉप थी। हस्तकला में बुनाई, धातु के काम, जहाज निर्माण और मोतियों, पत्थरों तथा हाथी दांत का उपयोग करके आभूषण बनाना यानी ज्वेलरी बनाना शामिल था। संगम एज की महत्वपूर्ण विशेषता इसका आंतरिक व्यापार था, इंटरनल ट्रेड और एक्सटर्नल ट्रेड। सूती और रेशमी कपड़ों की कताई और बुनाई में उच्च विशेषता प्राप्त थी। पुहार सिटी फॉरेन ट्रेड का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर बन गया था क्योंकि देखो कीमती सामान वाले बड़े बड़े जहाज ना इस पोर्ट में एंटर कर सकते थे। कॉमर्शियल एक्टिविटीज के लिए दूसरे इंपॉर्टेंट पोर्ट्स तोंडी, मुसीरी, कोरकई, अरिकमेडु और मरक्कानम थे। कई सारे देखो रोमन रूलर्स जैसे अगस्टस, टाइबेरियस और नीरो, इन सब के द्वारा जो गोल्ड और सिल्वर के कॉइन्स जारी किए गए थे ना, वो तमिलनाडु के सभी हिस्सों में पाए गए। इससे पता लगता है कि यहाँ पर ट्रेड काफी ज्यादा प्रोस्पर था। संगम एज के प्रमुख निर्यात में सूती कपड़े, मसाले, मसाले जैसे कि देखो काली मिर्च, अदरक, इलायची, दालचीनी और हल्दी के साथ साथ हाथी दांत के जो प्रोडक्ट्स उनका एक्सपोर्ट होता था। इसके अलावा मोती और प्रीशियस स्टोन्स इनका भी एक्सपोर्ट होता था। इंपोर्ट क्या करते थे यहाँ पर ना ट्रेडर्स घोड़े इंपोर्ट करते थे, गोल्ड, चांदी, मीठी शराब, ये सब ज्यादा इंपोर्ट करते थे। अब सबसे लास्ट में बात करते हैं संगम एज का अंत कैसे हुआ। तीसरी शताब्दी के अंत तक ना संगम काल धीरे धीरे पतन की ओर आगे बढ़ता रहा। 300 बीसी से 600 एडी के बीच कालभ्रष्ट ने तमिल रीजन पर कब्जा कर लिया था। इस अवधि को ना, इस पीरियड को हिस्टोरियन ना एक डार्क एज कहते हैं।